Operation Pakistan. लेखक सुरेंद्र मोहन पाठक। चैप्टर वन। वो एक बेहद तूफानी रात थी। पहले बेहद तेज रफ्तार से आंधी का तूफ़ान चलता रहा था और अब मूसलाधार बारिश हो रही थी। काबुल एयरपोर्ट की इमारत के वेटिंग हॉल में बैठी गीता सेन के शरीर में झुरझुरी दौड़ गई। उसने बड़ी मजबूती से अपना गर्म कोट अपने शरीर के गिर्द लपेट लिया और विशाल शीशे के पल्लों वाले दरवाजे से बाहर झांका। वर्षा के भीषण थपेड़ों से दरवाजे के शीशे धुंधला गए थे और उनसे पार एयरपोर्ट का रनवे पूर्णतया अंधकार में डूबा हुआ लग रहा था। उसने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर दृष्टिपात किया। साढ़े ग्यारह बज चुके थे। कंटास एयरवेज की फ़्लाइट नंबर सात सौ बावन पहले ही एक घंटा लेट हो चुकी थी। गीता सेन उसी फ़्लाइट की प्रतीक्षा में काबुल एयरपोर्ट पर मौजूद थी और उसे पहले से मालूम था कि कंटास एयरवेज की फ़्लाइट नंबर सात सौ बावन का मालवाहक बोइंग 707 प्लेन काबुल एयरपोर्ट पर 12 और साढ़े बारह के बीच किसी समय लैंड करेगा। वो फ़्लाइट काबुल एयरपोर्ट पर अपेक्षित नहीं थी। वो एक लंबे रूट का कार्गो यानी मालवाहक प्लेन था, जो सिडनी से चलकर मनीला, हांगकांग, दिल्ली, तेहरान और वियना में रुकता हुआ लंदन पहुँचता था। दिल्ली के बाद उसका अगला स्टॉपेज तेहरान था। आज वो प्लेन किसी भी क्षण काबुल एयरपोर्ट पर अपेक्षित था और इस बात की जानकारी अभी तक काबुल एयरपोर्ट के अधिकारियों को भी नहीं थी। गीता सेन ने फिर घड़ी देखी और हिसाब लगाया। अगर कोई भारी गड़बड़ नहीं हो गई होगी तो उस समय कंटास एयरवेज की फ़्लाइट 752 का विशाल बोइंग 707 कार्गो प्लेन अपने नॉर्मल रूट से लगभग 200 मील भटक कर पेशावर के आसपास कहीं उड़ रहा होगा। वेदर रिपोर्ट के अनुसार आज रात को जैसा मौसम काबुल, अफ़गानिस्तान में था, वैसा ही मौसम पश्चिमी पाकिस्तान में रावलपिंडी और पेशावर के आसपास के इलाकों में भी था। कंटास एयरवेज की फ़्लाइट 752 के पायलट का नाम पीटर विंस्टन था। उसकी सूचना अनुसार वो एक लंबा, तगड़ा, तंदुरुस्त अंग्रेज़ था और पिछले तीन साल से लंदन सिडनी रूट के कंटास एयरवेज के कार्गो प्लेन से जा रहा था। गीता सेन को पीटर विंस्टन की केवल तस्वीरें दिखाई गई थीं। उसने अपने जीवन में पहले कभी पीटर विंस्टन की सूरत नहीं देखी थी।
उसने अपने कोट की भीतरी जेब को टटोला। उसकी भीतरी जेब में बीस हज़ार पाउंड के नोटों का बंडल सुरक्षित था। नोट एक मोटे वाटरप्रूफ लिफाफे में बंद थे और बाहर से देखकर यह नहीं जाना जा सकता था कि लिफाफे के भीतर क्या था। काबुल राजनगर ट्रंक लाइन पर कोड शब्दों में जो सीमित बातचीत गीता सेन की भारतीय सीक्रेट सर्विस की ब्रांच स्पेशल इंटेलिजेंस के डायरेक्टर कर्नल मुखर्जी से हुई थी, उससे वो ये तो जान ही गई थी कि शनिवार की रात को काबुल एयरपोर्ट पर मौजूद रहकर उसे क्या करना था। साथ ही उसे सारे सिलसिले का थोड़ा बहुत आभास भी मिल गया था। उस तूफानी रात में कंटास एयरवेज की फ़्लाइट नंबर 752 के बोइंग 707 कार्गो प्लेन के पायलट पीटर विंस्टन को पश्चिमी पाकिस्तान के ऊपर से उड़ते समय अपने नॉर्मल रूट से लगभग 200 मील भटक जाने के बदले में बीस हज़ार पाउंड की मोटी रकम हासिल होने वाली थी। कर्नल मुखर्जी को पूरा भरोसा था कि बीस हज़ार पाउंड की रकम के बदले में पीटर विंस्टन उनका काम ज़रूर करेगा और इसी विश्वास के अंतर्गत गीता सेन उस तूफानी रात में काबुल एयरपोर्ट पर मौजूद थी और उसके कोट की भीतरी जेब में बीस हज़ार पाउंड के नोटों से भरा लिफाफा रखा हुआ था। पीटर विंस्टन का प्लेन किसी भी क्षण काबुल एयरपोर्ट पर लैंड कर सकता था। लेकिन संभावना इस बात की भी थी कि ऐन मौके पर पीटर विंस्टन का इरादा बदल जाता और वो दिल्ली से टेक ऑफ़ करने के बाद प्लेन को सीधा तेहरान के मेहराबाद एयरपोर्ट पर ही ले जाकर उतारता और गीता सेन काबुल एयरपोर्ट पर उसकी प्रतीक्षा ही करती रह जाती। आधा घंटा और गुजर गया। खराब मौसम की वजह से काबुल से टेक ऑफ़ करने वाली लगभग सभी फ़्लाइट कैंसिल हो ही चुकी थी और काबुल में लैंड करने वाले अधिकतर प्लेनों के लेट आने की सूचना भी अनाउंस हो चुकी थी। इसलिए उस तूफानी रात के 12 बजे एयरपोर्ट पर बहुत कम लोग रह गए थे। उसी क्षण वेटिंग हॉल में एक नया आदमी प्रविष्ट हुआ। वो सिर से पाँव तक बारिश में भीगा हुआ था। उसने अपने सिर पर लाल रंग की तुर्की टोपी पहनी हुई थी। उसने टोपी उतारकर उस पर से पानी झटका और उसे फिर अपने सिर पर पहन लिया। गीता सेन ने देखा उसकी खोपड़ी एकदम गंजी थी और शायद इसी वजह से वो हर क्षण सिर पर टोपी पहने रहने का आदी था।
लाल टोपी वाले आदमी ने अपने कपड़ों से पानी झटका, जेब से रुमाल निकालकर चेहरा पोंछा और फिर अपने चारों ओर देखा। एक क्षण के लिए उसकी निगाह गीता सेन पर टिकी और फिर तत्काल वहाँ से हट गई। वो गीता सेन के सामने पड़े सोफे पर आ बैठा, जहाँ पर एक मोटा सा आदमी पहले से ही बैठा था। वो रह रह कर जम्हाइयाँ ले रहा था और थोड़ी थोड़ी देर बाद उसकी दृष्टि अपने आप ही शीशों से पार रनवे की ओर उठ जाती थी, जहाँ अभी भी मूसलाधार वर्षा हो रही थी और अंधकार में कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। हांगकांग से आने वाले प्लेन के बारे में कोई अनाउंसमेंट हुई साहब? लाल टोपी वाले ने उस मोटे आदमी से अंग्रेज़ी में पूछा। आज की रात तो वो काबुल पहुँचता दिखाई देता नहीं। मोटा आदमी ज़बरदस्ती जम्हाई दबाता हुआ उकताए स्वर में बोला, ये बारिश का तूफ़ान बंद होगा, तभी एयरपोर्ट वाले हांगकांग के प्लेन के बारे में निश्चित रूप से घोषणा कर सकेंगे। मैं खुद उसी प्लेन के इंतज़ार में बैठा हुआ हूँ। ओ, लाल टोपी वाला बोला। उसके चेहरे पर निराशा के भाव उभर आए। भीगा होने की वजह से रह रह कर उसके शरीर में कपकपी दौड़ जाती थी। मोटे आदमी ने अपने हाथ बगलों में दबा लिए, पाँव सामने फैला लिए और नेत्र बंद कर लिए। थोड़ी देर बाद गीता सेन को यूँ लगा जैसे उस पर नींद ने काबू पा लिया हो। लाल टोपी वाले ने बाहर एरोड्रम की दिशा में मुँह फेर लिया और धीरे से बोला, या अल्लाह। गीता सेन चुपचाप अपने स्थान पर बैठी रही। उस तूफानी रात से हर कोई परेशान था। गीता सेन ने फिर अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर दृष्टिपात किया। सवा बारह बज गए थे। उसी क्षण गीता सेन के कानों में एक आवाज़ पड़ी। वो सतर्क हो गई। बादलों के गर्जन, कड़कती बिजली, तेज हवा और बारिश के शोर में उसे हवाई जहाज़ के जेट इंजन की धीमी सी आवाज़ सुनाई दी। उसी क्षण लाउड स्पीकर पर कोई ऐसी अनाउंसमेंट होने लगी जिसका एक भी शब्द गीता सेन की समझ में नहीं आया। उसके कान हवाई जहाज़ के इंजन की आवाज़ की ओर लगे हुए थे, जो क्षण प्रतिक्षण समीप होती जा रही थी। फिर इंजन की आवाज़ स्पष्ट सुनाई देने लगी। लाल रंग की तुर्की टोपी वाला आदमी एकदम सतर्क हो गया था। उसकी बगल में बैठे मोटे आदमी ने भी नेत्र खोल लिए थे और संभल कर बैठ गया था।
ये शायद हांगकांग वाला प्लेन आ रहा है, वो आशापूर्ण स्वर से बोला। नामुमकिन, लाल टोपी वाला उसकी ओर घूमे बिना बोला। अगर ऐसा होता तो इसकी अनाउंसमेंट लाउडस्पीकर पर ज़रूर हुई होती। मोटे का चेहरा उतर गया। गीता सेन, मोटा और लाल टोपी वाला और वेटिंग हॉल में मौजूद अन्य सभी लोग बाहर की ओर देख रहे थे। उसी क्षण लंबे रनवे की बत्तियाँ जल उठीं। एकाएक लाल टोपी वाला अपने स्थान से उठा और यूँ बोला जैसे अपने आप से बात कर रहा हो। मैं पूछ कर आता हूँ, ये कौन सा प्लेन आ रहा है? मोटे ने अनजाने में ही सहमति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। गीता सेन सतर्क हो उठी थी और बड़ी व्यग्रता से रनवे की ओर देख रही थी। ये ज़रूर पीटर विंस्टन का प्लेन होगा, वो मन ही मन बोली। हवाई जहाज़ उसे अभी तक दिखाई नहीं दिया था, लेकिन इंजन की आवाज़ पहले से तेज हो गई थी। फिर दूर काले अंधेरे आसमान में उसे हवाई जहाज़ का आभास देने वाली बत्तियों की हल्की सी टिमटिमाहट दिखाई दी। उसी क्षण लाल टोपी वाला वापस आ गया। वो आकर धम से मोटे आदमी की बगल में बैठ गया और निराशापूर्ण स्वर में बोला, ये तो कोई कार्गो यानी मालवाहक प्लेन आ रहा है जो कलपुर्जों की खराबी और खराब मौसम की वजह से यहाँ फोर्स लैंड कर रहा है। मोटे के मुँह से एक अजीब सी आवाज़ निकली और फिर उसने आँखें बंद कर लीं। गीता सेन संभल कर अपने स्थान पर बैठ गई। उसने अपने कोट की जेब में पड़े नोटों से भरे लिफाफे को एक बार फिर टटोला। उसका चेहरा एकदम भावहीन था। लाल टोपी वाले ने गीता सेन की ओर देखा। उसने कुछ कहने के लिए मुँह खोला, लेकिन फिर अपना इरादा बदल दिया। उसने एक सिगरेट सुलगाया और फिर लापरवाही से रनवे की ओर देखने लगा। एयरफील्ड के आखिरी सिरे पर एक विशाल बोइंग प्लेन प्रकट हुआ। प्लेन की तेज सपाट लाइट रनवे पर पड़ने लगी। कुछ ही क्षणों बाद प्लेन के पहियों ने ज़मीन को छुआ और फिर प्लेन लंबे रनवे पर दौड़ता हुआ दिखाई दिया। अंत में रनवे पर प्लेन रुक गया। उसके इंजन का शोर बंद हो गया। वो सुरक्षित रूप से लैंड कर चुका था। गीता सेन ने घड़ी देखी, बाह फैलाकर ज़ोर की अंगड़ाई ली और फिर अपने स्थान से उठ खड़ी हुई। अपनी बगल में रखा बैग उसने अपने बाएँ हाथ में लिया और फिर लापरवाही से चलती हुई आगे बढ़ गई।
लाल टोपी वाले ने उत्सुकतापूर्ण नेत्रों से उसकी ओर देखा। गीता सेन को एक बार फिर लगा जैसे वो उससे कुछ पूछने वाला हो, लेकिन उसके होंठ नहीं हिले। गीता सेन बिना एयरफील्ड की ओर दृष्टिपात किए रेस्टोरेंट की ओर बढ़ गई। रेस्टोरेंट वेटिंग हॉल के ही एक कोने में था। रेस्टोरेंट लगभग खाली पड़ा था। वो खिड़की के समीप वाली एक मेज पर बैठ गई। वहाँ से सारा वेटिंग हॉल और एयरफील्ड का बहुत बड़ा भाग दिखाई दे रहा था। उसने अपना बैग अपने से दाईं ओर की कुर्सी पर रख दिया और प्रतीक्षा करने लगी। रेस्टोरेंट की तीन चौथाई खाली सीटों की वजह से गीता सेन तनिक चिंतित हो उठी थी। अगर मौसम खराब न होता और फ़्लाइट कैंसिल न हुई होती तो रात के उस समय भी रेस्टोरेंट में काफ़ी भीड़ भाड़ होती और कर्नल मुखर्जी के प्लान के अनुसार पीटर विंस्टन और गीता सेन की मुलाकात भारी भीड़ भरे वातावरण में होती। ऐसे वातावरण में जहाँ किसी को ये जानने की फुर्सत न होती कि कौन किससे क्या बात कर रहा था। उसी क्षण रेस्टोरेंट में एक लंबा तगड़ा अंग्रेज़ प्रविष्ट हुआ। उसका सारा शरीर रेनकोट से ढका हुआ था। उसके सिर पर पायलट की टोपी थी। रेनकोट और टोपी दोनों में से बारिश का पानी टपक रहा था। गीता सेन उसे फ़ौरन पहचान गई। पीटर विंस्टन। गीता सेन खिड़की से बाहर वेटिंग हॉल में देखने लगी, जहाँ लाल तुर्की टोपी वाला और दूसरा मोटा आदमी पहले की तरह बोरियत और परेशानी की प्रतिमूर्ति बने बैठे थे। पीटर विंस्टन ने एक सरसरी दृष्टि सारे हॉल में दौड़ाई। गीता सेन को देखकर वो तनिक हिचकिचाया और फिर लंबे लंबे डग भरता हुआ नाक की सीध में उसकी ओर बढ़ चला। वो गीता सेन के एकदम समीप आ खड़ा हुआ और भावहीन स्वर से बोला, हेलो। गीता सेन ने सकपकाकर सिर उठाया। नेम is Peter Winston. वो पूर्ववत भावहीन स्वर में बोला I am pilot of Qantas cargo flight number 752. I have just force landed my flight here. Does it mean anything to you? यानी, मेरा नाम पीटर विंस्टन है, मैं कंटास कार्गो फ़्लाइट नंबर 752 का पायलट हूँ। मैंने अभी अपना जहाज़ यहाँ उतारा है। तुम्हारा इस सिलसिले से कोई वास्ता है? गीता सेन बौखला गई। पीटर विंस्टन के उस एक्शन ने उसे बुरी तरह से गड़बड़ा दिया था। उसे यह बताया गया था कि पीटर विंस्टन उसके लाल रंग के चमड़े के कॉलर वाले ओवरकोट से उसे पहचानेगा और फिर रेस्टोरेंट में भीड़ होने की वजह से वो उसकी टेबल पर बैठने की आज्ञा मांगेगा। गीता सेन उससे दो सवाल पूछेगी, जहाज़ कितनी ऊंचाई पर उड़ रहा था और हवा की रफ्तार क्या थी?
उत्तर मिल जाने के बाद वो पीटर विंस्टन का ध्यान बगल की कुर्सी पर पड़े बैग की ओर आकर्षित करेगी। पीटर विंस्टन चुपचाप उसमें फ़िल्म डाल देगा। गीता सेन बीस हज़ार पाउंड के नोटों से भरा लिफाफा निकालकर मेज पर रख देगी। वो अपना बैग संभाल लेगी और बिना पीटर विंस्टन पर दोबारा दृष्टिपात किए वहाँ से चल देगी। लेकिन वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। Of course it is Mister Winston वो हड़बड़ा कर बोली। प्लीज़ बी सीटेड यानी तशरीफ़ रखिए। लेकिन गीता सेन का तशरीफ़ रखने का निमंत्रण मिल चुकने से पहले ही पीटर विंस्टन गीता सेन का बैग कुर्सी से उठाकर मेज पर रख चुका था और उस कुर्सी पर धम से बैठ गया था। उसने सिर से टोपी उतारकर बैग के पास मेज पर पटक दी। फिर उसने अपने शरीर पर पहने रेनकोट पर निगाह डाली और बुरा सा मुँह बनाकर उठ खड़ा हुआ। उसने रेनकोट को उतारकर बगल की खाली कुर्सी की पीठ पर डाल दिया। उसने दोबारा गीता सेन की ओर देखा और चेहरे पर हाथ फिराता हुआ धीरे से बोला, ओ जीसस। गीता सेन ने कुछ कहने के लिए मुँह खोला, लेकिन उससे पहले ही पीटर विंस्टन उच्च स्वर में बोल पड़ा, वेटर! एक वेटर फ़ौरन प्रकट हुआ। What is yours यानी तुम क्या लोगी? पीटर विंस्टन ने उससे पूछा। कॉफ़ी। गीता सेन के मुँह से अपने आप निकल गया। ब्रांडी फॉर मी, वो वेटर से बोला। कॉफ़ी फॉर मैडम। वेटर सहमति सूचक ढंग से सिर हिलाता हुआ फ़ौरन वहाँ से चला गया। मैडम, पीटर विंस्टन उखड़े स्वर में बोला, लानत है उस बुरी घड़ी पर जब मैंने दौलत के लालच में आकर वो बेहुदा काम करना स्वीकार किया। लेकिन काम हुआ? गीता सेन ने व्यग्र स्वर में पूछा। पीटर विंस्टन ने ज़ुबान से उत्तर नहीं दिया। उसने अपने कोट की भीतरी जेब से एल्यूमिनियम के खोल में रखी हुई एक फ़िल्म निकाली और उसे गीता सेन के सामने उछाल दिया। गीता सेन के मुँह से सिसकारी निकल गई। उसने भयभीत दृष्टि से चारों ओर देखा। किसी का ध्यान उनकी ओर नहीं था। उसने जल्दी से फ़िल्म उठाई और उसे कोट में हाथ डालकर अपने ब्लाउज के भीतर रख लिया। मेरे बाप की भी तौबा, पीटर विंस्टन बोला, अगर मैं दोबारा तुम्हारे ऐसे किसी काम को स्वीकार करने के बारे में सपने में भी सोचूं। कोई गड़बड़ हो गई थी क्या? गीता सेन ने यूँ ही पूछ लिया। पीटर विंस्टन पाकिस्तान की हद से बाहर निकल आया था। काम हो गया था, अब वो सुरक्षित उसके सामने बैठा था। वास्तव में अब गीता सेन को परवाह नहीं थी कि कोई गड़बड़ हुई थी या नहीं।
गड़बड़? पीटर विंस्टन जल कर बोला, मेरी तो तकदीर अच्छी थी जो पेशावर में उन्होंने एंटी एयरक्राफ्ट गन से मुझे मार नहीं गिराया या मुझे कहीं फोर्स लैंड करने के लिए नहीं कहा। मेरी मौजूदगी की जानकारी उन्हें मेरी अपेक्षा से जल्दी हो गई थी। तुम लोगों द्वारा बताए सारे इलाके का मैं अभी एक ही चक्कर लगा पाया था कि पाकिस्तान एयरफोर्स के दो बॉम्बर हवाई जहाजों ने मुझे दाएँ बाएँ से घेर लिया था। बड़ी मुश्किल से मैं उन्हें ये विश्वास दिलाने में सफल हो पाया था कि बेहद खराब मौसम की वजह से मैं रास्ता भटक गया। मैंने उन्हें यह भी बताया कि प्लेन के दो इंजनों में खराबी आ गई है और फ्यूल टैंक लीक करने लगा है। खुदा का शुक्र था कि उन्हें मेरी बात पर विश्वास आ गया और उन्होंने मेरा पीछा छोड़ दिया। फिर फ़ौरन पेशावर कंट्रोल टावर से मेरा संपर्क हुआ। ये ज़ाहिर करने के लिए कि मैं वाकई बड़ी मुश्किल में था, मैंने अपने हवाई जहाज़ को पेशावर हवाई पट्टी पर उतारने की इजाज़त मांगी, लेकिन उन्होंने फ़ौरन सख्त इनकार कर दिया। मेरे नेविगेटर को सही रास्ते का निर्देश दे दिया गया कि या तो मैं वापस रावलपिंडी एयरपोर्ट पर चला जाऊँ और या काबुल की ओर बढ़ जाऊँ। मैंने दूसरी राय मान ली जो कि मैंने माननी ही थी। मैडम, मैंने जब तक काबुल एयरपोर्ट पर प्लेन नहीं उतार लिया, मेरी जान गले में अटकी रही। ओ God, oh my good God. उसी क्षण वेटर उनकी मेज पर कॉफ़ी और ब्रांडी छोड़ गया। पीटर विंस्टन ने एक ही बार में अपना ब्रांडी का गिलास खाली कर दिया। गीता सेन ने कॉफ़ी को छुआ तक नहीं। तुम्हें उन लोगों से पेशावर उतरने के बारे में नहीं कहना चाहिए था, गीता सेन धीरे से बोली। अगर उन्होंने तुम्हारी प्रार्थना स्वीकार कर ली होती तो वे लोग तुम्हारे प्लेन की तलाशी भी ले सकते थे और फिर वो कैमरा भी उन लोगों की जानकारी में आ सकता था जो विशेष रूप से तुम्हारे प्लेन में फिट किया गया था, जो कि दस हज़ार फुट तक की ऊंचाई से गंदे से गंदे मौसम में नीचे की साफ़ तस्वीरें खींच सकता था। तुम ठीक कह रही हो, लेकिन उन लोगों का विश्वास जीतने के लिए वो कहना ज़रूरी था, जो कि मैंने कहा। और तुम्हारी जानकारी के लिए उस कैमरे को मैंने पहले ही नष्ट कर दिया है। अब कोई मेरे प्लेन में वैसे किसी कैमरे का अस्तित्व सिद्ध नहीं कर सकता। लेकिन तुमने तस्वीरें तो ली हैं ना? क्यों नहीं? अभी फ़िल्म दी तो है तुम्हें। लेकिन मैडम, तुम्हारे लोगों को वहम हो गया है। पेशावर में वैसा कुछ नहीं है जिसकी कि तुम्हारे लोग कल्पना कर रहे हैं। उन्हें पेशावर के बारे में गलत सूचना मिली मालूम होती है।
हमारी दिलचस्पी केवल पेशावर में नहीं, उसके आसपास के इलाके में भी थी। कहीं भी कुछ नहीं है, तुम लोगों को वहम हुआ है। मैंने कोहाट से लेकर दरगई तक और सैदू शरीफ तक और तक्षशिला और एबटाबाद से लेकर खैबर पास तक के घेरे का चक्कर लगाया है। मुझे तो कहीं ऐसा रॉकेट स्टेशन या मिलिट्री इंस्टॉलेशन दिखाई नहीं दिया जो हिंदुस्तान के लिए खतरे की वजह बन सके। ये तुम्हें किसने कहा है कि तुम्हारे माध्यम से हम कोई रॉकेट स्टेशन या मिलिट्री इंस्टॉलेशन चेक कर रहे थे? हर बात कहने की ज़रूरत नहीं होती मैडम, और फिर मैं अपने भेजे में अक्ल रखता हूँ। पेशावर और उसके आसपास के इलाके की तस्वीरों का क्या तुम्हारी सरकार कोई कैलेंडर छापना चाहती है? गीता सेन चुप रही। अब मेरा माल निकालो, पीटर विंस्टन बोला। तुमने तस्वीरें कितनी ऊंचाई से ली हैं? छह और सात हज़ार फुट के बीच की ऊंचाई से। पेशावर कैंट और मर्दान के इलाके में मैं इससे भी थोड़ा नीचे आ गया था। हवा की रफ्तार 200 से 240 तक। लेकिन मैं फिर कहता हूँ, वहाँ कुछ नहीं है। बार बार एक ही बात मत दोहराओ, मिस्टर। तुम्हारे कहने से कुछ नहीं होता। शायद तुम्हें ही कुछ दिखाई ना दिया हो। लेकिन जो कैमरा तुम्हें दिया गया था, उसकी आँख तुम्हारी आँखों से बहुत तेज थी। वो कैमरा उन चीज़ों की तस्वीरें खींचने की भी क्षमता रखता था, जो नंगी आँख से दिखाई नहीं देती। पीटर विंस्टन ने लापरवाही से कंधे झटकाए। गीता सेन ने अपने कोट की जेब से नोटों से भरा लिफाफा निकाला और धीरे से मेज पर रखे अपने बैग की ओट में पीटर विंस्टन की ब्रांडी के खाली गिलास की बगल में रख दिया। पीटर ने एक निगाह लिफाफे पर डाली और फिर धीरे से बोला, अब मुझे वो सोचकर भी हैरानी होती है कि मैंने बीस हज़ार पाउंड की मामूली रकम की खातिर अपनी जान को, अपनी कंपनी के कीमती प्लेन को और प्लेन में लदे लाखों के माल को खतरे में डाल दिया था। बीस हज़ार पाउंड मामूली रकम नहीं होती, गीता सेन विरोधपूर्ण स्वर में बोली। जब मैंने ये काम करने के लिए हाँ की थी, तब मेरा भी यही विचार था, लेकिन अब खैर, छोड़ो। उसने लिफाफा उठा लिया और उसे अपनी जेब में रखने के स्थान पर उसका एक कोना फाड़ा। उसने लिफाफे के भीतर हाथ डाला। गीता सेन ने आतंकित नेत्रों से अपने चारों ओर देखा और फिर व्यग्रता और आतंकपूर्ण स्वर में बोली, mister, please. Okay okay, Winston बोला। उसने एक बार लिफाफे के भीतर झांका और फिर उसे अपनी यूनिफॉर्म की भीतरी जेब में रख लिया। गीता सेन अपने स्थान से उठ खड़ी हुई। अपने कॉफ़ी के कप को उसने एक बार छुआ भी नहीं था।
Thank you. वो अपने होठों पर जबरन एक मुस्कुराहट लाती हुई बोली, thank you, mister Peter Winston. Peter Winston ने सिर उठाकर विचित्र नेत्रों से उसकी ओर देखा और फिर बेहद गंभीर स्वर में बोला, मैं तुम्हें एक नेक राय देना चाहता हूँ, मैडम। क्या? इस धंधे से हाथ खींच लो, वरना तुम्हें खबर नहीं होगी और तुम दूसरी दुनिया में पहुँच जाओगी। तुम किस धंधे की बात कर रहे हो? गीता सेन उलझनपूर्ण स्वर से बोली। ओके ओके, अगर तुम जानबूझकर अनजान बनना चाहती हो तो मुझे कोई ऐतराज नहीं। धंधा तुम्हारा है, ज़िंदगी तुम्हारी है, लेकिन देख लेना, एक दिन ना ये धंधा रहेगा और ना ये ज़िंदगी रहेगी। और तकदीर का कोई भरोसा नहीं, संभव है अंतिम रात्रि का वो दिन आज ही आ जाए। गीता सेन चुप रही। मैडम, मैं तुम्हें बड़ी नेक राय दे रहा हूँ। मैं तुम्हें वो नेक राय दे रहा हूँ जिस पर मैं खुद अभी इसी क्षण से अमल कर रहा हूँ। Quit this racket sister and sooner the better. Good bye mister Peter Winston Geeta Sen पटाक्षेप सा करती हुई बोली। पीटर विंस्टन ने उसकी ओर देखा, लेकिन वो मुँह से कुछ नहीं बोला। उसके होठों पर एक अवसादपूर्ण मुस्कुराहट थी। गीता सेन छोटे छोटे कदम रखती हुई रेस्टोरेंट से बाहर निकल गई। गीता सेन रेस्टोरेंट से निकलकर एयरपोर्ट से बाहर की ओर चल दी। उसने एक उड़ती सी निगाह वेटिंग हॉल में डाली। मोटा आदमी अब पूरे सोफे पर पसरा हुआ था और शायद सो चुका था। लाल रंग की तुर्की टोपी वाला आदमी उसकी बगल में मौजूद नहीं था। गीता सेन बाहर की ओर बढ़ चली। लाल टोपी वाला इंक्वायरी काउंटर पर खड़ा था। अब तो मौसम साफ़ होता दिखाई दे रहा है। उसके समीप से गुजरते समय उसने लाल टोपी वाले को कहते सुना, क्या हांगकांग के प्लेन के जल्दी आने की कोई संभावना है? गीता सेन एयरपोर्ट की मार्की में पहुँची। पीटर विंस्टन की दी हुई फ़िल्म उसके ब्लाउज के भीतर, उसके उरोजों के बीच सुरक्षित थी। अगली सुबह उसने वो फ़िल्म काबुल में स्थित भारतीय दूतावास के एक अधिकारी को दे देनी थी और फिर उसकी ज़िम्मेदारी खत्म। मूसलाधार वर्षा थम चुकी थी। केवल हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी, लेकिन तेज हवा अभी भी चल रही थी और आसमान में अभी भी बरसाती काले बादल उमड़ रहे थे। तेज वर्षा किसी भी क्षण दोबारा शुरू हो सकती थी।
तकदीर अच्छी है, गीता सेन ने मन ही मन सोचा। उसके एयरपोर्ट से विदा होने के समय पर जैसे केवल उसी के लिए वर्षा रुक गई थी। वो इमारत से बाहर निकल आई और भीगी सड़क पर चलती हुई कार पार्किंग की ओर बढ़ी। साइड से एक बड़ी सी गाड़ी एरोड्रोम की ओर बढ़ रही थी। उसके कानों में गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ पड़ी। उसने तेज़ी से सड़क को पार कर जाना चाहा, लेकिन उसी क्षण उसका पाँव सड़क पर बने बरसाती पानी से भरे एक छोटे से खड्डे में पड़ा और वो एकदम मुँह के बल सड़क पर आ गिरी। कोई चिल्लाया, ब्रेकों की चरचराहट की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। एक बार गीता सेन ने उठने का प्रयत्न किया, लेकिन उससे पहले ही जैसे उस पर पहाड़ टूट पड़ा। केवल एक क्षण के लिए उसे तीव्र पीड़ा का आभास हुआ और फिर सब खत्म। बड़ी सी गाड़ी एक स्टेशन वैगन थी, जिसके अगले दोनों पहिए गीता सेन के शरीर के ऊपर से गुजर चुके थे। गीता सेन का बैग दूर कहीं जा गिरा था। बैग झटके से ज़मीन पर गिरने से खुल गया था और उसके भीतर मौजूद सारी चीज़ें सड़क पर बिखर गई थीं। उसके ब्लाउज में दबी एल्यूमिनियम के खोल में बंद फ़िल्म एक झटके से ब्लाउज से बाहर निकल गई थी और सड़क पर लुढ़कती हुई एक मटमैले पानी से भरे छोटे से खड्डे में जा गिरी थी। स्टेशन वैगन का ड्राइवर लपक कर बाहर निकला। सड़क से पार टैक्सी स्टैंड पर खड़े टैक्सी वाले उस ओर भागे। बीट पर मौजूद पुलिस का सिपाही उस ओर लपका। पलक झपकते ही गीता सेन के आसपास लोगों की भीड़ लग गई। बाय गॉड, मेरी इसमें कोई गलती नहीं थी। स्टेशन वैगन का ड्राइवर आतंकित स्वर में बार बार कह रहा था। कोई ड्राइवर की बात नहीं सुन रहा था। लोगों ने बड़ी सावधानी से गीता सेन का बुरी तरह कुचला हुआ शरीर स्टेशन वैगन के नीचे से निकाला। फिनिश्ड। कुछ क्षण बाद कोई बोला, गीता सेन मर चुकी थी। उसी क्षण फ्लाइंग स्क्वाड के सायरन की आवाज़ से वातावरण गूंज उठा। लाल टोपी वाला एयरपोर्ट की मार्की में खड़ा सारा नज़ारा देख रहा था। उसने दुर्घटना स्थल की ओर कदम बढ़ाने का उपक्रम नहीं किया था। उसने अपने सिर से टोपी उतार ली और अपनी गंजी खोपड़ी पर हाथ फेरने लगा। फिर उसने गहरी सांस ली, टोपी को दोबारा अपनी गंजी खोपड़ी पर जमाया और फिर लंबे डग भरता हुआ एयरपोर्ट के उस कोने की ओर बढ़ चला जहाँ पब्लिक टेलीफोन के छोटे छोटे कैबिनों की कतार दिखाई दे रही थी।
कर्नल मुखर्जी ने पाइप का एक लंबा कश लगाते हुए अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर दृष्टिपात किया और फिर ढेर सारा धुआँ उगलते हुए बोले, प्लेंटी ऑफ़ टाइम, यानी अभी बहुत वक्त है। उनकी बगल में बैठे सुनील ने अपनी घड़ी देखी और फिर सहमति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। कर्नल मुखर्जी की विशाल शेवरले कार को धर्म सिंह ड्राइव कर रहा था। धर्म सिंह उनका पीर, बावर्ची, भिश्ती, खर सभी कुछ था। उनका खाना पकाने से लेकर उनकी कार ड्राइव करने तक के सभी काम धर्म सिंह ही करता था। कर्नल मुखर्जी का वो बहुत विश्वसनीय आदमी था, लेकिन न जाने क्यों सुनील को कभी कभी उस पर संदेह हो जाता था। पिछले कुछ केसों में कुछ ऐसी बातें लीक हो गई थीं जो कर्नल मुखर्जी और सुनील के सिवाय किसी तीसरे आदमी को मालूम नहीं थीं, और हर बार सुनील को ऐसा लगता था कि अगर कोई तीसरा आदमी उन बातों की जानकारी हासिल करने में सफल हो सकता था तो वो केवल धर्म सिंह था। सुनील ने एक दो बार अपना ये संदेह कर्नल मुखर्जी पर व्यक्त भी किया था और उसी के अनुरोध पर उन्होंने धर्म सिंह को अच्छी तरह चेक भी करवाया था। लेकिन अंत में वे इस नतीजे पर पहुँचे थे कि धर्म सिंह पूर्णतया ईमानदार और अपने देश से प्रेम करने वाला आदमी था। बाद में सुनील को भी ऐसा अनुभव होने लगा था कि वो धर्म सिंह पर संदेह करके उसके साथ ज्यादती कर रहा है। कार में अगली और पिछली सीट के मध्य में एक साउंड प्रूफ शीशे की स्क्रीन लगी हुई थी। राजनगर एयरपोर्ट से इंडियन एयरलाइंस का काबुल को रवाना होने वाला कैरावेल प्लेन सात बजकर बीस मिनट पर टेक ऑफ़ करेगा। बड़ी मुश्किल से तुम्हारे लिए उस प्लेन में एक सीट का इंतज़ाम करवाया गया है। प्लेन में सीट मांगते समय इस बात पर विशेष रूप से ज़ोर दिया गया था कि काबुल में तुम्हारी पत्नी का एक्सीडेंट में देहांत हो गया है, इसलिए तुम्हारा फ़ौरन काबुल पहुँचना बहुत ज़रूरी है। शुक्र है बात निचले स्तर पर ही बन गई, वरना उस फ़्लाइट में तुम्हें सीट दिलवाने के लिए हमें गृह मंत्रालय और शायद प्रतिरक्षा और विदेश मंत्रालय तक से प्रार्थना करनी पड़ती, जो कि मैं मजबूरी में करता ज़रूर, लेकिन तुम्हारी सुरक्षा के नाते ये कोई अच्छी बात नहीं होती। अगर किसी विदेशी एजेंट को सारे सिलसिले की भनक पड़ जाती तो वो ज़रूर संदिग्ध हो उठता कि आखिर एक साधारण आदमी को, अर्थात तुम्हें, फ़ौरन काबुल भिजवाने में इतने बड़े बड़े सरकारी विभाग क्यों दिलचस्पी ले रहे थे?
सुनील चुप रहा। कर्नल मुखर्जी कुछ क्षण पाइप के लंबे लंबे कश लगाते रहे और फिर बोले, गीता सेन की जो तस्वीरें तुम्हें दिखाई गई हैं, उनकी सहायता से तुम्हें विश्वास है कि तुम गीता सेन को पहचान लोगे? जी हाँ, सुनील विश्वासपूर्ण स्वर में बोला, बशर्ते के एक्सीडेंट में उनका चेहरा बुरी तरह कुचला न गया हो। ऐसी सूरत में तुम्हें उसे उसके शरीर के शिनाख्ती निशानों से पहचानना होगा। मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ कि उसके पेट पर अपेंडिसाइटिस के ऑपरेशन का निशान है और बाएँ पांव के अंगूठे का आधा नाखून टूटा हुआ है। शिनाख्ती निशान तो मुझे याद है सर, लेकिन आपको इनकी जानकारी कैसे हुई? आपके कथनानुसार आपने तो कभी गीता सेन की सूरत भी नहीं देखी। करेक्ट। और अगर देखी भी होती, कर्नल मुखर्जी के होठों की कोरों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट प्रकट हुई और लुप्त हो गई। तो पेट पर अपेंडिसाइटिस के ऑपरेशन के निशान के मामले में तो शायद मुझे उसके कथन पर ही विश्वास करना पड़ता। मिस्टर, ये दोनों बातें और कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातें मैंने उसके उस प्रार्थना पत्र में से जानी हैं जो उसने आज से दो साल पहले पासपोर्ट हासिल करने के लिए भारत सरकार को दिया था। आई सी, सुनील आदरपूर्ण स्वर में बोला, लेकिन आपने अभी तक सारे सिलसिले के बारे में मुझे कुछ बताया नहीं। अभी बताता हूँ, कर्नल मुखर्जी बोले। उन्होंने पाइप का आखिरी कश लगाया और उसे मुँह से निकाल लिया। वे सुनील की ओर घूमे और फिर धीमे किंतु स्पष्ट स्वर में बोले, गीता सेन राजधानी से निकलने वाले एक अंग्रेज़ी के अखबार की काबुल में नियुक्त कॉरेस्पॉन्डेंट यानी प्रतिनिधि है और पिछले दो साल से काबुल में ही रह रही है। पिछले चौदह महीनों से उसका संबंध स्पेशल इंटेलिजेंस से है, लेकिन आज तक हमें कभी उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी थी। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में किसी प्रकार के राजनैतिक संबंध नहीं हैं। पाकिस्तान की कई गतिविधियों के बारे में हमें वैसे तो काबुल से बेहतर सूचनाएँ हासिल होने की आशा रहती है। वो आशा भी किसी हद तक बाद में पूरी हुई, लेकिन इसके अतिरिक्त भी मैंने ये ज़रूरी समझा था कि काबुल में हमारा कोई कांटेक्ट हो। सुनील चुप रहा। परसों रात मैंने राजनगर काबुल ट्रंक लाइन पर गीता सेन से बात की थी। कल रात के लिए उसे एक काम सौंपा गया था। क्या?
काम बहुत मामूली था। उसे कंटास एयरवेज की कार्गो फ़्लाइट नंबर 752 के पायलट पीटर विंस्टन से काबुल एयरपोर्ट पर संपर्क स्थापित करना था। पीटर विंस्टन ने उसे एक कैमरा फ़िल्म सौंप देनी थी और पाकिस्तान में पेशावर के आसपास के इलाके पर से उड़ते समय की प्लेन की ऊंचाई और हवा की रफ्तार के बारे में बताना था। बदले में गीता सेन ने उसे बीस हज़ार पाउंड के नोटों से भरा एक लिफाफा सौंप देना था। काबुल स्थित भारतीय दूतावास के जिस अधिकारी ने गीता सेन को बीस हज़ार पाउंड के नोट दिए थे, उसी को गीता सेन ने वो फ़िल्म सौंप देनी थी और फिर हमारे दूतावास ने डिप्लोमेटिक बैग में वो फ़िल्म भारत भेज देनी थी। काम बहुत मामूली था। चौदह महीने से गीता सेन स्पेशल इंटेलिजेंस की सदस्या थी और इतने समय में उसे कभी कोई काम नहीं सौंपा गया था। कल रात पहली बार वो स्पेशल इंटेलिजेंस का एक मामूली सा काम कर रही थी और कल रात ही वो पीटर विंस्टन से मिलकर काबुल एयरपोर्ट से निकली और एक स्टेशन वैगन की चपेट में आकर अपनी जान से हाथ धो बैठी। हत्या? मेरी सूचना के अनुसार वो एक सीधा सादा एक्सीडेंट का ही केस था। एक चश्मदीद गवाह का और खुद स्टेशन वैगन के ड्राइवर का कथन है कि गीता सेन सड़क पार करते समय एकाएक ठोकर खा गई थी और सीधी स्टेशन वैगन के सामने आ गिरी थी। ड्राइवर की बचाव की भरपूर कोशिश के बाद भी स्टेशन वैगन के अगले पहियों के नीचे आकर गीता सेन का शरीर कुचला गया। स्टेशन वैगन के ड्राइवर ने वहाँ से भाग निकलने का कतई उपक्रम नहीं किया था। ये बातें इस तथ्य की काफ़ी हद तक पुष्टि करती हैं कि गीता सेन की हत्या नहीं की गई थी। वो बदकिस्मती से सचमुच ही एक्सीडेंट की शिकार हो गई थी। मुझे काबुल क्यों भेजा जा रहा है? ताकि हमें वो फ़िल्म हासिल हो सके जो काबुल एयरपोर्ट पर पीटर विंस्टन ने गीता सेन को सौंपी थी। गीता सेन की लाश काबुल के सिविल हॉस्पिटल के मॉग में है और उसकी निजी वस्तुएँ पुलिस के अधिकार में हैं। तुम उसके पति के रूप में काबुल जा रहे हो। स्वयं को गीता सेन का पति सिद्ध करने के लिए तुम्हारे पास पर्याप्त प्रमाण होंगे। उन प्रमाणों में तुम्हारे नाम विदेश मंत्रालय की एक चिट्ठी भी है, जिसमें सरकारी तौर पर तुम्हें यह सूचना दी गई है कि तुम्हारी पत्नी गीता सेन का काबुल में एक एक्सीडेंट में देहांत हो गया है। इसके अतिरिक्त ज़रूरत पड़ने पर काबुल स्थित भारतीय दूतावास से भी तुम्हें पर्याप्त सहायता मिल सकती है।
काबुल पहुँचने पर हॉस्पिटल वाले तुम्हें गीता सेन का निजी सामान सौंप देंगे। तुम काबुल में ही गीता सेन का अंतिम संस्कार कर दोगे और उसका सारा निजी सामान समेट कर वापस लौट आओगे। लेकिन आप इस बात की गारंटी कैसे कर सकते हैं कि पुलिस के पास सुरक्षित उसके निजी सामान में वो फ़िल्म भी होगी? ऐसी कोई पक्की गारंटी तो मैं नहीं कर सकता, लेकिन इस बात की तफ्तीश मैं करवा चुका हूँ कि पीटर विंस्टन उसे वो फ़िल्म सौंप चुका है। मैं इस बात का पता लगा चुका हूँ कि पीटर विंस्टन का प्लेन आधी रात के बाद काबुल एयरपोर्ट पर उतरा था। अगर पीटर विंस्टन ने हमारा काम न किया होता तो वो अपने प्लेन को काबुल एयरपोर्ट पर उतारने के स्थान पर सीधा तेहरान ले गया होता। नंबर दो, इस घटना का समाचार हमारे काबुल स्थित दूतावास ने विदेश मंत्रालय को भेजा था। विदेश मंत्रालय ने इसकी सूचना गृह मंत्रालय को दे दी थी। गृह मंत्रालय को गीता सेन के स्पेशल इंटेलिजेंस के संपर्क का ज्ञान था, इसलिए फ़ौरन ही ये सूचना मुझे मिल गई थी। मैंने तत्काल एक्शन लेना आरंभ कर दिया। मुझे मालूम हुआ कि पीटर विंस्टन सुबह छह बजे ही अपना प्लेन लेकर काबुल से रवाना हो गया था। नौ बजे के आसपास वो तेहरान पहुँच गया था। मैंने तेहरान में पीटर विंस्टन से संपर्क स्थापित किया था। उसके कथनानुसार उसने गीता सेन को फ़िल्म सौंप दी थी। मुझे पीटर विंस्टन के झूठ बोलने की कोई वजह दिखाई नहीं देती। काबुल में दुर्घटना स्थल पर पुलिस फ़ौरन पहुँच गई थी और पुलिस ने गीता सेन के शरीर और निजी सामान को फ़ौरन अपने अधिकार में कर लिया था। इन तमाम बातों के आधार पर मैं ये कह सकता हूँ कि अगर कोई बहुत ही अप्रत्याशित बात नहीं हो गई है तो फ़िल्म ज़रूर गीता सेन की निजी वस्तुओं में होगी। अगर उसके अधिकार में फ़िल्म नहीं होगी तो बीस हज़ार पाउंड के नोट होंगे और उस सूरत में तुम्हारे काबुल पहुँचते ही वहाँ की पुलिस इतनी ढेर सारी फॉरेन करेंसी के बारे में तुमसे प्रश्न पूछे बिना रहेगी नहीं। गीता सेन के अन्य संबंधियों को भी तो उसकी मृत्यु की सूचना दी गई होगी। भारत में उसका कोई संबंधी जीवित नहीं है। गीता सेन का सारा परिवार कोयना के भूचाल में मारा गया था। उसका एक भाई कनाडा में रहता है और वो उसका इकलौता जीवित संबंधी है। उस तक सूचना पहुँचते पहुँचते ही पहुंचेगी। मेरे पासपोर्ट पर मेरा नाम सुनील कुमार चक्रवर्ती लिखा हुआ है। क्या मुझसे ये नहीं पूछा जाएगा कि मेरी कथित पत्नी का नाम गीता सेन क्यों है, गीता चक्रवर्ती क्यों नहीं है?
इस सवाल के तुमसे पूछे जाने की पूरी संभावना है, लेकिन इतना समय नहीं है कि मैं तुम्हें सुनील कुमार सेन या किसी अन्य कुमार सेन के नाम का नया पासपोर्ट तैयार करवा के दे सकूँ। इसीलिए तुम्हें अपने ओरिजिनल पासपोर्ट पर सफ़र करना पड़ रहा है। लेकिन इस सवाल का एक काफ़ी हद तक विश्वसनीय जवाब मैं तुम्हें सुझा सकता हूँ। क्या? गीता सेन जिस अखबार की कॉरेस्पॉन्डेंट थी, उसमें उसके द्वारा भेजी रिपोर्टों पर आरंभ से ही उसका यही नाम छपता रहा है। इसीलिए शादी के बाद भी उसने अपना नाम बदलना, अर्थात गीता सेन से गीता चक्रवर्ती कर लेना उचित नहीं समझा। फ़िल्म अभिनेता, लेखक, पत्रकार और अन्य समाज में प्रसिद्धि प्राप्त व्यक्ति अक्सर शादी के बाद भी अपना वास्तविक नाम नहीं बदलते। उदाहरणतया हॉलीवुड की फ़िल्म अभिनेत्री एलिजाबेथ टेलर चार शादियाँ कर चुकी है, लेकिन कभी भी उसने अपना नाम नहीं बदला। अर्थात रिचर्ड बर्टन से शादी करने के बाद वो एलिजाबेथ बर्टन नहीं कहलाने लगी, या एडी फिशर से शादी करने के बाद वो एलिजाबेथ फिशर नहीं कहलाने लगी थी। अभिनेत्री माला सिन्हा पी सी लोहानी से शादी करने के बाद माला लोहानी नहीं बन सकी। प्रसिद्ध लेखिका मन्नू भंडारी ने लेखक राजेंद्र यादव से शादी करने के बाद अपना नाम बदलकर मन्नू यादव नहीं रख लिया था। इसी प्रकार अगर प्रसिद्ध पत्रकार गीता ने तुमसे शादी करने के बाद अपना नाम गीता चक्रवर्ती नहीं रखा तो इसमें कोई हैरान होने वाली बात नहीं है। You understand my point? Yes sir. Mukherjee pipe के खश लगाने लगे। लेकिन सर, वो फ़िल्म का किस्सा क्या है? कर्नल मुखर्जी ने फिर घड़ी पर दृष्टिपात किया। एक क्षण हिचकिचाए और बोले, हाल ही में हमें कुछ ऐसे संकेत मिले थे जिससे ये प्रकट होता था कि पाकिस्तान में पेशावर कैंट के आसपास के इलाके में कहीं चीनियों की सहायता से एक भारी रॉकेट बेस तैयार किया जा रहा है। हमें यह संकेत मिला था हयात हैदर नाम के एक पश्चिमी पाकिस्तान के नागरिक से, जो कि पेशावर कैंट के स्टेशन पर नियुक्त रेलवे कर्मचारी था। उसे हर साल रेलवे का फ्री पास मिलता था और इस फ्री पास पर वो हर साल कराची में रहने वाले अपने रिश्तेदारों से मिलने जाया करता था। पिछली बार जब वो कराची पहुँचा तो वो चुपचाप कराची में स्थित हमारे हाई कमिश्नर के ऑफ़िस में भी पहुँचा। हाई कमीशन के एक अधिकारी से उसने बात की और कहा कि पाकिस्तान की फौजी तैयारियों के बारे में वो कुछ ऐसी जानकारी रखता था जो भारत के लिए बहुत हितकर सिद्ध हो सकती थी। उस जानकारी के बदले में हयात हैदर ने भारतीय हाई कमीशन के उस अधिकारी से एक मोटी रकम की मांग की।
हाई कमीशन के अधिकारी को उसकी बात पर विश्वास नहीं हुआ। उसने सारे सिलसिले को भारतीय हाई कमीशन पर एस्पियनाज यानी जासूसी का इल्ज़ाम लगाने का मौका तलाश करने की दिशा में एक चाल समझा। परिणाम स्वरूप हयात हैदर नाम का पेशावर कैंट स्टेशन का वो रेल कर्मचारी बड़ी सफ़ाई से हाई कमीशन से दफ़ा कर दिया गया। कर्नल मुखर्जी एक क्षण रुके और फिर बोले, हयात हैदर निराश वापस लौट गया। उस घटना के कुछ दिनों के बाद संयोगवश ही हयात हैदर रावलपिंडी में जॉन मैक्सवेल से टकरा गया। जॉन मैक्सवेल कौन? जॉन मैक्सवेल एक एंग्लो इंडियन है जो कई सालों से पाकिस्तान में बसा हुआ है और काबुल में गीता सेन की तरह रावलपिंडी में हमारा कांटेक्ट है। जॉन मैक्सवेल को भारतीय हाई कमीशन से भी हयात हैदर के बारे में सूचना मिल चुकी थी। पहले जॉन मैक्सवेल को भी हयात हैदर एक फ्रॉड ही लगा था, लेकिन बाद में जब उसने हयात हैदर से बात की तो उसे धीरे धीरे उसकी बात पर विश्वास होने लगा। परिणाम स्वरूप जॉन मैक्सवेल ने हयात हैदर से कथित फौजी महत्व की जानकारी खरीदने का फैसला कर लिया। जॉन मैक्सवेल ने उसे ढेर सारा रुपया दिया और ढेर सारा रुपया और देने का वादा किया। बदले में उसने जॉन मैक्सवेल को जो बातें बताईं, उनके आधार पर हमें ये स्वीकार करने पर मजबूर होना पड़ा कि पाकिस्तान चीन की सहायता से बहुत भारी और खतरनाक मिलिट्री तैयारियों में जुटा हुआ है। हयात हैदर ने क्या बताया था? हयात हैदर ने बताया कि जनवरी के महीने में उसने पाँच दिन की छुट्टी ली थी। हयात हैदर पेशावर कैंट की लोकोमोटिव वर्कशॉप में काम करता था। छुट्टी के बाद जब वो वापस लौटा तो उसने पेशावर कैंट के स्टेशन के आसपास के इलाके में कई परिवर्तन पाए। पाकिस्तानी फौज के अतिरिक्त उसे हर जगह चीनी सैनिकों के दर्शन हुए। उसे फौज द्वारा वर्कशॉप की ओर जाने से रोक दिया गया। उसे बताया गया कि पेशावर कैंट स्टेशन के आसपास के इलाके में साधारण नागरिकों के आगमन पर न केवल प्रतिबंध लग गया था, बल्कि मिलिट्री के सैनिकों को यह भी आदेश था कि अगर कोई अनधिकृत व्यक्ति उस इलाके में दिखाई दे तो उसे फ़ौरन गोली मार दी जाए। उत्तर में हयात हैदर ने उन्हें बताया कि वो रेल का ही कर्मचारी है और पाँच दिन की छुट्टी के बाद वापस लौटा था।
मुनासिब शिनाख्त के बाद उसे वर्कशॉप इंचार्ज को सौंप दिया गया। वर्कशॉप इंचार्ज ने उसे ड्यूटी पर ले लिया और साथ ही उसे कड़ी चेतावनी दी कि वो वर्कशॉप के उत्तर में बने किसी शेड की ओर कदम ना रखे। उन शेडों की ओर कदम बढ़ाने वाले किसी भी अनधिकृत व्यक्ति को ऑन साइट शूट किया जा सकता था। हयात हैदर ने आदेश का पालन करने का वादा किया, लेकिन उसके खुराफाती दिमाग से ये बात नहीं निकली कि आखिर उसकी पाँच दिन की गैर हाजिरी में पेशावर कैंट स्टेशन के उत्तरी शेडो में ऐसी क्या चीज़ आ गई थी जिसकी वजह से सारे इलाके में इतना तगड़ा मिलिट्री का पहरा लग गया था और मिलिट्री को किसी अनजाने व्यक्ति को उस ओर कदम बढ़ाते देखते ही उसे फ़ौरन गोली से उड़ा देने का आदेश मिल गया था। कर्नल मुखर्जी ने जेब से दिया सलाई निकालकर अपने पाइप के तंबाकू को कुरेदा। पाइप के दो तीन लंबे लंबे कश लगाए और फिर बोले, अगले कुछ दिनों में हयात हैदर की उत्तरी शेड में काम करने वाले कुछ फौजियों से मित्रता हो गई। मित्रता इस हद तक बढ़ी कि वे लोग दोपहर के खाने के बाद चाय के लिए कभी कभार उसे अपने पास बुलाने लगे। हयात हैदर ने बातचीत के दौरान में बड़े सरल स्वर से उन लोगों से पूछने की कोशिश की कि उत्तरी शेडो में क्या था, लेकिन किसी ने कोई संतोषजनक उत्तर नहीं दिया। वे लोग बड़ी चतुराई से उसकी बात को टाल गए। उन्हीं दिनों में हयात हैदर ने एक चीनी फौजी अधिकारी को ये कहते सुना था कि अब वे दिन दूर नहीं जब पाकिस्तान इतना छोटा सा देश होते हुए भी भारत जैसे विशाल देश की ऐसी तैसी करके रख देगा। फिर फिर एक दिन ऐसा आया जब हयात हैदर ने एक ऐसा काम कर डाला जिसके बारे में सोचने भर से भी गज भर के कलेजे वाला आदमी काँप जाए। एक दिन उसके फोरमैन ने उसे कहा कि उसे डबल ड्यूटी देनी पड़ेगी। रात की शिफ्ट में काम करने वाला एक कर्मचारी बीमार हो गया था। उसके स्थान पर हयात हैदर को रात की शिफ्ट में भी काम करने का आदेश मिला। हयात हैदर की शिफ्ट सुबह आठ बजे से शाम के चार बजे तक होती थी। उस रोज के बाद दस दिन तक उसे रात के बारह बजे से सुबह के आठ बजे तक चलने वाली शिफ्ट में भी काम करना पड़ा। उन्हीं दिनों में से एक दिन रात के अंधेरे में वो उत्तरी शेडो में से एक की ओर बढ़ गया।
वो अपनी जान से हाथ धो सकता था। धो सकता था, लेकिन शायद उसकी उत्सुकता इस कदर बढ़ गई थी, वक्ती तौर पर वो ये बात भूल गया था कि किसी उत्तरी शेड की ओर कदम उठाकर वो कितना बड़ा खतरा मोल ले रहा था। या शायद उसके खुराफाती दिमाग ने ये महसूस किया था कि अंधेरी रात में उस ओर बढ़ने का खतरा उतना भयंकर था नहीं जितना कि दिन में उसके इंचार्ज ने ज़ाहिर किया था। फिर क्या हुआ? रात के अंधेरे में वो सुरक्षित एक शेड के पास तक पहुँच गया। शेड का दरवाज़ा मजबूती से बंद था और उसके सामने एक ऊंघता हुआ फौजी खड़ा था। हयात हैदर के कथनानुसार शेड की पिछली दीवार में छत के पास रोशनदान थे जो खुले हुए थे। उसी दीवार के पास ढेर सारे ड्रम एक दूसरे के ऊपर और अगल बगल रखे हुए थे। हयात हैदर चुपचाप उन ड्रमों पर चढ़ गया। आखिरी ड्रम पर चढ़ने के बाद वो इस स्थिति में पहुँच गया कि वो शेड के भीतर झाँक सके। भीतर तो एकदम अंधेरा होगा। भीतर एकदम अंधेरा था, लेकिन हयात हैदर के पास एक छोटी सी टॉर्च थी। उस टॉर्च की सहायता से उसने भीतर झांका और फिर नीचे उतर आया। वो चुपचाप वापस अपनी ड्यूटी पर पहुँच गया। शेड के भीतर क्या था? सुनील ने उत्सुकतापूर्ण स्वर में पूछा। शेड के भीतर जो कुछ भी था, हयात हैदर ने अपने जीवन में कभी नहीं देखा था। उसके कथनानुसार वो नीचे से गोल और ऊपर से शंकु के आकार की लगभग चालीस फुट लंबी कोई चीज़ थी। वैसी कई चीज़ें उस शेड में मौजूद थीं और उनमें से अधिकतर पर या तो मोटे कपड़े का खोल चढ़ा हुआ था और या वे तिरपाल से ढकी हुई थीं। केवल एक पर से तिरपाल खिसक गई थी और हयात हैदर उस चीज़ की सूरत देखने में सफल हो गया था और हमें इतना कुछ मालूम हो सका था कि हमारा मिलिट्री रिसर्च सेक्शन ये फैसला कर सके कि वो वास्तव में क्या हो सकता था। वो क्या था? हयात हैदर से मिली सूचनाओं के आधार पर मिलिट्री रिसर्च सेक्शन ने यह नतीजा निकाला है कि वो जर्मन we to से मिलता जुलता मिडल रेंज रॉकेट था। हमारी सूचनाओं के अनुसार वो सबसे पहले सन 1965 में पीकिंग में लिबरेशन डे की फौजी परेड में दिखाया गया था।
तब से शायद उसकी डिज़ाइनिंग में कई परिवर्तन भी हो गए हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर हमारा रिसर्च सेक्शन इस बात को पूर्णतया निश्चित कर चुका है कि वो चीन द्वारा निर्मित मिडल रेंज रॉकेट ही था। वो रॉकेट कम से कम 800 मील तक मार कर सकता है। कहने का मतलब यह है कि जंग छिड़ जाने पर पेशावर के आसपास से छोड़े गए वो रॉकेट हमारी राजधानी से भी आगे पाँच छह सौ मील तक आधे से अधिक हिंदुस्तान में तबाही मचा सकते हैं। बशर्ते के रिसर्च सेंटर की रिसर्च ठीक हो। करेक्ट। लेकिन हयात हैदर से खरीदी जानकारी के अतिरिक्त भी हमें इस बात का दूसरा प्रमाण शीघ्र ही मिल गया कि पेशावर कैंट के आसपास के इलाके में कहीं भारी मिलिट्री इंस्टॉलेशन चल रही है। क्या? 10 जून को, यानी कि आज से 10 दिन पहले, पेशावर कैंट के समीप के 20 मील के एक इलाके को प्रोहिबिटेड एरिया, यानी रक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया गया। उस क्षेत्र में मिलिट्री का सख्त पहरा लग गया है और साधारण नागरिकों के किसी भी प्रकार के वहाँ आवागमन पर कड़ी पाबंदी लग गई है। अर्थात इस 20 मील के क्षेत्र में कहीं रॉकेट स्टेशन तैयार किया जा रहा है। ज़ाहिर है, लेकिन इतनी देर क्यों? पेशावर कैंट के शेडो में रॉकेट तो जनवरी में देखे गए और समीप के 20 मील के क्षेत्र को रक्षित क्षेत्र जून में घोषित किया गया। क्योंकि रॉकेट कोई खिलौना नहीं होता जिसे जब चाहे जहाँ ले जाकर खड़ा कर दिया जाए। रॉकेट बेस तैयार करने के लिए केवल रॉकेटों की ही ज़रूरत नहीं होती, जैसा कि साधारण आदमी सोचता है। रॉकेट बेस में रॉकेट बाद में आते हैं, पहले लॉन्च पैड आते हैं, ब्लास्ट शील्ड बनती हैं, केबल ट्रफ और कंट्रोल के लिए इमारतें तैयार की जाती हैं, स्टोरिंग के लिए बंकरों की ज़रूरत होती है, ईंधन और ऑक्सीडाइजर्स वगैरह के लिए ट्रेलर चाहिए होते हैं। इतना सारा बखेड़ा पहले होता है, तब कहीं जाकर रॉकेट आते हैं। रॉकेट बेस कोई ऐसी चीज़ नहीं जो रात भर में चुपचाप तैयार हो जाती हो। सॉरी, मुझे रॉकेटों के बारे में जानकारी नहीं है। नेवर माइंड, रॉकेटों के बारे में जानकारी की तुमसे अपेक्षा भी नहीं की जाती। फिर फिर एक रात को पेशावर कैंट के स्टेशन पर मिलिट्री के विशाल टैंकर ट्रक बड़े बड़े ट्रेलरों के साथ प्रकट हुए और पेशावर कैंट स्टेशन के उत्तरी शेडों में रखा हुआ सारा सामान वहाँ से निकालकर रक्षित क्षेत्र में पहुँचा दिया गया।
जॉन मैक्सवेल के भरपूर प्रयत्नों के बाद भी हमें ये नहीं मालूम हो सका कि उनके पास वैसे कितने चीनी रॉकेट हैं और न ही हमें कोई ऐसा प्रमाण मिल सका जिसे हम संसार की प्रेस के सामने रखकर ये सिद्ध कर सकें कि पाकिस्तान चीन की सहायता से भारी फौजी तैयारियों में जुटा हुआ है और किसी भी क्षण भारत की सुरक्षा के लिए खतरा बन सकता है। रॉकेट बेस के बारे में कोई ठोस जानकारी हासिल करने की खातिर हमने कंटास एयरवेज के पायलट पीटर विंस्टन से संपर्क स्थापित किया। पीटर विंस्टन कंटास एयरवेज के एक मालवाहक जहाज़ का पायलट है, जो सिडनी से रवाना होता है और मनीला, हांगकांग, दिल्ली, तेहरान और वियना होता हुआ लंदन पहुँचता है। दिल्ली से पीटर विंस्टन को कार्गो फ़्लाइट नंबर 752 के विशाल बोइंग प्लेन से शनिवार रात को टेक ऑफ़ करना था और फिर तेहरान में जाकर उतरना था। वेदर ब्यूरो से शनिवार की रात को पश्चिमी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के काबुल व कांधार के इलाकों में बेहद गंदा मौसम होने की जानकारी हमें पहले ही हो चुकी थी। बीस हज़ार पाउंड की मोटी रकम के बदले में पीटर विंस्टन को इस बात के लिए तैयार किया गया था कि वो पश्चिमी पाकिस्तान के ऊपर उड़ते समय अपने नॉर्मल रूट से लगभग 200 मील भटक जाए और तक्षशिला और एबटाबाद से लेकर खैबर पास तक और कोहाट से दरगई और सैदू शरीफ तक के घेरे का एक चक्कर लगा डाले और उस सारे इलाके की तस्वीरें खींच ले। दिल्ली में उसके प्लेन में पहले से ही एक विशेष कैमरा फिट कर दिया गया था, जो दस हज़ार फुट तक की ऊंचाई से गंदे से गंदे मौसम में नीचे की साफ़ तस्वीर खींच सकता था। इंसान की आँख को न दिखाई देने वाली चीज़ों की तस्वीर भी उस कैमरे की आँख से ली जा सकती थी। हमारी स्कीम के अनुसार पीटर विंस्टन हमारा काम करने में सफल हो गया। शनिवार की तूफानी रात को उसने अपने प्लेन को काबुल एयरपोर्ट पर उतारा और गीता सेन को फ़िल्म दे दी। दुर्भाग्यवश आखिरी क्षण में गीता सेन का एक्सीडेंट हो गया और हमारी सारी मेहनत पर पानी फिर गया। हमने पीटर विंस्टन को भारत का एस्पियोनाज एजेंट होने के इल्ज़ाम में पकड़े जाने का खतरा मोल लिया। इतना ढेर सारा रुपया खर्च किया, लेकिन नतीजा फिर भी कुछ नहीं निकला। आपको इस बात का पूरा भरोसा है कि गीता सेन दुर्घटना की ही शिकार हुई है, उसकी हत्या नहीं की गई है?
मैं पहले ही कह चुका हूँ, हर बात यही ज़ाहिर करती है कि गीता सेन दुर्घटना की ही शिकार हुई थी। लेकिन अगर दुश्मन चालाक हो तो ऐसा स्टेज भी तो सेट किया जा सकता है कि किसी की हत्या कर दी जाए, लेकिन वो संयोगवश हो गई दुर्घटना ही मालूम हो। संभव है पाकिस्तानियों को पीटर विंस्टन के प्लेन की गतिविधि की खबर हो गई हो। अगर ऐसा हुआ होता तो या तो वे पीटर विंस्टन के प्लेन को मार गिराते और या फिर उसे ज़बरदस्ती पाकिस्तान में कहीं प्लेन उतारने पर मजबूर कर देते। शायद उन्हें पीटर विंस्टन के प्लेन की जानकारी तब हुई हो जब वो पाकिस्तान की हद से बाहर निकल गया हो। पीटर विंस्टन की फ़्लाइट के प्रोग्राम से उन्हें मालूम हो गया होगा कि उसका अगला स्टॉपेज तेहरान में था। उसे काबुल की ओर मुड़ते देखकर उन्हें और भी संदेह हो गया होगा। शायद काबुल में उनका कोई एजेंट हो और उनके पास उससे तुरंत संपर्क स्थापित करने का साधन भी हो। उन्होंने अपने एजेंट को आदेश दिया हो कि वो काबुल एयरपोर्ट पर पहुँचे और कंटास एयरवेज की कार्गो फ़्लाइट नंबर 752 को चेक करे। शायद उस पाकिस्तानी एजेंट ने पायलट को गीता सेन को फ़िल्म सौंपते देखा हो और बाद में उसने ऐसा इंतज़ाम किया हो कि गीता सेन एयरपोर्ट की इमारत से निकलते ही स्टेशन वैगन द्वारा इस तरह कुचल दी जाए कि सारा सिलसिला एक दुर्घटना मात्र ही लगे। लेकिन मेरी सूचनाओं के अनुसार दुर्घटना गीता सेन की गलती से हुई थी। स्टेशन वैगन के ड्राइवर की गलती से नहीं। एक चश्मदीद गवाह ने गीता सेन को ठोकर खाकर स्टेशन वैगन के सामने गिरते देखा था। वो संयोग भी हो सकता है और शायद उसी वजह से स्टेशन वैगन का ड्राइवर वहाँ से भागा नहीं। गीता सेन के ठोकर खाकर सड़क पर गिरने से उसका काम आसान हो गया था। अब वो ये दावा कर सकता था कि गीता सेन सरासर अपनी गलती से स्टेशन वैगन के नीचे आकर कुचली गई थी। संभव है अगर गीता सेन ठोकर खाकर न गिरती तो वो जानबूझकर उसे कुचलता हुआ वहाँ से भाग निकलता। और संभावना तो इस बात की भी है, गीता सेन के ठोकर खाकर गिरने की बात कहानी ही हो। संभव है स्टेशन वैगन के ड्राइवर ने ही ये बात कही हो और सबने आपके कथित चश्मदीद गवाह ने भी मान ली हो।
कर्नल मुखर्जी चिंतित दिखाई देने लगे। पाइप उनके दांतों में फंसा हुआ था, लेकिन वे कश नहीं लगा रहे थे। इसका मतलब तो ये हुआ, वे चिंतित स्वर में बोले कि गीता सेन की एक एक गतिविधि शत्रुओं की निगाह में थी। ज़ाहिर है, लेकिन फिर भी मुझे विश्वास है कि फ़िल्म उनके हाथ में नहीं आई होगी। कर्नल मुखर्जी ज़ोर देकर बोले, घटना स्थल पर पुलिस फ़ौरन पहुँच गई थी और उसके बाद किसी को गीता सेन की लाश को या उसके किसी सामान को हाथ लगाने का मौका नहीं मिला था। आपकी सूचना सारी या किसी हद तक गलत भी हो सकती है। कर्नल मुखर्जी चुप रहे। संदेह का बीजारोपण हो चुका था। उन्हें अब सारा ऑपरेशन पहले जैसा आसान नहीं लग रहा था। अच्छा है कि तुम काबुल जा रहे हो, वे बोले। आगे हमें क्या करना है, ये इस बात पर निर्भर करता है कि गीता सेन की निजी वस्तुओं में तुम्हें फ़िल्म मिलती है या नहीं। दरअसल फ़िल्म न मिलने की स्थिति में हमारे लिए इस बात का फैसला करना कठिन हो जाएगा कि पीटर विंस्टन ने गीता सेन को फ़िल्म दी ही नहीं थी या फ़िल्म एक्सीडेंट के बाद पाकिस्तानी एजेंटों ने हथिया ली थी, या वो यूँ ही एक्सीडेंट के दौरान में या बाद में कहीं गुम हो गई थी। सर, सुनील कुछ क्षण चुप रहने के बाद तनिक बदले स्वर में बोला, मान लीजिए फ़िल्म मिल जाती है, उसके बाद आप उस फ़िल्म का क्या इस्तेमाल निकालना चाहते हैं? मेरे विभाग का काम तो फ़िल्म हासिल हो जाने के बाद उसे प्रतिरक्षा मंत्रालय को सौंप देने से ही खत्म हो जाएगा। उस फ़िल्म के माध्यम से हमारी सरकार को इस बात की गारंटी हो जाएगी कि पाकिस्तान में वाकई भारी रॉकेट बेस तैयार किया जा रहा है। फिर हम संसार के सामने पाकिस्तान और चीन के गठजोड़ की बात ज़ाहिर कर सकते थे और पाकिस्तान की नीयत का प्रचार कर सकते थे। इससे हमें अपने मित्र राष्ट्रों की सहानुभूति हासिल हो सकती थी और वर्ल्ड प्रेस द्वारा पाकिस्तान की भर्त्सना की जा सकती थी। हमारे लिए वो बात बड़ी फ़ायदे की सिद्ध हो सकती है कि पाकिस्तान की गुप्त सैनिक कार्यवाहियाँ गुप्त न रह सकें। पाकिस्तान के चेहरे से नकाब उठ जाए और सारे संसार को पता हो जाए कि हमारा पड़ोसी राष्ट्र पाकिस्तान हमारा मित्र रहने का इरादा तक नहीं रखता है और ये कि वो ताशकंद समझौते को तनिक भी महत्व नहीं देता है अभी। और ये कि वो कई अन्य एशियाई देशों की तरह पूरी तरह हमारे दूसरे शत्रु राष्ट्र चीन के हाथों का खिलौना बनता जा रहा है।
कर्नल मुखर्जी एक क्षण रुके, फिर बोले, ये बात हाल ही में रूस ने भी स्वीकार की है कि चीन एशियाई देशों में फूट को बढ़ावा दे रहा है। सोवियत पत्रिका नोवोगोमिया यानी न्यू टाइम्स में प्रकाशित एक लेख में इसी संदर्भ में भारत पाकिस्तान और भारत नेपाल संबंधों तथा सिक्किम व भूटान में कूटनीति तथा चीन द्वारा बर्मा व नागालैंड के विद्रोहियों की मदद करने का हवाला दिया गया है। चीन एशियाइयों के विरुद्ध एशियाइयों को लड़वाकर एशिया में अपना प्रभुत्व कायम करना चाहता है। वो भारत और पाकिस्तान के मतभेदों को भड़काकर और दोनों देशों में जंग छिड़वाकर भारत को कमज़ोर करना चाहता है और पाकिस्तान पर पूरी तरह अपना नियंत्रण कायम रखना चाहता है। चीन चाहता है कि भारत के हर पड़ोसी राष्ट्र से, चाहे वो मित्र है या शत्रु, हमारा मतभेद बना रहे। इसीलिए वो पाकिस्तान को युद्ध की तैयारियों में मदद दे रहा है। वो नेपाल और भारत के संबंधों को खराब करने की कोशिश कर रहा है। चीनी एजेंट भूटान और सिक्किम में चालें चल रही हैं। चीन नागालैंड के विद्रोहियों को शस्त्र दे रहा है और हमारे सारे देश में चीन समर्थक गद्दार पैदा कर रहा है ताकि हम आपस में ही लड़ भिड़ कर शक्तिहीन होते जाएँ। चीन की ये नीति भारत और पड़ोसी देशों पर ही लागू नहीं होती। चीन सारे एशिया में यही कुछ कर रहा है। सोवियत संघ ने स्पष्ट शब्दों में आरोप लगाया है कि एकाएक कर्नल मुखर्जी बेहद आवेग में आ गए थे। पीकिंग ने छठे दशक में मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच युद्ध भड़काने और पीकिंग जकार्ता गुट बनाने की कोशिश की। बर्मा के समाजवादी आंदोलन में भी उसने अपनी टांग अड़ाई। उसने दो वर्ष पूर्व कंबोडिया में गड़बड़ी कराई, जिससे सिहानूक को पीकिंग से अपना राजदूत वापस बुलाना पड़ा। उसने लाओस को धमकी दी। फिलीपींस, मलेशिया और इंडोनेशिया में आंदोलन के साथ गद्दारी की और अब कंबोडिया में चीन के हस्तक्षेप के कारण कंबोडिया अमरीकी साम्राज्यवादियों की गोद में चला गया। अध्यक्ष माओ त्से तुंग और उसके समर्थक दक्षिण एशिया में अपना प्रभुत्व कायम करने के लिए उस समस्त क्षेत्र में सतत आंतरिक संघर्ष की स्थिति पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। चीनी नेता एशिया की जनता को जनयुद्ध के लिए भड़का रहे हैं। वे एशिया के देशों को एक दूसरे से लड़वाने की कोशिश कर रहे हैं। वे समझते हैं कि ये युद्ध ऐसी सीढ़ी का काम करेंगे जिन पर चढ़कर चीनी एशिया के एक बड़े भाग पर अपना प्रभुत्व कायम कर लेंगे।
उसी क्षण कार की रफ्तार कम होने लगी। सुनील ने देखा कार एयरपोर्ट की इमारत के समीप पहुँच रही थी। एयरपोर्ट कृत्रिम प्रकाश से जगमगाता हुआ दूर से ही दिखाई देने लगा था। पाकिस्तान की फौजी तैयारियों का कोई प्रमाण मिल जाने के बाद कर्नल मुखर्जी बोले, संसार के सामने हमारे द्वारा किया गया पाकिस्तान की नीयत का प्रचार ठहरे हुए पानी में पत्थर फेंकने जैसी क्रिया होगी। लेकिन हम वो पत्थर तब तक नहीं फेंक सकते जब तक कि हमारे पास कोई ठोस प्रमाण न हो। अब तुम्हें उस फ़िल्म का महत्व अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। सुनील ने सहमति सूचक ढंग से सिर हिलाया। काबुल में तुम होटल मेट्रोपोल में ठहरना, कर्नल मुखर्जी बोले। वो एक बी क्लास होटल है। तुम्हारी हैसियत के पत्रकार का वैसे ही किसी होटल में ठहरना मुनासिब लगता है। वैसे भी उस होटल में विदेशी टूरिस्ट बहुत ज़्यादा ठहरते हैं, इसलिए तुम अवांछित व्यक्तियों की संदिग्ध निगाहों से बचे रहोगे। तुम्हारी बातों ने मेरे मन में संदेह का बीजारोपण कर दिया है। अब मुझे भी ऐसा लगने लगा है कि शायद गीता सेन की हत्या की गई हो। ऐसी सूरत में इस बात की पूरी संभावना है कि शायद पाकिस्तानी एजेंट तुम्हारे जैसे किसी आदमी के काबुल में पदार्पण की प्रतीक्षा ही कर रहे हों। इसलिए मैं तुम्हें सावधान रहने की और कोई भी ऐसा काम न करने की चेतावनी दे रहा हूँ जिसकी वजह से तुम शत्रुओं की निगाहों में आ जाओ। मैं ख्याल रखूँगा। Okay, wish you good luck. Thank you sir. Car marquee में आकर रुक गई। सुनील ने अपना छोटा सा सूटकेस संभाला और कार से बाहर निकल आया। कर्नल मुखर्जी ने अपने स्थान से हिलने का भी उपक्रम नहीं किया। सुनील के कार से बाहर निकलते ही उन्होंने धीरे से अपने और धर्म सिंह के बीच के शीशे के पार्टीशन को खटखटाया। धर्म सिंह ने कार फ़ौरन आगे बढ़ा दी। इंडियन एयरलाइंस का कैरवल प्लेन रात के लगभग साढ़े आठ बजे काबुल एयरपोर्ट पर उतरा। आकाश पर बादल छाए हुए थे, लेकिन बारिश नहीं हो रही थी। कस्टम के बखेड़ों से निकलकर सुनील एयरपोर्ट की इमारत से बाहर निकल आया। उसके गले में उसका कैमरा लटक रहा था और वो अपने दाएँ हाथ में अपना सूटकेस थामे हुए था।
बाहर सड़कें अभी भी गीली थीं। शायद थोड़ी देर पहले बारिश होकर हटी थी। टैक्सी मार्की में आकर सुनील ने आवाज़ लगाई। एक टैक्सी उसके समीप आ रुकी। सुनील ने टैक्सी की पिछली ओर का दरवाज़ा खोला। उसने सूटकेस को भीतर रख दिया। होटल मेट्रोपोल। वो अफगान टैक्सी ड्राइवर से बोला और स्वयं भी भीतर बैठने लगा। उसी क्षण किसी ने पीछे से उसका कंधा छुआ। बेग your pardon sir साथ ही किसी का शिष्ट स्वर सुनाई दिया। सुनील ने पीछे घूम कर देखा। पीछे क्षमा याचना पूर्ण मुद्रा बनाए एक सूटधारी व्यक्ति खड़ा था। वो अपने सिर पर लाल रंग की तुर्की टोपी पहने हुए था। यस, सुनील भावहीन स्वर में बोला, आप होटल मेट्रोपोल जा रहे हैं ना? वो पूर्ववत अंग्रेज़ी में बोला और साथ ही उसने जल्दी से जोड़ दिया, मैंने आपको ड्राइवर को कहते सुना था, अगर मुझसे सुनने में गलती नहीं हुई तो। आपसे सुनने में गलती नहीं हुई, मैं होटल मेट्रोपोल ही जा रहा हूँ। फरमाइए। दरअसल मैं होटल मेट्रोपोल में ही ठहरा हुआ हूँ। मैंने आपको मेट्रोपोल का नाम लेते सुना तो सोचा कहकर देखता हूँ, शायद आप मेरे साथ टैक्सी शेयर करने के लिए तैयार हो जाएँ। मीटर का आधा किराया मैं दे दूँगा। इनकार सुनील की ज़ुबान पर आते आते रह गया, लेकिन फ़ौरन उसके दिमाग में कर्नल मुखर्जी की चेतावनी गूंज गई। उसने ऐसा कोई काम नहीं करना था जो कि किसी के लिए भी संदेह का विषय बन जाए। सुनील की हैसियत का आदमी परदेश में बचत करने का मौका भला क्यों छोड़ेगा? तशरीफ़ लाइए, सुनील बोला। Thank you, तुर्की टोपी वाला बोला और झटपट सुनील के पीछे टैक्सी में बैठ गया। टैक्सी ड्राइवर ने बुरा सा मुँह बनाया और टैक्सी आगे बढ़ा दी। आपने टैक्सी ड्राइवर का मूड देखा? तुर्की टोपी वाला बोला। जी हाँ, देखा। आपके साथ मेरा बैठना इसे बेहद नागवार गुजरा है। क्यों? ये मुझे पहचानता है। अपने धंधे के सिलसिले में मुझे अक्सर एयरपोर्ट पर आना पड़ता है। यहाँ से लौटती बार हमेशा मेरी यही कोशिश होती है कि मैं होटल मेट्रोपोल या उसके आसपास कहीं तक किसी के साथ टैक्सी शेयर कर लूँ। इसकी टैक्सी पर मैं पहले भी बैठ चुका हूँ। आप बाहर से आए आदमी हैं। आपको होटल मेट्रोपोल तक ये दस मील का चक्कर लगाकर ले जाता। मेरी मौजूदगी में इसकी ये बेईमानी करने की हिम्मत नहीं हो सकती। सुनील के होठों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। विदेशियों को ठगने के मामले में भारत और अफ़गानिस्तान में कोई अंतर नहीं था।
लाल टोपी वाले ने अपने सिर से टोपी उतारी। सुनील ने देखा उसकी खोपड़ी एकदम गंजी थी। उसने अपने सिर पर हाथ फेरा और टोपी दोबारा सिर पर जमा ली और फिर बोला शुरू शुरू में किसी को टैक्सी शेयर करने के लिए कहते समय मुझे बड़ी झिझक होती थी कि कहीं कोई मना ना कर दे, लेकिन अब मैं इस मामले में बहुत पक्का हो गया हूँ, क्योंकि अब मुझे ये बात अच्छी तरह समझ आ गई है कि पैसे की बचत के मामले में बाकी लोगों के सोचने का ढंग भी लगभग मेरे जैसा ही है। परदेश में जो बचत हो जाए वही अच्छी। आप ठीक कह रहे हैं, सुनील बोला। आप तो हिंदुस्तानी हैं ना? लाल टोपी वाला बोला। जी हाँ, सुनील बोला। आपने कैसे जाना? वाह साहब, वाह! लाल टोपी वाला ज़ोर का ठास लगाता हुआ बोला, ये तो बच्चा भी जान सकता है। चेहरे मोहरे से आप हिंदुस्तानी मालूम होते ही हैं। आपका अंग्रेज़ी बोलने का लहजा भी हिंदुस्तानियों जैसा है। और फिर जिस वक्त आप एरोड्रोम पर मौजूद थे, उस वक्त सिर्फ़ इंडियन एयरलाइंस के एक प्लेन ने ही एरोड्रोम पर लैंड किया था। आप बहुत होशियार आदमी हैं। <laughs> मैंने ये बात होशियारी जताने के लिए नहीं कही थी। मैंने ये बात इसलिए कही थी कि अगर आप हिंदुस्तानी हैं तो मैं अंग्रेज़ी की टांग तोड़ना बंद करूँ। इस बार लाल टोपी वाला हिंदी में बोला, बड़ा अच्छा ख्याल है साहब। सुनील भी हिंदुस्तानी में बोला, सिगरेट पीजिए। लाल टोपी वाला अपनी जेब से स्टेट एक्सप्रेस का एक पैकेट निकालकर उसकी ओर बढ़ाता हुआ बोला, शुक्रिया। सुनील बोला, उसने एक सिगरेट ले लिया। लाल टोपी वाले ने भी एक सिगरेट निकाल लिया और फिर पहले सुनील का और फिर अपना सिगरेट सुलगा लिया। बंदे को अब्दुल वहीद कुरैशी कहते हैं। वो सिगरेट का एक गहरा कश लगाता हुआ बोला, मैं मुंबई की एक एक्सपोर्ट कंपनी का प्रतिनिधि हूँ। मेरा नाम सुनील है। सुनील ने संक्षिप्त सा उत्तर दिया। उसका ख्याल था कि अब उसकी बगल में बैठा आदमी कई तरह के सवालों की झड़ी लगा देगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब्दुल वहीद कुरैशी चुपचाप सिगरेट के कश लगाता रहा। काबुल की सड़कों पर टैक्सी आगे बढ़ती रही। सुनील ने सिगरेट का आखिरी कश लगाकर उसे खिड़की से बाहर फेंक दिया। होटल अच्छा चुना है आपने? एकाएक कुरैशी बोला, सस्ता है और हर तरह की सहूलियत भी वहाँ से हासिल है। आपको तो मेट्रोपोल की पहले से ही जानकारी मालूम होती है। मेरे एक दोस्त ने मुझे मेट्रोपोल में ठहरने की राय दी थी। बड़ी नेक राय दी थी साहब। कभी मेरी किसी तरह की मदद की ज़रूरत हो तो बताइएगा। ज़रूर बताऊँगा।
उसी क्षण टैक्सी एक छह मंजिली इमारत के सामने आकर रुकी। इमारत के सामने होटल मेट्रोपोल का विशाल नियॉन साइन लगा हुआ था। कुरैशी अपनी ओर का दरवाज़ा खोलकर टैक्सी से बाहर निकला। उसने मीटर पर दृष्टिपात किया और फिर सुनील की मुट्ठी में एक नोट ठूंसता हुआ बोला, ये लीजिए किराए का मेरा हिस्सा। टैक्सी वाले को तीस अफगानी से ज़्यादा मत दीजिएगा। छोड़िए, मैं दे दूँगा, सुनील बोला। नहीं साहब, कुरैशी बोला, परदेश में ऐसे मामलों में तकल्लुफ करना मुनासिब नहीं होता। और वो अपनी एड़ियों पर घूमा और होटल में प्रविष्ट हो गया। अब्दुल वहीद कुरैशी के प्रति सुनील का रहा सहा संदेह भी जाता रहा। उसको पूरी उम्मीद थी कि होटल पहुँचने पर कुरैशी उसके साथ चिपकने की कोशिश करेगा, लेकिन अब लगता था कि सुनील में उसकी दिलचस्पी तभी तक थी जब तक कि वो अपनी मंजिल पर नहीं पहुँच गया था। सुनील के साथ चिपकना तो दूर, उसने तो होटल में सुनील के साथ प्रविष्ट होने तक का तकल्लुफ नहीं किया था। और न ही एयरपोर्ट से होटल तक के सारे रास्ते में उसने एक भी निजी प्रश्न पूछा था। उसने सुनील को अपनी सहायता की ऑफ़र तो दी थी, लेकिन ये नहीं बताया था कि होटल के कौन से कमरे में ठहरा हुआ था। लगता था उसने तकल्लुफ में मदद का ज़िक्र ही किया था। वास्तव में उसका सुनील की मदद करने का कोई इरादा नहीं था। सुनील ने टैक्सी वाले को तीस अफगानी किराया दिया और अपना सूटकेस और कैमरा संभाले टैक्सी से बाहर निकल आया। होटल के काउंटर पर खड़े क्लर्क ने उसे तीसरी मंजिल पर स्थित 315 नंबर कमरे में बुक कर दिया। होटल का एक कर्मचारी उसे कमरे तक छोड़ आया। कमरे में पहुंचकर सुनील ने अपना सूटकेस खोला। उसमें से आवश्यक कागजात निकालकर उसने अपनी जेब के हवाले किए और कमरे से बाहर निकल आया। उसने कमरे को ताला लगाकर चाबी अपनी जेब में रख ली। नीचे डाइनिंग रूम में पहुंचकर उसने खाना खाया। फिर वो कमरे की चाबी बिना रिसेप्शन पर सौंपे होटल से बाहर निकल आया। बाहर आकर वो एक टैक्सी पर सवार हो गया। ठीक दस बजे वो काबुल के सिविल हॉस्पिटल के पूछताछ के काउंटर पर खड़ा था। मेरा नाम सुनील है। सुनील काउंटर के पीछे बैठी युवती से अंग्रेज़ी में बोला, मैं गीता सेन का पति हूँ। गीता सेन? लड़की उलझनपूर्ण स्वर में बोली, कौन गीता सेन? जिसका कल रात को एयरपोर्ट के सामने एक्सीडेंट हो गया था। मैं उसका पति हूँ और सीधा भारत से आ रहा हूँ। मैं अपनी पत्नी की लाश क्लेम करने आया हूँ। लेकिन लड़की ने कुछ बोलने का उपक्रम किया, लेकिन फिर कुछ सोचकर चुप हो गई। उसने विचित्र आँखों से एक बार सर से पाँव तक सुनील को देखा और फिर होठों पर एक व्यवसाय सुलभ मुस्कुराहट लाती हुई बोली, आप तशरीफ़ रखिए, मैं अभी अधिकारियों को सूचना देती हूँ। Thank you, Sunil बोला और एक कुर्सी पर बैठ गया। उसके चेहरे पर थकान और गम के वे तमाम भाव झलक रहे थे, जिनकी किसी ऐसे आदमी से अपेक्षा की जाती है जिसकी पत्नी परदेश में मोटर दुर्घटना में मर गई हो। रिसेप्शनिस्ट ने एक बार सर झुकाए बैठे सुनील की ओर देखा, फिर उसने मेज पर रखे टेलीफोन का रिसीवर उठा लिया। उसने तेज़ी से एक नंबर डायल किया। कुछ क्षण संपर्क स्थापित होने की प्रतीक्षा की और फिर तेज़ी से ऐसा कुछ कहने लगी जिसका एक भी शब्द सुनील की समझ में नहीं आया। अंत में उसने रिसीवर को क्रेडल पर रख दिया और फिर सुनील की ओर देखकर मधुर स्वर में बोली, the doctor will be with you in a minute. Sunil ने सहमति सूचक ढंग से सर हिलाया और चुपचाप बैठा रहा। लगभग पाँच मिनट बाद सफ़ेद रंग का कोट पहने एक व्यक्ति रिसेप्शन पर प्रकट हुआ। उसने प्रश्न सूचक आँखों से रिसेप्शनिस्ट की ओर देखा। रिसेप्शनिस्ट ने सुनील की ओर संकेत कर दिया। गीता सेन के पति आप हैं? सफ़ेद कोट वाला सुनील से बोला। जी हाँ, सुनील ने गमगीन स्वर में बोला। You are mister Sunil. Yes, mister Sunil. Bharat से कब आए आप? सीधा चला रहा हूँ। मेरा नाम डॉक्टर सरवरी है। मैंने गीता सेन का, मेरा मतलब है आपकी पत्नी का पोस्टमार्टम किया था। मुझे आपकी पत्नी की मौत का अफसोस है। सुनील चुप रहा। मेरे साथ तशरीफ़ लाइए, डॉक्टर सरवरी बोला। सुनील उठकर उसके साथ हो लिया। आपको अपनी पत्नी की मृत्यु की सूचना कैसे मिली? रास्ते में डॉक्टर ने पूछा। मुझे मेरे देश के विदेश मंत्रालय ने सूचना दी थी। कैसे? कैसे? क्या मतलब? मतलब ये कि आपके पास कोई टेलीफोन आया था, कोई संदेश वाहक आया था या आपको पत्र लिखा गया था? मुझे पत्र लिखा गया था। फिर तो आप बहुत जल्दी काबुल पहुँचे। आपके विदेश मंत्रालय ने भी आपको सूचित करने में बड़ी फुर्ती दिखाई। इस संदर्भ में मुझे आपके डाक तार विभाग और हवाई सेवा दोनों की तारीफ़ करनी पड़ेगी। अगर भगवान न करे मेरे साथ ऐसा हादसा हुआ होता, मेरा मतलब है कि अगर मेरी पत्नी भारत में कहीं दुर्घटना की शिकार होकर जान खो बैठती तो चार पाँच दिन तक मुझे इसकी खबर भी नहीं मिलती और उसके बाद पता नहीं कितना समय भारत के लिए एयर पैसेज बुक करने में लग जाता। सुनील चुप रहा। डॉक्टर सरवरी उसे एक ऑफ़िस नुमा कमरे में ले आया।
आप यहाँ तशरीफ़ रखिए। डॉक्टर सरवरी एक विशाल ऑफ़िस टेबल के समीप पड़ी कुर्सियों में से एक की ओर संकेत करता हुआ बोला, मैं मृत शरीर के रिलीज़ के कागजात तैयार करवाता हूँ। सुनील ने सहमति सूचक ढंग से सिर हिला दिया और एक कुर्सी पर बैठ गया। डॉक्टर सरवरी कमरे से विदा हो गया। सुनील कमरे में अकेला बैठा रहा। पाँच मिनट गुजर गए। सुनील बेचैनी से पहलू बदलने लगा। उसी क्षण कमरे का द्वार खुला। सुनील ने आशापूर्ण नेत्रों से द्वार की ओर देखा और हड़बड़ाकर कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। हैंड्स अप! द्वार पर एक पुलिस इंस्पेक्टर खड़ा था और उसकी रिवॉल्वर सुनील की ओर तनी हुई थी। सुनील ने तत्काल हाथ उठा दिए। कमरे में चार पाँच सिपाही घुस आए। एक ने उसके हाथों को इकट्ठा किया और उनमें हथकड़ी लगा दी। सब कुछ पलक झपकते ही हो गया। इंस्पेक्टर ने रिवॉल्वर होल्स्टर में रख ली और कमरे में प्रविष्ट हो गया। उसके पीछे ही डॉक्टर सरवरी भी था। उसके होंठों पर कुटिल मुस्कुराहट थी। मिस्टर सुनील, डॉक्टर बोला, अब आप हमें ये बताएँगे कि वास्तव में आप कौन हैं। तब तक शौक की स्थिति गुजर चुकी थी। वो अपने हथकड़ी लगे हाथ अपने सामने फैलाता हुआ क्रोधित स्वर में बोला, पहले आप लोग मुझे ये बताएँगे कि इस हरकत का क्या मतलब है। जैसे आपको नहीं मालूम, डॉक्टर बोला, आप अपना थोबड़ा बंद रखिए। सुनील गला फाड़कर चिल्लाया। डॉक्टर सहम कर चुप हो गया। ऑफिसर, सुनील इंस्पेक्टर से संबोधित हुआ, मैं तुमसे पूछता हूँ, इस हरकत का क्या मतलब है? आप मेरे साथ पुलिस स्टेशन चलेंगे, इंस्पेक्टर बोला, वहीं आपके हर सवाल का जवाब दिया जाएगा। लेकिन मुझे मालूम तो हो कि मेरा अपराध क्या है। पुलिस स्टेशन पर आपको सब कुछ मालूम हो जाएगा, लेकिन बहस करने में कोई फ़ायदा नहीं होगा, मिस्टर। सुनील चुप हो गया। इंस्पेक्टर के संकेत पर वो इंस्पेक्टर और सिपाहियों के साथ कमरे से बाहर निकल आया और गलियारे में आगे बढ़ चला। सुनील पुलिस वालों के साथ एक बड़ी सी जीप पर बैठकर पुलिस स्टेशन पहुँच गया। इंस्पेक्टर उसे एक कमरे में ले आया। आपका नाम? इंस्पेक्टर ने उससे प्रश्न पूछने आरंभ किए। सुनील। सुनील कठिन स्वर में बोला, पूरा नाम बताइए। सुनील कुमार चक्रवर्ती। गीता सेन आपकी पत्नी थी? जी हाँ। आप कोई ऐसा सबूत पेश कर सकते हैं जिससे ये ज़ाहिर हो कि गीता सेन आपकी पत्नी थी? मैं ऐसे कई सबूत पेश कर सकता हूँ, लेकिन पहले मेरे हाथों से हथकड़ी निकलवाइए। इंस्पेक्टर कुछ क्षण हिचकिचाया, फिर वो बगल में खड़े सिपाही से अपनी भाषा में कुछ बोला। सिपाही ने आगे बढ़कर सुनील के सारे शरीर को थपथपा कर देखा कि कहीं उसके पास कोई हथियार तो नहीं था।
हर प्रकार से संतुष्ट हो चुकने के बाद उसने सुनील के हाथों से हथकड़ी निकाल ली। सुनील ने अपनी जेब से एक खाकी रंग का लंबा लिफाफा निकाला और उसमें से कुछ कागजात निकाले। ये मेरी और गीता सेन की शादी का सर्टिफिकेट है। सुनील एक कागज़ खोलकर इंस्पेक्टर के सामने रखता हुआ बोला, ये विदेश मंत्रालय से मुझे लिखी गई चिट्ठी है, जिसके माध्यम से मुझे ये सूचित किया गया है कि मेरी पत्नी गीता सेन का एक मोटर एक्सीडेंट में देहांत हो गया है। ये मेरा राजनगर से काबुल तक का हवाई जहाज़ का टिकट है, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि मैं सीधा हिंदुस्तान से यहाँ आ रहा हूँ। ये मेरा प्रेस कार्ड है, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि मैं ब्लास्ट नाम के अखबार का कॉरेस्पॉन्डेंट हूँ और जिस पर मेरी तस्वीर लगी हुई है, जो निर्विवाद रूप से ये सिद्ध करती है कि इन कागजात में जिस सुनील कुमार चक्रवर्ती का ज़िक्र है, वो मैं हूँ। इसके अतिरिक्त आप चाहें तो आप भारत के सरकारी अधिकारियों से पूछताछ कर सकते हैं। अपनी पत्नी की लाश लेने के लिए मेरे यहाँ आने की सूचना हमारे काबुल स्थित दूतावास को भी है। आप दूतावास में फ़ोन कीजिए या मुझे बात करने की इजाज़त दीजिए। अपनी हकीकत के बारे में मैं आपका रहा सहा संदेह भी दूर कर दूँगा। इंस्पेक्टर बड़ी बारीकी से कागजों की जाँच करने लगा। अंत में उसने कागज़ एक ओर सरका दिए। उसके चेहरे पर चिंता के लक्षण परिलक्षित हो रहे थे। समझ में नहीं आता। इंस्पेक्टर यूँ बड़बड़ाया जैसे अपने आप से बातें कर रहा हो कि किसी दूसरे आदमी को अपनी पत्नी की लाश में क्या दिलचस्पी हो सकती थी। क्या मतलब? सुनील चौंक कर बोला। दरअसल बात यह है, मिस्टर सुनील, इंस्पेक्टर गंभीरता और खेदपूर्ण स्वर में बोला कि थोड़ी ही देर पहले एक दूसरा आदमी अपने आप को गीता सेन का पति बताकर गीता सेन का मृत शरीर क्लेम कर चुका है। कब? सुनील के मुँह से अपने आप निकल गया। आपके तशरीफ़ लाने के लगभग दो घंटे पहले। और मेरी पत्नी का निजी सामान? गीता सेन का निजी सामान जो कि हमें दुर्घटना स्थल पर लाश के आसपास बिखरा मिला था, वो भी उसी आदमी को सौंपा जा चुका है। लेकिन आप लोगों ने किसी गलत आदमी को लाश सौंप कैसे दी? आपके प्रकट होने से पहले तो हमें वो गलत आदमी नहीं लग रहा था साहब। इंस्पेक्टर खेदपूर्ण स्वर में बोला, आप खुद ही सोचिए, एक आदमी बदहवास सा आँसू बहाता हुआ हॉस्पिटल में पहुँचता है और कहता है कि वो गीता सेन का पति है और सीधा भारत से आ रहा है। वो हमें एक पत्र दिखाता है जिससे ज़ाहिर होता है कि उस आदमी को आपके देश के विदेश मंत्रालय द्वारा उसकी पत्नी की मृत्यु की सूचना दी गई है। संदेह का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है।
आखिर कोई आदमी खामखा किसी मृत औरत को अपनी पत्नी क्यों बताएगा? आपने उस आदमी को लाश सौंप दी? जी हाँ, लाश भी और उनका निजी सामान भी। हमने उससे रिलीज़ पर साइन करवाए और गीता सेन की लाश और उसका निजी सामान उसके हवाले कर दिया। विदेश मंत्रालय की जो चिट्ठी उस आदमी ने आपको दिखाई थी, वो ज़रूर जाली थी। सुनील आवेशपूर्ण स्वर में बोला, आपको उस आदमी से कोई ठोस प्रमाण मांगना चाहिए था। ठोस प्रमाण तो हम तब मांगते जब हमें उसकी हकीकत पर संदेह होता। हमें तो ख्वाब में भी नहीं सूझा था कि जो आदमी गीता सेन की लाश क्लेम करने आया था, वो वास्तव में उसका पति नहीं था। हमें आपकी हकीकत पर संदेह हुआ तो आपने देखा ही है कि हमने आपको क्या ट्रीटमेंट दिया है। और अब लग रहा है साहब कि वो आदमी बहुत बड़ा अभिनेता था। अपनी पत्नी की लाश देखकर वो फूट फूट कर रोया था और उसने बड़े करुण स्वर से हमसे प्रार्थना की थी कि दुर्घटना स्थल पर मिली गीता सेन की छोटी से छोटी चीज़, चाहे वो हेयर पिन ही क्यों न हो, उसे लौटा दी जाए। उसके कथनानुसार उसकी पत्नी की हर चीज़ उसके लिए उसकी आखिरी निशानी थी और उसे जी जान से प्यारी थी। हम उसकी भाव विहलता से इतने प्रभावित हुए थे कि हमने वाकई बड़ी सावधानी से गीता सेन की मामूली से मामूली चीज़ उसे सौंप दी थी। क्या आप बता सकते हैं कि मेरी पत्नी की निजी वस्तुएँ क्या क्या थीं जो उस बहरूपिये को सौंपी गई थीं? जी हाँ, हमारे पास कंप्लीट लिस्ट है। और इंस्पेक्टर ने मेज की दराज खोलकर एक टाइप की हुई लिस्ट उसकी ओर बढ़ा दी। सुनील ने सावधानी से लिस्ट पढ़नी आरंभ कर दी। वे पंद्रह आइटम थीं जो कोई भी कामकाजी लड़की साधारणतया अपने पर्स में रखती थी। लिस्ट में लगभग बारह सौ अफगानी के नोटों का ज़िक्र था, लेकिन बीस हज़ार पाउंड का ज़िक्र नहीं था। न ही लिस्ट में किसी कैमरा फ़िल्म का ज़िक्र था। घटनास्थल पर इन चीज़ों के अतिरिक्त आपको कुछ नहीं मिला था? जी नहीं। क्या आप किसी विशेष वस्तु के बारे में पूछना चाहते हैं? जी नहीं। उस आदमी ने अपना नाम क्या बताया था? सुधीर सेन। उसने लाश की अपनी पत्नी के रूप में विधिवत शिनाख्त की थी। विधिवत शिनाख्त से अगर आपका यह मतलब है कि हमने पहले सुधीर सेन को गीता सेन का हुलिया बयान करने के लिए कहा हो और फिर उसे लाश दी हो तो ऐसा नहीं हुआ था। मैं पहले ही निवेदन कर चुका हूँ कि हमें ख्वाब में भी नहीं सूझा था कि सुधीर सेन फ्रॉड हो सकता था। वो रोता बिलखता हॉस्पिटल आया। उसने स्वयं को गीता सेन का पति बताया। हम उसे सीधे गीता सेन की लाश के पास ले गए और फिर छुट्टी।
यानी कि आपके पास ये जानने तक का साधन भी नहीं है कि वास्तव में वो मेरी पत्नी को सूरत से पहचानता भी था या नहीं? इंस्पेक्टर ने हिचकिचाते हुए सहमति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। सुनील निराश हो गया। भरपूर चोट हो चुकी थी। अब आप क्या करेंगे? उसने इंस्पेक्टर से पूछा। सुधीर सेन नाम के उस फ्रॉड को आपकी पत्नी की लाश ले जाए अभी ज़्यादा देर नहीं हुई है। हम उसे तलाश करने में कोई कसर उठा नहीं रखेंगे। मेरी पत्नी के निजी सामान की लिस्ट में उसके फ्लैट की चाबियों का भी ज़िक्र है। संभव है वो आदमी वहाँ भी जाए। मैं अभी वहाँ पहरा बिठवाता हूँ। वो एक सिपाही की ओर घूमा। अपनी भाषा में उसने सिपाही को कोई आदेश दिया। सिपाही फ़ौरन वहाँ से रवाना हो गया। आप लोगों की लापरवाही की वजह से मुझे अपनी पत्नी के आखिरी दर्शन भी नसीब नहीं हुए। सुनील गमगीन स्वर में बोला, हमें अफसोस है, इंस्पेक्टर बोला। हमारी वजह से आपको जो परेशानी हुई उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। नेवर माइंड सुनील अपने स्थान से उठता हुआ बोला, मैं होटल मेट्रोपोल में ठहरा हुआ हूँ। अगर कोई नई बात हो तो मुझे ज़रूर और फ़ौरन सूचित कीजिएगा। ज़रूर करेंगे साहब। इंस्पेक्टर भी उठ खड़ा हुआ। चलिए, मेट्रोपोल तक मैं आपको जीप पर छोड़ आता हूँ। कोई ज़रूरत नहीं, सुनील बोला। दरअसल मैं इस समय अच्छे मूड में नहीं हूँ। मैं थोड़ी देर तन्हाई चाहता हूँ। जरा थोड़ी देर पैदल चलूँगा और फिर मेट्रोपोल के लिए टैक्सी ले लूँगा। जैसी आपकी इच्छा, इंस्पेक्टर सहानुभूतिपूर्ण स्वर में बोला। आइए, आपको बाहर छोड़ाऊं। सुनील इंस्पेक्टर के साथ हो लिया। सुनील ने होटल मेट्रोपोल के अपने कमरे में कदम रखा और दरवाज़ा भीतर से बंद कर लिया। वो एक कुर्सी पर ढेर हो गया और पिछली घटनाओं पर विचार करने लगा। गीता सेन की लाश का जो अंजाम हुआ था, उससे उसे और भी विश्वास हो गया था कि उसकी हत्या की गई थी और पीटर विंस्टन द्वारा सौंपी गई फ़िल्म की खातिर ही उसकी हत्या की गई थी। शत्रुओं ने बड़ी हिम्मत और चालाकी से गीता सेन की लाश और उसका सारा निजी सामान हथिया लिया था और अब तक फ़िल्म निश्चित ही उन लोगों के हाथ में पहुँच चुकी थी। अब वर्तमान स्थिति में काबुल में सुनील के लिए करने लायक कुछ नहीं रह गया था। सुबह उसने भारतीय दूतावास से राजनगर में कर्नल मुखर्जी को फ़ोन करके सारी स्थिति की सूचना दे देनी है और फिर छुट्टी। कर्नल मुखर्जी ने निश्चय ही उसे फ़ौरन वापस आने के लिए कह देना था।
सुनील कुर्सी से उठा। उसने सूटकेस में से अपना नाइट सूट निकाल लिया और फिर कोट उतारकर कुर्सी की पीठ पर डाल दिया। उसने टाई की गांठ ढीली की और उसी क्षण किसी ने बाहर से कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। सुनील ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। बाहर होटल का एक वेटर खड़ा था। आपका टेलीफोन है, वो आदरपूर्ण स्वर में बोला। मेरा टेलीफोन? सुनील आश्चर्यपूर्ण स्वर में बोला। नीचे रिसेप्शन पर। सुनील कमरे से बाहर निकल आया। उसने द्वार बंद करके बाहर से ताला लगाया और वेटर के साथ हो लिया। सीढ़ियों पर उसे ऊपर आता हुआ कुरैशी मिल गया। हेलो, कुरैशी बोला। हेलो, सुनील ठिठक कर बोला। आराम से तो हैं आप? जी हाँ, कृपा है। कौन सा कमरा मिला? तीन सौ पंद्रह नंबर। वेरी गुड। कोई मेरे लायक सेवा हो तो बताइएगा। ज़रूर साहब। कुरैशी आगे बढ़ गया। सुनील फिर सीढ़ियाँ उतरने लगा। रिसेप्शन काउंटर पर रिसीवर टेलीफोन के क्रेडल से नीचे पड़ा था। सुनील ने रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया और बोला, हेलो सुनील साहब बोल रहे हैं? दूसरी ओर से आवाज़ आई, यस, सुनील साहब, मैं शेरजादा बोल रहा हूँ। शेरजादा? सुनील ने उलझनपूर्ण स्वर में नाम दोहराया। जी हाँ, इंस्पेक्टर शेरजादा। अभी थोड़ी देर पहले पुलिस स्टेशन पर आपसे मुलाकात हुई थी। शायद मैं आपको अपना नाम बताना भूल गया था। अब तक सुनील दूसरी ओर से बोलने वाले को आवाज़ से भी पहचान चुका था। लाइन पर वही पुलिस इंस्पेक्टर था जिसने हॉस्पिटल में उसे गिरफ़्तार किया था। मैं आपको पहचान गया, सुनील बोला। फरमाइए, कैसे याद किया? क्या आप अभी पुलिस स्टेशन आ सकते हैं? क्या बात हो गई है? हमें दुर्घटना स्थल से आपकी पत्नी की एक दो चीज़ें और मिल गई हैं। शायद वे आपके किसी काम की हों। मैं आता हूँ, सुनील बोला और उसने संबंध विच्छेद कर दिया। वो वापस अपने कमरे में आया। उसने टाई की गांठ ठीक की, कोट पहना और फिर कमरे से बाहर निकल आया। होटल से बाहर आकर उसने एक टैक्सी की और सीधा पुलिस स्टेशन पहुँच गया। वो इंस्पेक्टर शेरजादा के कमरे में पहुँचा। आइए, इंस्पेक्टर बोला। सुनील एक कुर्सी पर ढेर हो गया और बोला, क्या मिला है? इंस्पेक्टर ने अपनी मेज का एक दराज खोला और उसमें से निकालकर दो वस्तुएँ सुनील के सामने मेज पर रख दीं। सुनील ने देखा एक सुनहरी खोल वाली लिपस्टिक थी और दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ एल्यूमिनियम का एक वैसा खोल था जिसके अंदर फ़िल्में रखी जाती हैं।
सुनील का दिल तेज़ी से धड़कने लगा, लेकिन उसने अपने चेहरे पर किसी तरह की उत्तेजना या उत्कंठा नहीं झलकने दी। एकाएक वो एकदम गंभीर हो उठा। उसने धीरे से हाथ बढ़ाकर लिपस्टिक उठा ली और भाव विह्वल नेत्रों से उसे देखने लगा। कुछ क्षण बाद उसने एल्यूमिनियम का खोल उठाया। खोल के वज़न से ही उसे महसूस हो गया कि भीतर फ़िल्म थी। उसने धीरे से खोल का ढक्कन खोला और भीतर झांका। भीतर फ़िल्म मौजूद थी। सुनील ने ढक्कन बंद कर दिया। ये दोनों चीज़ें केवल आधा घंटा पहले मेरे अधिकार में आई हैं, इंस्पेक्टर शेरजादा बोला। लगता है दुर्घटना के बाद ये दोनों चीज़ें गीता सेन के जिस्म से छिटक कर सड़क के किनारे के बरसाती पानी के एक छोटे से खड्डे में जा गिरी थीं और तफ्तीश के दौरान में हमारी निगाह इन पर नहीं पड़ी थी। बरसात बंद होने के बाद खड्डे में से पानी काफ़ी हद तक निकल गया था और बीट के सिपाही को ये दोनों चीज़ें वहाँ दिखाई दे गई थीं। उसने ये चीज़ें पुलिस स्टेशन जमा करवा दी थीं। हालाँकि मैं दावे से तो नहीं कह सकता, लेकिन हालात यही ज़ाहिर करते हैं कि ये दोनों चीज़ें गीता सेन की हैं। ये दोनों चीज़ें ज़रूर मेरी पत्नी की हैं, सुनील भाव विह्वल स्वर में बोला। मैं इस लिपस्टिक को पहचानता हूँ। ये बड़े असाधारण शेड की लिपस्टिक है। अधिकतर महिलाएँ ये शेड पसंद नहीं करती, लेकिन मेरी पत्नी को केवल यही शेड पसंद था। और फ़िल्म? फ़िल्म भी ज़रूर मेरी पत्नी की होगी। इंस्पेक्टर साहब, शायद उसमें गीता की तस्वीरें हों। क्या आप ये दोनों चीज़ें मेरे सुपुर्द कर सकते हैं? क्यों नहीं क्यों नहीं? ये आप ही की तो प्रॉपर्टी है साहब। इसीलिए तो मैंने आपको पुलिस स्टेशन बुलाया है। मैंने सोचा आप अपनी पत्नी की आखिरी निशानी देखकर खुश होंगे। बहुत बहुत मेहरबानी, इंस्पेक्टर साहब। सुनील कृतज्ञतापूर्ण स्वर में बोला। उसने दोनों चीज़ें अपने कोट की भीतरी जेब में डाल लीं। फिर वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। उसने इंस्पेक्टर से हाथ मिलाया और अपने चेहरे पर मनहूसियत दर्शाता हुआ वहाँ से विदा हो गया। पुलिस स्टेशन के बाहर से उसने फिर एक टैक्सी पकड़ी और अपने होटल में पहुँच गया। अपने कमरे में आकर उसने कमरे का द्वार भीतर से बंद कर लिया और द्वार के हैंडल के नीचे एक कुर्सी की पीठ अटका दी। उस हालत में द्वार का हैंडल बाहर से नहीं घुमाया जा सकता था। उसने कपड़े बदले और बिस्तर पर आ लेटा।
केवल संयोग से ही फ़िल्म उसके हाथ लग गई थी। शत्रुओं की होशियारी से चारों खाने चित्त हो जाने के बावजूद भी वो अपने अभियान में सफल हो गया था। उसे इस बारे में रंच मात्र भी संदेह नहीं था कि ये वही फ़िल्म थी जो पीटर विंस्टन ने गीता सेन को दी थी। वो एक विशेष प्रकार की फ़िल्म थी, जिसके बारे में कर्नल मुखर्जी उसे पहले ही काफ़ी डिटेल से समझा चुके थे। ये भी अच्छा हुआ था कि फ़िल्म का एल्यूमिनियम का खोल वाटरप्रूफ था और इसलिए बरसात का पानी खोल के भीतर नहीं घुस पाया था। उसने कमरे की बत्ती बुझा दी और फ़िल्म को तकिए के नीचे रख दिया। कुछ क्षण वो आँखें खोले लेटा रहा। फिर यकायक उसे एक ख्याल आया। वो बिस्तर पर उठकर बैठ गया। बिना बत्ती जलाए उसने बगल की मेज पर पड़े कैमरे की ओर अपना हाथ बढ़ा दिया। उसने अपने कैमरे के भीतर पड़ी फ़िल्म को बाहर निकाल दिया। उसने तकिए के नीचे से पीटर विंस्टन वाली फ़िल्म निकाल ली। उसने एल्यूमिनियम के खोल में से पीटर विंस्टन वाली फ़िल्म निकालकर अपने कैमरे में डाल ली और कैमरा बंद कर दिया। फिर उसने कैमरे से निकला साधारण अनएक्सपोज्ड फ़िल्म का स्पूल एल्यूमिनियम के खोल में रख दिया। उसका हाथ दोबारा तकिए की ओर बढ़ा ही था कि यकायक उसके कानों में हल्की सी खट की आवाज़ आई। आवाज़ इतनी मध्यम थी कि अगर उस समय वहाँ पूर्ण शांति न होती और सुनील तीव्र श्रवण शक्ति का स्वामी न होता तो वो आवाज़ उसे कभी सुनाई न देती। सुनील की दृष्टि अपने आप ही दरवाजे की ओर उठ गई। कोई बाहर से बड़ी सावधानी से हैंडल को घुमाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन हैंडल के नीचे कुर्सी की पीठ अटकी होने के कारण हैंडल अपनी जगह से जरा सा हिलकर रह गया था। संयोगवशी सुनील बत्ती बुझाने के बाद भी काफ़ी देर तक जागता रहा था। अगर वो सो चुका होता तो बाहर से हैंडल घुमाए जाने की खबर उसे हरगिज नहीं हो पाती। सुनील बिना हिले डुले चुपचाप पलंग पर बैठा रहा। उसके नेत्र द्वार पर टिके हुए थे। फिर बाहर से किसी ने हैंडल छोड़ दिया। हैंडल जो रंच मात्र अपनी जगह से हिला था, वापस अपनी पहली हालत में आ गया। सुनील अपनी जगह से उठा और दबे पाँव द्वार की ओर बढ़ा। अभी वो द्वार से दो कदम दूर ही था कि किसी ने बाहर से द्वार खटखटा दिया। सुनील अपनी जगह पर ठिठक कर खड़ा हो गया। कुछ क्षण वो अनिश्चय की मुद्रा में खड़ा रहा। फिर उसने पलंग पर से कैमरा उठाकर वापस मेज पर रख दिया और एल्यूमिनियम के खोल में रखी फ़िल्म को तकिए के नीचे रख दिया। उसने कमरे की बत्ती जला दी और द्वार के समीप पहुँचा।
धीरे से उसने हैंडल के नीचे से कुर्सी निकाली और उसे एक ओर रख दिया। फिर उसने द्वार खोल दिया। बाहर अब्दुल वहीद कुरैशी खड़ा था। कुरैशी के होठों पर मुस्कुराहट थी और वो अपने हाथ में एक बुझा हुआ सिगार थामे हुए था। गुस्ताखी माफ़ साहब, वो मीठे स्वर में बोला, सो गए थे क्या? नहीं, सुनील अनिश्चयपूर्ण स्वर में बोला, मेरी माचिस में एक ही तीली थी जिससे मैंने ये सिगार सुलगाया था। कुरैशी अपना सिगार वाला हाथ ऊँचा करता हुआ बोला, माचिस खाली हो गई और फिर सिगार बुझ गया। बरसात का मौसम है ना, सिगार सील गया था। मेरी कुछ ऐसी आदत हो गई है कि जब तक रात को सोने से पहले एक डेढ़ इंच सिगार न पी लूँ, मुझे नींद नहीं आती। नीचे माचिस मांगने जा रहा था, आपके कमरे के समीप से गुजरा तो ख्याल आया क्यों ना आपसे ही माचिस मांगूं। इससे मैं तीन मंजिल सीढ़ियाँ उतरने की जहमत से बच जाऊँगा। सुनील ने एक उड़ती सी दृष्टि सर से पाँव तक कुरैशी पर डाली। वो एक चाइना सिल्क के गाउन में लिपटा हुआ था। तुर्की टोपी की अनुपस्थिति की वजह से उसका गंजा सर कृत्रिम प्रकाश में अंडे की तरह चमक रहा था। उसके चेहरे पर आत्मविश्वास की छाप थी और उसके किसी भी एक्शन से ये ज़ाहिर नहीं होता था कि जो कुछ वो कह रहा है वो सच नहीं था। ओ श्योर, सुनील अपने होठों पर मुस्कुराहट लाता हुआ बोला, मैं अभी माचिस हाजिर करता हूँ। सुनील द्वार से वापस घूमा और मेज की ओर बढ़ा, जिस पर उसके कैमरे की बगल में लकी स्ट्राइक का पैकेट और माचिस पड़ी थी। उसने जानबूझकर कुरैशी को भीतर आने के लिए नहीं कहा था, लेकिन कुरैशी लापरवाही से चलता हुआ लगभग उसके साथ ही कमरे में प्रविष्ट हो गया। सुनील ने मेज से माचिस उठाकर उसके हाथ में दे दी। Thank you, Qureshi माचिस लेता हुआ बोला। आप सिगरेट पीजिए? नहीं, सुनील बोर सा होता हुआ बोला, मेरी इच्छा नहीं है। वैसे सुनील साहब, कुरैशी विनोदपूर्ण स्वर में बोला, मैंने आपका दरवाज़ा खटखटाने से पहले एक बहुत गलत हरकत की थी। अगर आपकी निगाह उस पर पड़ गई होती तो आप मुझे न जाने कैसा आदमी समझ बैठते। कैसी हरकत? यानी कि मेरी उस बेहुदा हरकत पर आपकी वाकई निगाह नहीं पड़ी? लेकिन कुरैशी साहब, सुनील तनिक झुंझलाए स्वर में बोला, जब तक आप मुझे बताएँगे नहीं, मुझे कैसे पता चलेगा कि आप किस गलत हरकत का ज़िक्र कर रहे हैं?
करेक्ट। कुरैशी उसकी झुंझलाहट की ओर तनिक भी ध्यान दिए बगैर बोला, मैं भी कैसा अहमक हूँ। दरअसल बात यह है साहब कि मेरे में एक बड़ी गंदी आदत है। दरवाज़ा खटखटाने से पहले मेरा हाथ आदतन दरवाजे के हैंडल की ओर बढ़ जाता है और हैंडल घुमा देता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये एक गलत हरकत है, लेकिन जनाब क्या बताऊँ, आदत से मजबूर हूँ। ये गलत हरकत पहले कर चुका होता हूँ तो मुझे ख्याल आता है कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। आपका दरवाज़ा खटखटाने से पहले भी मैंने यही किया था। अगर आप मुझे हैंडल घुमाते देख लेते तो शायद आप यही समझते कि कोई चोर भीतर घुसने की कोशिश कर रहा था। और वो यूँ ज़ोर से हंसा जैसे उसने भारी मज़ाक की बात कह दी हो। सुनील के मस्तिष्क में से कुरैशी के प्रति उत्पन्न शंका के बादल घटने लगे। उसके होठों पर मुस्कुराहट आ गई। कुरैशी ने अभी तक अपना सिगार सुलगाने का उपक्रम नहीं किया था। टाइम क्या हो गया? सुनील संकेतात्मक स्वर में बोला, एक बजने को है। कुरैशी घड़ी देखकर मशीनी स्वर में बोला। वो क्षण भर ठिठका और फिर यूँ बोला जैसे उसे कोई भूली बात याद आ गई हो। ओह, I am terribly sorry, मैं आपको खाम खा लेट करवाए जा रहा हूँ। कुरैशी ने माचिस जलाकर अपना सिगार सुलगाया, फिर माचिस को उसने फूंक मारकर बुझा दिया। बुझी हुई तीली को हाथ में थामे उसने दाएँ बाएँ दृष्टि दौड़ाई। एस्ट्रे मेज पर रखी थी। कुरैशी बुझी हुई तीली हाथ में थामे मेज की ओर बढ़ा। मेज के समीप पहुंचकर उसने बुझी हुई तीली एस्ट्रे में डाल दी और माचिस भी वहीं मेज पर रख दी। सिगार का लंबा कश लेता हुआ वो वापस घूमा। फिर यकायक पता नहीं कैसे उसका पांव मेज के समीप रखी कुर्सी की टांग से उलझा। कुर्सी एक ओर पलट गई। उसने एक शानदार कलाबाजी खाई। उसके मुँह से सिगार निकलकर फर्श पर आ गिरा। दोनों हाथ किसी अदृश्य सहारे के लिए हवा में फैल गए। गिरते गिरते उसका एक हाथ पलंग की साइड पर पड़ा। पलंग की साइड के स्थान पर केवल चादर ही उसके हाथ में आई और उसके साथ खिंचती चली गई। पलक झपकते ही सब कुछ हो गया। पलंग की चादर से उलझा कुरैशी औंधे मुँह ज़मीन पर पड़ा था। पलंग का तकिया एक ओर उछल गया था और उसके नीचे रखी एल्यूमिनियम के खोल में लिपटी फ़िल्म ज़मीन पर आ गिरी थी और लुढ़कते हुए कमरे के कोने तक पहुँच गई थी। सुनील कुरैशी की ओर लपका, लेकिन कुरैशी सुनील के सहारे के बिना ही उठ खड़ा हुआ। चोट तो नहीं आई साहब? सुनील बोला। नहीं। कुरैशी हांफता हुआ बोला I am sorry I am creating nuisance.
नेवर माइंड, सुनील बोला। कुरैशी ने अपना गाउन ठीक किया, अपने गंजे सिर पर हाथ फेरा। उसने कमरे में आसपास दृष्टि दौड़ाई। एक कोने में उपेक्षित सा उसका सिगार पड़ा था। वो अपनी गंजी खोपड़ी पर हाथ फेरता हुआ आगे बढ़ा। उसने ज़मीन पर से सिगार उठा लिया और साथ ही सिगार के समीप पड़ी फ़िल्म भी उठा ली। सिगार बुझा नहीं था। उसने सिगार को मुँह में दबाया और फ़िल्म को हाथ में उछालता हुआ बोला, होटल के बगल में ही एक फोटोग्राफर की दुकान है। मालिक मेरा दोस्त है। कहें तो आपकी फ़िल्म मैं धुलवा दूँ, बढ़िया काम हो जाएगा। जी नहीं, सुनील अपना हाथ उसकी ओर बढ़ाता हुआ बोला, मुझे कोई जल्दी नहीं है और फिर मैं खुद फोटोग्राफर हूँ। मैं अपना काम खुद ही करता हूँ। मैं इसका भी इंतज़ाम करवा सकता हूँ। आप चाहें तो उसके स्टूडियो में खुद फ़िल्म को धो लीजिएगा और प्रिंट निकाल लीजिएगा। साहब, मैंने अर्ज़ किया है, मुझे जल्दी नहीं है। कुरैशी ने गहरी सांस ली और फ़िल्म उसके हाथ में रख दी। सुनील ने फ़िल्म जेब में डाल ली। मैंने आपको बहुत डिस्टर्ब किया साहब, कुरैशी खेदपूर्ण स्वर में बोला। कोई बात नहीं, लाइए पलंग की चादर तो बिछा दूँ। जाने दीजिए, मैं बिछा लूँगा। मैं एक बार फिर माफ़ी चाहता हूँ। ओह, फॉरगेट it. Qureshi cigar के कश लगाता हुआ द्वार की ओर बढ़ गया। सुनील भी द्वार बंद करने के इरादे से उसके साथ आगे बढ़ा। द्वार के समीप पहुंचकर कुरैशी उसकी ओर घूमा और बोला, आइए, मेरे कमरे में तशरीफ़ लाइए, एक एक कप कॉफ़ी हो जाए, मैं थर्मस में रखता हूँ। मेहरबानी जनाब, मैं इतनी कॉफ़ी पीने का आदी नहीं। All right, thanks again, don't mention, Shaba खैर। सुनील ने गलियारे में कदम रखा और सिगार के लंबे कश लगाता हुआ गलियारे में आगे बढ़ गया। सुनील चेहरे पर उलझन के भाव लिए द्वार के समीप ही खड़ा रहा। अब्दुल वहीद कुरैशी उसकी समझ से बाहर था। पहले वो उसे एक निर्दोष व्यक्ति लग रहा था, लेकिन अब फिर उसे उस पर संदेह होने लगा था। उसने फ़िल्म को खुद धुलवा देने के बारे में ज़रूरत से ज़्यादा अनुरोध किया था और सुनील को ऐसा लग रहा था जैसे कुरैशी कॉफ़ी के बहाने उसे कमरे से निकालना चाहता था, ताकि वो बाद में अपने किसी साथी द्वारा उसकी तलाशी करवा सकता। इसके विपरीत सुनील के संदेह को निराधार सिद्ध करने वाली सबसे बड़ी बात यह थी कि होटल मेट्रोपोल में कुरैशी पहले से ही ठहरा हुआ था और उसको इस बात की जानकारी होने की संभावना कतई नहीं थी कि सुनील काबुल में आकर मेट्रोपोल में ठहरेगा। इस बार ये कर्नल मुखर्जी के नौकर धर्म सिंह पर भी संदेह नहीं कर सकता था, क्योंकि कर्नल मुखर्जी की कार का पृष्ठभाग साउंड प्रूफ था।
ड्राइविंग सीट पर बैठे धर्म सिंह का उनका वार्तालाप सुन पाना संभव नहीं था, या शायद कार का पृष्ठभाग उतना साउंड प्रूफ नहीं था जितना कर्नल मुखर्जी उसे समझते थे। संदेह और विश्वास के तानों बानों में उलझे सुनील ने अपने कमरे का द्वार फिर भीतर से बंद कर लिया। अगले दिन सूर्योदय से पहले ही सुनील सोकर उठ गया। पंद्रह मिनट में वो नित्य कर्म से निवृत्त हो गया। उसने तकिए के नीचे रखी फ़िल्म को यथास्थान रहने दिया, लेकिन मेज पर से कैमरा उठाकर अपने कंधे पर लटका लिया। कमरे के कोने में एक स्टूल पड़ा था जिस पर एक कांच की सुराही रखी थी। उसने सुराही का पानी सिंक में पलट दिया और स्टूल और सुराही को उठा लिया। वो द्वार के समीप पहुँचा। उसने स्टूल को दरवाजे के एक पल्ले से एकदम सटा कर रख दिया और स्टूल के ऊपर सुराही रख दी। वो कमरे से बाहर निकल आया। कॉरिडोर सुनसान पड़ा था। उसने कमरे का दूसरा दरवाज़ा तीन चौथाई बंद किया और फिर बाकी बच गए स्थान में हाथ डालकर स्टूल को दोनों दरवाजों से पीछे सरका दिया। फिर उसने सुराही को स्टूल के एकदम किनारे पर इस प्रकार रख दिया कि उसके तले का केवल दो तिहाई भाग ही स्टूल पर रखा था। उसने दरवाज़ा बाहर से बंद करके उसमें ताला लगा दिया। बंद दरवाजे के पीछे रखे स्टूल की स्थिति ऐसी थी कि बाहर से दरवाज़ा खोले जाने पर स्टूल को धक्का ज़रूर लगता और स्टूल को मामूली सा धक्का लगने पर स्टूल पर रखी शीशे की सुराही नीचे ज़रूर गिरती। सुनील संतुष्टिपूर्ण ढंग से सिर हिलाता हुआ आगे बढ़ा और सीढ़ियाँ उतरने लगा। नीचे आकर वो होटल के मुख्य द्वार के समीप बने टेलीफोन बूथ की ओर बढ़ा। उसने रिसीवर उठाया और एक नंबर डायल कर दिया। वो नंबर काबुल स्थित भारतीय दूतावास के फ़र्स्ट सेक्रेटरी कुलकर्णी का था। कभी सहायता की आवश्यकता पड़ने पर कर्नल मुखर्जी ने उसे उसी नंबर पर कुलकर्णी से बात करने के लिए कहा था। कुछ क्षण दूसरी ओर घंटी बजती रही, फिर किसी का उनींदा सा स्वर सुनाई दिया। हेलो? सुनील ने जल्दी से कॉइन बॉक्स में सिक्के डाले और सावधान स्वर में बोला, हेलो हेलो, मुझे मिस्टर कुलकर्णी से बात करनी है। कुलकर्णी बोल रहा हूँ। सुनील एक क्षण चुप रहा और फिर धीमे किंतु स्पष्ट स्वर से बोला, मेरा नाम सुनील है। मैं एक भारतीय समाचार पत्र ब्लास्ट का प्रतिनिधि हूँ। मैं परसों रात काबुल एयरपोर्ट पर हुए एक्सीडेंट के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ।
तुम्हारा पूरा नाम? Sunil Kumar Chakraborty. Can you identify yourself पड़ोसी की छत पर उड़ते हुए बाज ने जो शिकार किया था, उसकी खबर पड़ोसी को भी है और बाज के मालिक को भी, लेकिन शिकार बाज के मालिक के अधिकार में है। सुनील पूर्ववत धीमे किंतु स्पष्ट स्वर में बोला, कुछ क्षण शांति रही। थोड़ी देर बाद दूसरी ओर से जो स्वर सुनाई दिया वो मित्रतापूर्ण था। Okay mister Sunil I know you what do you want मुझे आपकी सहायता की ज़रूरत है। कैसी सहायता? मेरे अधिकार में एक ऐसी चीज़ है जिसे खुद भारत ले जाने में मैं थोड़ा खतरा महसूस कर रहा हूँ। मुझे लग रहा है कि कुछ अवांछनीय व्यक्ति मेरे पीछे लगे हुए हैं। मैं वो चीज़ आपको सौंपना चाहता हूँ ताकि आप उसे डिप्लोमेटिक बैग में भारत भिजवा सकें। वो चीज़ इस वक्त तुम्हारे पास है? जी हाँ। तुम कहाँ से बोल रहे हो? मैं होटल मेट्रोपोल से बोल रहा हूँ। मैं होटल के 315 नंबर कमरे में हूँ। मैं अभी तुम्हारे पास अपना एक आदमी भेजता हूँ। तुम वो चीज़ उसे सौंप देना। सॉरी, सुनील दृढ़ स्वर में बोला। क्या मतलब? आपको खुद आना होगा। मैं किसी दूसरे आदमी का भरोसा नहीं कर सकता। लेकिन मेरा आप आना संभव नहीं है। मैं बिस्तर पर पड़ा हूँ। कल रात मेरे पांव में मोच आ गई थी। तो फिर मुझे वहाँ बुला लीजिए। ऑल राइट, आ जाओ। मैं खुद नहीं आ सकता। मैं काबुल में नया हूँ। मुझे पता नहीं भारतीय दूतावास काबुल में कहाँ है। मैं किसी अनजाने टैक्सी वाले पर निर्भर नहीं करना चाहता। सच पूछिए तो मुझे तो ऐसा वहम हो गया है कि होटल से बाहर कदम रखते ही कोई ना कोई मुझ पर झपट पड़ेगा। ऑल राइट ऑल राइट, मैं दूतावास की गाड़ी भेजता हूँ। गाड़ी का नंबर बता दीजिए। C D two one two और ड्राइवर का नाम जय भगवान है। वो मेरा निजी आदमी है। ओके, मैं अपने कमरे में उसका इंतज़ार करूँगा। सुनील ने रिसीवर को हुक पर टांग दिया। वो बूथ से बाहर निकल आया। रिसेप्शन काउंटर के पीछे पिछली रात वाला ही क्लर्क बैठा था और अखबार पढ़ रहा था। उसने एक उदासीन सी दृष्टि सुनील पर डाली और दोबारा अखबार पढ़ने में तल्लीन हो गया। सुनील सीढ़ियों की ओर बढ़ा। सीढ़ियों के पास पहुंचकर वो ठिठक गया। वो एक क्षण हिचकिचाया और फिर वापस लौट पड़ा। वो रिसेप्शन काउंटर पर पहुँचा। उसकी आहट सुनकर क्लर्क ने अखबार से सिर उठाया और फिर प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी ओर देखा।
हेलो। सुनील अपने होठों पर एक आत्मीयतापूर्ण मुस्कुराहट लाता हुआ अंग्रेज़ी में बोला, good morning. Good morning, sir. Clerk ने उत्तर दिया, ये अब्दुल वहीद कुरैशी साहब कौन से कमरे में हैं? क्लर्क ने अपने पीछे टंगे कीबोर्ड पर दृष्टि दौड़ाई और फिर यंत्र चलित स्वर में बोला 322 में। 322 सुनील होठों में बुदबुदाया और फिर दोबारा क्लर्क की ओर आकर्षित होता हुआ बोला, यार सुनो, क्या नाम है तुम्हारा? अब्दुल सलाम, क्लर्क बोला, अब्दुल सलाम। सुनील फिर अपने स्वर को यूँ आत्मीयता से लादता हुआ बोला, जैसे वो उसे वर्षों से जानता हो। यार पता नहीं क्या बात है, ये कुरैशी साहब मुझसे बड़ी यारी गांठने की कोशिश कर रहे हैं। तुम इनके बारे में कुछ बता सकते हो मुझे? आप क्या पूछना चाहते हैं? क्लर्क बोला। उसके स्वर से ऐसा नहीं लग रहा था जैसे वो ऐसी किसी पूछताछ को प्रोत्साहन दे रहा हो। जैसे वे कौन हैं, क्या करते हैं, इस होटल में कब से रह रहे हैं, वगैरह। आप ये सवाल उन्हीं से क्यों नहीं पूछते? यार, मैं तुमसे पूछ रहा हूँ। देखिए साहब, क्लर्क निर्णयात्मक स्वर में बोला, ये इस होटल का नियम है कि जब तक कोई विशेष कारण न हो, तब तक हम अपने होटल में ठहरे एक मेहमान से संबंधित साधारण से साधारण बात भी दूसरे मेहमान को नहीं बताते। लेकिन जब कोई विशेष कारण हो, तब तो बताते हो। जी हाँ, तब तो बताते हैं। सुनील ने अपनी जेब में हाथ डालकर कुछ नोट निकाले और उन्हें काउंटर पर क्लर्क की ओर सरकाता हुआ बोला, विशेष कारण ये है। क्लर्क ने एक गहरी सांस ली और फिर नकारात्मक ढंग से सिर हिलाता हुआ उदासीन स्वर में बोला, नहीं साहब, ये कोई कारण नहीं है, ये तो रिश्वत है। ज़ाहिर है, सुनील बोला, उसका उत्साह ठंडा हो चुका था। साहब, क्लर्क स्थिर स्वर में बोला, जो जानकारी मैं आपको अपनी मर्ज़ी से नहीं दूँगा, वो मैं दौलत के लालच में आकर भी नहीं दूँगा। ज़िंदगी में बहुत से काम हैं जो मैं उसूल के तौर पर नहीं करता, जैसे अब रिश्वत लेना, सुनील जल कर बोला। जैसे रिश्वत लेना, क्लर्क बोला। एक गहरी शर्मिंदगी के एहसास के साथ सुनील ने नोट वापस अपनी जेब में ठूंस लिए। मैं तुम्हारे उसूल की कद्र करता हूँ, सुनील बोला। Thank you. और साथ ही उम्मीद करता हूँ कि तुम कुरैशी साहब को यह नहीं बताओगे कि मैंने तुम्हें रिश्वत देकर उनके बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश की थी। उत्तर में क्लर्क एक बार सुनील को देखकर मुस्कुराया और दोबारा अखबार देखने में तल्लीन हो गया। सुनील वहाँ से हट गया और सीढ़ियाँ चढ़कर वापस अपने कमरे के सामने पहुँच गया।
तीसरी मंजिल का गलियारा अभी भी खाली था। उसने अपने कमरे के द्वार का ताला खोला और बड़ी सावधानी से द्वार के पल्ले को भीतर की ओर धकेला। उसकी पूरी सावधानी के बावजूद भी पल्ला भीतर लगे स्टूल से धीरे से जा टकराया और पल्ले की उतनी सी ठोकर से ही स्टूल पर रखी सुराही ज़मीन पर आ गिरी और एक छनाक की आवाज़ से टूट गई। सुनील ने संतुष्टिपूर्ण ढंग से सिर हिलाते हुए द्वार को पूरा धकेल दिया। उसे विश्वास था कि उसकी अनुपस्थिति में किसी ने उसके कमरे में घुसने का उपक्रम नहीं किया था। उसने कमरे में घुसकर दरवाज़ा भीतर से बंद कर लिया। उसने स्टूल को एक ओर सरका दिया और टूटी सुराही के टुकड़ों को बटोर कर स्टूल के ऊपर रख दिया। वो एक कुर्सी पर जा बैठा। कैमरा उसने अपनी गोद में रख लिया। उसने एक सिगरेट सुलगा लिया और सिगरेट के छोटे छोटे कश लगाता हुआ प्रतीक्षा करने लगा। रह रहकर उसकी दृष्टि खलाई पर बंधी घड़ी की ओर उठ जाती थी। एक के बाद उसने दूसरा सिगरेट सुलगा लिया। ठीक पंद्रह मिनट बाद किसी ने बाहर से उसका द्वार खटखटाया। सुनील ने हाथ का सिगरेट फेंक दिया। वो अपने स्थान से उठा और दरवाजे के समीप पहुँच गया। कौन है? वो ज़ोर से बोला। मैं भारतीय दूतावास से आया हूँ साहब। बाहर से कोई साफ़ साफ़ हिंदुस्तानी में बोला, मुझे फ़र्स्ट सेक्रेटरी कुलकर्णी साहब ने भेजा है। नाम बोलो, जय भगवान, उत्तर मिला। सुनील ने तकिए के नीचे रखी फ़िल्म को निकालकर अपने कोट की भीतरी जेब में रख लिया। उसने कैमरा फिर कंधे पर लटकाया और दरवाज़ा खोलकर कमरे से बाहर निकल आया। बाहर एक वर्दीधारी शोफर खड़ा था। सुनील को देखकर उसने अपनी पीक कैप छूकर सुनील को सलाम किया। सुनील ने सिर हिलाकर सलाम का उत्तर दिया। उसने अपने कमरे के द्वार को ताला लगाया और शोफर के साथ हो लिया। वो शोफर के साथ सीढ़ियाँ उतरता हुआ नीचे आ गया। रिसेप्शन और होटल के बाहर की सड़क दोनों सुनसान पड़े थे। बाहर दूतावास की सीडी 212 नंबर की विशाल स्टेशन वैगन गाड़ी खड़ी थी। शोफर ने आगे बढ़कर स्टेशन वैगन का दरवाज़ा खोला। सुनील भीतर बैठ गया। शोफर ने द्वार बंद कर दिया और गाड़ी के सामने से घूमकर ड्राइविंग सीट की ओर पहुँच गया। वो स्टीयरिंग के पीछे जा बैठा। सुनील ने अपनी जेब से लकी स्ट्राइक का पैकेट निकाला और एक सिगरेट सुलगा लिया। शोफर ने एक उड़ती सी दृष्टि अपनी बगल में बैठे सुनील पर डाली और गाड़ी स्टार्ट कर दी। स्टेशन वैगन सड़क पर दौड़ने लगी। सुनील सिगरेट के कश लगाता रहा। शोफर चुपचाप गाड़ी चला रहा था। स्टेशन वैगन काबुल की विभिन्न सड़कों पर दौड़ती हुई आगे बढ़ रही थी। एकाएक सुनील की दृष्टि शोफर की बाईं बाह पर पड़ी और उसके नेत्र फैल गए।
शोफर का बायां हाथ स्टीयरिंग व्हील पर टिका हुआ था। उसकी यूनिफॉर्म की पूरी बाह की शर्ट का बटन कलाई के पास बंद था और कफ से आगे बनी लगभग चार इंच की झिरी में से उसकी मज़बूत कलाई झलक रही थी। कलाई पर नीले रंग के गोदने से उर्दू में अल्लाह गुदा हुआ था। सुनील ने फ़ौरन उस ओर से दृष्टि फिरा ली। केवल एक क्षण के लिए उसके चेहरे पर आश्चर्य के भाव प्रकट हुए और फिर उसका चेहरा एकदम भावहीन हो उठा। वो पूर्ववत लापरवाही से सिगरेट के कश लगाता रहा। ज़रूर कहीं कोई गड़बड़ हो गई थी। उसकी बगल में मौजूद शोफर का नाम जय भगवान नहीं हो सकता था। उसकी बाईं कलाई पर गुदा अल्लाह का नाम ज़ाहिर कर रहा था कि वो हिंदू नहीं था। निश्चित ही वो वो आदमी नहीं था जो फ़र्स्ट सेक्रेटरी कुलकर्णी ने उसके पास भेजा था। शायद किसी प्रकार शत्रुओं द्वारा उसका और कुलकर्णी का टेलीफोन पर हुआ वार्तालाप सुन लिया गया था और फिर या तो शत्रुओं ने जय भगवान को रास्ते में अपने अधिकार में करके उससे दूतावास की गाड़ी हथिया ली थी और या फिर जिस गाड़ी पर वो उस समय सवार था, वो गाड़ी ही दूसरी थी और उस पर केवल सी डी दो सौ बारह की प्लेट लगा दी गई थी। और निश्चित ही सुनील उस समय भारतीय दूतावास में नहीं ले जाया जा रहा था। उसका मस्तिष्क तेज़ी से काम करने लगा। उसने सिगरेट का आखिरी कश लगाया और बचे हुए टुकड़े को गाड़ी से बाहर उछाल दिया। उसकी दृष्टि गाड़ी के डैशबोर्ड में बने एक खाने में पड़ी। वहाँ एक बड़ा सा पेचकस पड़ा था। उसने एक गुप्त दृष्टि शोफर की ओर डाली। शोफर का सारा ध्यान गाड़ी चलाने की ओर था। सुनील ने मन ही मन एक फैसला किया। एकाएक उसका बायां हाथ बिजली की फुर्ती से आगे बढ़ा। उसने इग्निशन में लटकी चाबी को घुमाकर इग्निशन ऑफ़ कर दिया और चाबी बाहर निकाल ली। इंजन फ़ौरन बंद हो गया। उसके बाएँ हाथ के एक्शन के साथ ही उसके दाएँ हाथ का घूंसा वज्र की तरह शोफर के पेट से टकराया। शोफर पीड़ा से बिलबिला गया और स्टीयरिंग पर दोहरा हो गया। तेज़ी से आगे बढ़ती हुई स्टेशन वैगन सड़क से नीचे उतर गई। सुनील ने जल्दी से ब्रेक पर पाँव रखा और स्टीयरिंग को तेज़ी से दाईं ओर घुमा दिया। इंजन बंद हो जाने की वजह से गाड़ी की रफ्तार वैसे भी कम होती जा रही थी। सुनील के अप्रत्याशित आक्रमण से तब तक शोफर काफ़ी संभल चुका था। उसने बिना सुनील की ओर देखे अपनी दाईं कोहनी से सुनील पर प्रहार किया। शोफर की कोहनी भारी हथौड़े की तरह सुनील की छाती से टकराई। सुनील का शरीर पीछे को गिरा और गाड़ी के दरवाजे से जा टकराया।
शोफर ने बाएँ हाथ से स्टीयरिंग को थामे रखा और उसका दायां हाथ तेज़ी से अपनी यूनिफॉर्म की पतलून में सरक गया। सुनील ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और झपट कर पेचकस उठा लिया। उसने बिना परिणाम की परवाह किए अपनी मुट्ठी में मजबूती से जकड़े पेचकस से शोफर पर आक्रमण कर दिया। पेचकस शोफर के दाएँ जबड़े के नीचे गले में घुस गया। उसका दायां हाथ, जो अभी तक आधा ही पतलून से बाहर निकल पाया था, वहीं का वहीं रह गया। उसके मुँह से एक हृदय विदारक चीख निकली और फिर उसका बायां हाथ भी स्टीयरिंग से हट गया। सुनील को शोफर के दाएँ हाथ में पतलून से आधी बाहर झांकती हुई रिवॉल्वर की झलक मिल गई थी। उसने पेचकस की मूठ से हाथ हटा लिया और बिजली की फुर्ती से शोफर के हाथ से रिवॉल्वर झपट ली। पेचकस शोफर के गले में ही अटका रह गया, जिसे वो अपने दोनों हाथों से बाहर खींचने का प्रयत्न कर रहा था। तब तक स्टेशन वैगन सड़क से नीचे ढलान पर उतरकर रुक चुकी थी। सुनील ने ब्रेक के पैडल से अपना पाँव हटा लिया। उसी क्षण एक फायर की आवाज़ हुई। साथ ही शीशा चटकने की आवाज़ सुनाई दी। स्टेशन वैगन के पृष्ठ भाग के शीशे के परखच्चे उड़ गए थे और गोली शीशे को भेदती हुई पिछली सीट में कहीं घुस गई थी। सुनील ने घबरा कर पीछे देखा। पीछे केवल एक जीप थी जो तेज़ी से उसी की ओर आ रही थी। जीप में तीन चार आदमी बैठे थे और उन्हीं में से कोई गोली चला रहा था। इग्निशन की चाबी अभी तक सुनील के बाएँ हाथ में थी। उसने तेज़ी से चाबी को इग्निशन में डालकर ऑन किया। उसने स्टेशन वैगन का शोफर की ओर वाला दरवाज़ा खोला और शोफर को स्टेशन वैगन से बाहर धकेल दिया। पलक झपकते ही वो स्टीयरिंग के पीछे पहुँच गया। उसने रिवॉल्वर को दाएँ हाथ में थामे थामे ही स्टीयरिंग संभाला। गाड़ी को गियर में डाला, एक्सेलरेटर दबाया और गाड़ी को घुमाकर दोबारा सड़क पर चढ़ा लाया। जीप से फिर फायर हुआ। गोली स्टेशन वैगन की बाईं खिड़की के समीप से गुजर गई। सुनील ने भी जवाब में खिड़की से हाथ निकालकर पीछे आती जीप की दिशा में फायर किया। सुनील जानता था कि जिस हालत में वो फायर कर रहा था, उसमें उस द्वारा चलाई गई गोली का निशाने पर लग पाना संभव नहीं था। वो तो जीप वालों को केवल ये जताना चाहता था कि वो भी सशस्त्र था, ताकि जीप वाले उसके एकदम समीप आने से झिझकते। उसने एक्सेलरेटर के पैडल पर अपने पाँव का दबाव बढ़ा दिया। गाड़ी तोप से छूटे गोले की तरह सड़क पर भाग निकली। जीप की रफ्तार बढ़ गई। जीप वाले सुनील की ओर से फायर होने की आशंका से भयभीत नहीं हुए मालूम होते थे।
जीप धीरे धीरे समीप आती जा रही थी और रह रहकर जीप से फायर किए जा रहे थे। सुनील जानबूझकर स्टेशन वैगन को तनिक झोल देकर चला रहा था, इसलिए वो गोलियों की मार से बचा हुआ था। लेकिन वो जानता था कि झोल देकर गाड़ी को रफ्तार से चलाने में गाड़ी के अधिकार से बाहर हो जाने का खतरा था और ज्यों ज्यों जीप समीप होती जा रही थी, उसके जीप वालों की गोलियों के शिकार होने की संभावनाएँ बढ़ती जा रही थीं। एकाएक सुनील ने गाड़ी को गियर से निकाला और अपनी पूरी शक्ति से ब्रेक दबा दिए। पहियों की चरमराहट की आवाज़ से वातावरण गूंज गया। जीप वालों के लिए सुनील का ये एक्शन बहुत अप्रत्याशित था, इसलिए पूरी रफ्तार से भागती हुई जीप एकाएक स्टेशन वैगन के बहुत समीप आ गई। सुनील ने ताक कर लगातार दो फायर किए। उसके कानों में किसी की चीख की आवाज़ पड़ी और उसने किसी को चलती जीप से बाहर गिरते देखा। साथ ही जीप से लगातार कई फायर हुए। तब तक सुनील ने फिर स्टेशन वैगन को पूरी रफ्तार से भगाना आरंभ कर दिया था। सुनील सीधी सुनसान सड़क पर स्टेशन वैगन भगाए जा रहा था। उसे नहीं मालूम था कि वो सड़क कहाँ जाती थी और न ही उसे अपने पीछे लगी जीप से पीछा छुड़ाने का कोई तरीका सूझ रहा था। उसी क्षण उसे दूर सड़क की बाईं ओर एक अन्य सड़क दिखाई दी। पलक झपकते ही स्टेशन वैगन उस तिराहे के समीप पहुँच गई। सुनील ने एक बार फिर ज़ोर से ब्रेक लगाई और गाड़ी को तिराहे से इतनी तेज़ी से बाईं सड़क पर मोड़ा कि स्टेशन वैगन उलटते उलटते बची। शीघ्र ही स्टेशन वैगन सुनील के कंट्रोल में आ गई और उसने उसे उस नई सड़क पर ड्राइव करना आरंभ कर दिया। जीप सर्र से पहली वाली सड़क पर ही तेज़ी से आगे निकल गई। सुनील ने स्टेशन वैगन पूरी रफ्तार से भगानी आरंभ कर दी। जीप के वापस घूमकर उस सड़क पर उसके पीछे आने से पहले ही वो कहीं गायब हो जाना चाहता था। रह रहकर उसकी निगाह स्टेशन वैगन के रियर व्यू मिरर से जा टकराती थी, जिसमें से पीछे की ओर भागती हुई खाली सड़क साफ़ दिखाई दे रही थी। वो पूरी रफ्तार से उस सड़क पर गाड़ी दौड़ाता रहा। अपने पीछे उसे जीप के दोबारा दर्शन नहीं हुए। सुनील की स्टेशन वैगन फिर एक तिराहे के समीप पहुँच रही थी। बाईं ओर से एक सड़क तीस अंश के कोण पर आकर उस सड़क से मिल रही थी, जिस पर कि उस समय सुनील की स्टेशन वैगन दौड़ रही थी। तिराहे के और समीप पहुँचने पर सुनील ने स्टेशन वैगन की रफ्तार थोड़ी कम कर दी। वो तिराहे से अभी पचास गज दूर ही था कि एकाएक उसे दाईं सड़क पर तिराहे की ओर ही बढ़ती हुई वही जीप दिखाई दी, जो थोड़ी देर पहले उसका पीछा कर रही थी। सुनील बौखला गया। जीप उससे ज़्यादा तेज रफ्तार से तिराहे की ओर बढ़ रही थी और सुनील को जीप के तिराहे पर पहुँचने से पहले तिराहा क्रॉस कर जाना संभव नहीं दिखाई दे रहा था।
जीप से बचने का दूसरा तरीका यही था कि वो तिराहे पर पहुँचने से पहले ही गाड़ी को यू टर्न देता और उसी सड़क पर वापस भाग निकलता। अपने इरादे पर उसने फ़ौरन अमल करना आरंभ कर दिया। उसने पूरी शक्ति से स्टेशन वैगन को ब्रेक लगाई। तब तक जीप वालों की निगाह भी सुनील पर पड़ चुकी थी और सुनील का इरादा भी उनकी निगाहों से छुपा नहीं रहा था। सुनील ने जीप को तिराहे पर पहुँचने से पहले ही दोनों सड़कों के बीच में मौजूद कच्चे मैदान में उतरते देखा। जीप बड़ी खतरनाक हालत से कूदती फांदती मैदान पार करने लगी। जिस समय सुनील स्टेशन वैगन को वापस घुमा रहा था, उस समय जीप उनसे केवल सौ गज दूर रह गई थी। स्टेशन वैगन को घुमाकर सुनील ने एक्सेलरेटर पर पाँव रखा ही था कि जीप की ओर से जैसे फायरों की बाढ़ आ गई। कई गोलियाँ स्टेशन वैगन की बॉडी से टकराईं। कुछ गोलियाँ स्टेशन वैगन की बाईं ओर के पहियों में धंस गईं और बाईं ओर के दोनों पहिए बैठ गए। स्टेशन वैगन का बैलेंस बिगड़ गया। वो सड़क पर शराबी की तरह झूमने लगी। सुनील का पांव स्वयंमेव ही एक्सेलरेटर के पैडल से हटकर ब्रेक के पैडल पर पहुँच गया। उसकी उंगलियाँ स्टीयरिंग व्हील पर कस गईं। उसके दांत भिंच गए। उसकी सारी मानसिक और शारीरिक शक्तियाँ स्टेशन वैगन को सड़क के आसपास उगे पेड़ों, टेलीफोन और बिजली के खंभों से टकराने से बचाने में लग गईं। बड़ी कठिनाई से उसने कार को सड़क के किनारे रोका, लेकिन तब तक जीप एकदम उसके सिर पर पहुँच चुकी थी। सुनील एकदम घूमा। उसका रिवॉल्वर वाला हाथ जीप की ओर बढ़ा, लेकिन उसे फायर करने का मौका नहीं मिला। जीप सीधे बाईं ओर के पिचके पहिए की वजह से एक ओर झुकी हुई स्टेशन वैगन से आ टकराई। सुनील का शरीर पीछे को उलट गया। रिवॉल्वर उसके हाथ से निकलकर गाड़ी के सामने शीशे से जा टकराई और शीशा तोड़ती हुई बाहर निकल गई। खुद उसका सिर डैशबोर्ड से जा टकराया। उसके सारे शरीर में दर्द की लहर दौड़ गई। उसकी आँखों के सामने लाल पीले सितारे नाच उठे, लेकिन उसकी चेतना लुप्त नहीं हुई। जीप में से तीन आदमी बाहर कूदे। वे झपट कर स्टेशन वैगन की साइड में पहुँच गए। एक मोटे ताजे आदमी ने स्टेशन वैगन का दरवाज़ा खोला। उसने हाथ बढ़ाकर सुनील को अपनी गिरफ्त में दबोचा और उसे बड़ी बेरहमी से स्टेशन वैगन से बाहर खींच लिया। उसने सुनील को गिरेबान से दबोचा और उसे भड़ाक से स्टेशन वैगन की साइड से दे मारा। सुनील के मुँह से एक कराह निकल गई। बड़ी कठिनाई से वो स्वयं को अपने पैरों पर खड़ा रख पाया। एक अन्य व्यक्ति ने एक लंबे नाल वाली रिवॉल्वर उसकी छाती से टिका दी।
मोटे ताजे आदमी के हाथ बड़ी दक्षता से उसके शरीर पर फिरने लगे। अगले ही क्षण सुनील की जेब से निकला एल्यूमिनियम का खोल उसके हाथ में था। उसने खोल का ढक्कन उतारा और उसे अपनी बाईं हथेली पर उलट दिया। फ़िल्म उसकी हथेली पर आ गिरी। उसके होठों पर एक मुस्कुराहट आई। उसने विजयपूर्ण नेत्रों से सुनील की ओर देखा और फिर फ़िल्म को दोबारा एल्यूमिनियम के खोल में डालकर उसका ढक्कन बंद किया और उसे अपने कोट की जेब में रख लिया। सुनील के चेहरे से गहन पराजय के भाव परिलक्षित हो रहे थे, लेकिन वो मन ही मन खुश हो रहा था। उसका कैमरा उपेक्षित सा स्टेशन वैगन की अगली सीट के नीचे ब्रेक और एक्सेलरेटर के पैडलों के समीप पड़ा था। किसी का ध्यान उसकी ओर नहीं था। पिछली रात को उसने जब पीटर विंस्टन की फ़िल्म को अपने कैमरे की फ़िल्म से बदला था, उस समय वो ऐसी किसी घटना या ऐसे किसी परिणाम की अपेक्षा नहीं कर रहा था। वो हार कर भी जीत रहा था। एक आदमी ने सड़क पर गिरी रिवॉल्वर उठा ली, जो कुछ क्षण पहले सुनील के अधिकार से निकल गई थी। फिर मोटे ताजे आदमी के दाएँ हाथ का घूंसा स्टीम रोलर की तरह सुनील की पसलियों से टकराया। सुनील पीड़ा से बिलबिला उठा। उसके नेत्रों से आँसू निकल आए। उसका शरीर दोहरा हो गया और उसने अपने दोनों हाथों से अपना पेट थाम लिया। फिर एक भारी बूट की ठोकर उसके शरीर पर पड़ी और वो सड़क पर लुढ़क गया। जीप से उतरे तीनों आदमी तेज़ी से वापस जीप की ओर बढ़ गए। सुनील पीड़ा से बिलबिलाता हुआ फर्श पर पड़ा, आंसुओं से धुंधलाई आँखों से उन्हें देखता रहा। जीप का इंजन घर घर आया, जीप बैक हुई और फिर स्टेशन वैगन से अलग हटकर सड़क पर सीधी खड़ी हो गई। उसी क्षण काले रंग की एक कार सड़क पर प्रकट हुई। किसी ने कार से बाहर हाथ निकालकर जीप के ड्राइवर को संकेत किया। जीप के ड्राइवर ने इंजन बंद कर दिया। काली कार जीप के समीप आकर रुक गई। मोटा ताज़ा आदमी जीप से उतरकर काली कार की ओर बढ़ा। काली कार में से एक आदमी बाहर निकला। सुनील उसे फ़ौरन पहचान गया, लेकिन उसे वहाँ देखकर सुनील को कोई विशेष हैरानी नहीं हुई। वो अब्दुल वहीद कुरैशी था। सुनील ने अपने नेत्र बंद कर लिए और शरीर को ढीला छोड़ दिया। उसे देखकर ऐसा लगता था जैसे उसकी चेतना लुप्त हो गई हो। कभी कभार वो बड़ी सावधानी से थोड़ी सी आँख खोलकर जीप की ओर झाँक लेता था। मोटे आदमी ने कुरैशी को सलाम किया। काम हुआ? कुरैशी ने अधिकारपूर्ण स्वर में पूछा।
मोटे ने सहमति सूचक ढंग से सिर हिलाया और फिर जेब से एल्यूमिनियम का खोल निकालकर कुरैशी की ओर बढ़ा दिया। कुरैशी कुछ क्षण खोल और उसमें रखी फ़िल्म का निरीक्षण करता रहा। फिर उसने फ़िल्म को सावधानी से अपने कोट की भीतरी जेब में रख लिया। शाबाश, कुरैशी बोला और वापस घूम पड़ा। वो कार के समीप पहुंचकर ठिठका। फिर वो वापस मोटे की ओर घूमा। मोटा अभी भी आदरपूर्ण मुद्रा बनाए अपने स्थान पर खड़ा था। कुरैशी फिर मोटे के समीप पहुँचा और बोला, इसके पास एक कैमरा था। सुनील को अपने दिल की धड़कन रुकती महसूस हुई। कैमरा? मोटा उलझनपूर्ण स्वर में बोला, हाँ, मैंने नहीं देखा जनाब। स्टेशन वैगन में देखो, संभव है इसने फ़िल्मों की अदल बदल कर दी हो। मोटा स्टेशन वैगन की ओर बढ़ा। अगले ही क्षण सुनील का कैमरा कुरैशी के हाथ में था। कुरैशी कैमरा हाथ में झुलाता हुआ वापस कार की ओर बढ़ गया। वो कार में जा बैठा। कार सड़क पर घूमी और वापस नगर की ओर दौड़ चली। मोटा जीप में जा बैठा। जीप स्टार्ट हुई और वो भी कुरैशी की कार के पीछे चल पड़ी। कुछ ही क्षण बाद दोनों गाड़ियाँ सुनील की दृष्टि से ओझल हो गईं। सुनील लड़खड़ाता हुआ अपने पैरों पर उठ खड़ा हुआ। उसने स्टेशन वैगन के सहारे अपने शरीर को टिकाया। दोनों गाड़ियाँ सुनील की दृष्टि से ओझल हो गईं। सुनील लड़खड़ाता हुआ अपने पैरों पर उठ खड़ा हुआ। उसने स्टेशन वैगन के सहारे अपने शरीर को टिकाया और कांपते हाथों से जेब से लकी स्ट्राइक का पैकेट निकाला। उसने एक सिगरेट सुलगाया और उसके छोटे छोटे कश लेने लगा। सफलता एक छलावे की तरह उसके बहुत करीब से गुजर गई थी। हार की वजह से उसके शरीर में हो रही पीड़ा का एहसास और भी बढ़ गया था। उसने एक गहरी सांस ली और वापस काबुल पहुँचने की तरकीब सोचने लगा। उसे ये भी मालूम नहीं था कि वो कहाँ था और काबुल से कितनी दूर था। गाड़ी की बाईं ओर के दोनों टायर पूरी तरह ध्वस्त हो चुके थे। उसने इग्निशन में से चाबी निकाली और गुच्छे में मौजूद एक दूसरी चाबी की सहायता से डिक्की का ताला खोला। शायद डिक्की में दो स्पेयर पहिए यानी स्टेपनी मौजूद हों, वो मन ही मन सोच रहा था। डिक्की में पड़ा सामान एक बड़ी सी तिरपाल से ढका हुआ था। सुनील ने तिरपाल की ओर हाथ बढ़ाया और फिर ठिठक गया। तिरपाल के नीचे से किसी का जूते से ढका एक पाँव झाँक रहा था। सुनील ने हाथ बढ़ाकर तिरपाल को एक ओर उलट दिया। नीचे से एक मुड़ा तुड़ा शरीर प्रकट हुआ। उसके मुँह पर पट्टी बंधी हुई थी और शरीर पर केवल एक अंडरवेयर और बनियान थी। वो होश में था और आतंकित नेत्रों से सुनील की ओर देख रहा था।
तुम्हारा नाम जय भगवान है? सुनील ने पूछा। वो आदमी जल्दी जल्दी स्वीकारात्मक
फीवर केस एक।
ढंग से सिर हिलाने लगा। सुनील ने उसके बंधन खोल दिए और उसे सहारा देकर डिक्की से निकाला। लेकिन उस आदमी में अभी अपने पैरों पर खड़े होने की शक्ति नहीं थी। वो लड़खड़ाया और सड़क पर ढेर हो गया। पाँच मिनट तक सुनील उसके हाथ पैरों की मालिश करता रहा। तब कहीं जाकर उसके शरीर में रक्त का संचार व्यवस्थित हुआ। वो सुनील का सहारा लेकर उठ खड़ा हुआ। क्या हुआ था? सुनील ने पूछा। आप कौन हैं साहब? उत्तर देने के स्थान पर जय भगवान ने प्रश्न किया। मेरा नाम सुनील है, सुनील बोला। कुलकर्णी साहब के आदेश पर होटल मेट्रोपोल में तुम मुझे लेने आने वाले थे। जय भगवान ने सुनील को दोबारा नमस्कार किया। क्या हुआ था? सुनील ने फिर प्रश्न किया। उत्तर में जय भगवान ने जो कहानी सुनाई, वो बहुत सीधी और संक्षिप्त थी। वो दूतावास से गाड़ी लेकर होटल मेट्रोपोल की ओर आ रहा था। रास्ते में एक स्थान पर उसे सड़क बंद मिली। सड़क पर एक कतार में पाँच छह ड्रम रखे थे, जिनकी वजह से सड़क ब्लॉक हो गई थी। ड्रमों के सामने सड़क बंद है की तख्ती लगी हुई थी। अभी वो गाड़ी में ही बैठा था कि ड्रमों के पीछे से चार पाँच सशस्त्र आदमी निकल आए। आनन फानन में उन्होंने जय भगवान को अपने अधिकार में कर लिया। एक आदमी ने उसकी वर्दी उतारकर खुद पहन ली। उसके हाथ पाँव बांधकर डिक्की में तिरपाल के नीचे डाल दिया। उसके बाद से तब तक क्या हुआ था, उसे खबर नहीं थी। हाँ, उसे बेहद तेज रफ्तार से चलती गाड़ी और फायरिंग का आभास ज़रूर था। सुनो जय भगवान, उसकी कहानी सुन चुकने के बाद सुनील बोला, ये स्टेशन वैगन तो बेकार हो गई है। तुम क्या किसी प्रकार मुझे दूतावास में कुलकर्णी साहब के पास पहुँचा सकते हो? अभी और थोड़ी देर बाद इस सड़क पर मोटरों का आना जाना आरंभ हो जाएगा। जय भगवान बोला, मैं किसी से लिफ्ट मांगने की कोशिश करूँगा। दूतावास की गाड़ी देखकर कोई न कोई ज़रूर लिफ्ट दे देगा। सुनील चुप रहा। उसने एक सिगरेट सुलगा लिया और स्टेशन वैगन का सहारा लेकर प्रतीक्षा करने लगा। चैप्टर टू। सुनील भारतीय दूतावास में पहुँच गया। पेट्रोल का एक टैंकर उन्हें काबुल शहर तक ले आया था। वहाँ से एक टैक्सी में सवार होकर वे दूतावास पहुँच गए थे। सुनील के अनुरोध पर कुलकर्णी ने अपने टेलीफोन की लाइन चेक करवाई, लेकिन वो कहीं टेप की हुई नहीं मिली। सुनील को पूरा विश्वास था कि या तो कुलकर्णी के टेलीफोन की लाइन और या फिर होटल मेट्रोपोल के पब्लिक कॉल वाले टेलीफोन की लाइन शत्रुओं द्वारा टेप की हुई थी।
अगर जय भगवान गद्दारी नहीं कर रहा था तो यही एक तरीका था जिससे शत्रु को मालूम हो सकता था कि जय भगवान दूतावास की गाड़ी लेकर सुनील को लेने होटल मेट्रोपोल जा रहा था। जय भगवान जिस हालत में स्टेशन वैगन में पाया गया था, उससे उसके गद्दार होने की संभावना बहुत कम दिखाई देती थी। या तो काम हो जाने के बाद कुलकर्णी के टेलीफोन की लाइन छोड़ दी गई थी और या फिर होटल मेट्रोपोल की लाइन टेप थी। दूसरी बात की सुनील को ज़्यादा संभावना दिखाई देती थी। कुलकर्णी के प्रयत्नों से केवल आधे घंटे में राजनगर ट्रंक कॉल बुक हो गई। दूसरी ओर से उसे जो आवाज़ सुनाई दी, उसे सुनील पहचान नहीं पाया। हेलो, वो उच्च स्वर में बोला, Rajnagar seven eight three two one, मैं डॉक्टर भारद्वाज बोल रहा हूँ। मैं कर्नल मुखर्जी से बात करना चाहता हूँ। ओके, मैं होल्ड करता हूँ। थोड़ी देर बाद उसके कानों में कर्नल मुखर्जी की धीर गंभीर आवाज़ पड़ी। हेलो, सर, सुनील ने पूछा, क्या आप मेरी आवाज़ पहचान सकते हैं? हाँ, कर्नल मुखर्जी बोले, शूट, मैं कुलकर्णी साहब के पास से बोल रहा हूँ। मुझे बड़े खेद के साथ सूचना देनी पड़ रही है कि ऑपरेशन असफल रहा है। जान एक बार हाथ में आ जाने के बाद भी हाथ से निकल गई है। जान के पीछे हमारी उम्मीद से ज़्यादा भयंकर बीमारियाँ पड़ी हुई थीं। उत्तर में कर्नल मुखर्जी का स्वर उसे सुनाई नहीं दिया। मेरे लिए क्या आदेश है, सर? तुम जहाँ हो वहीं रहो। मैं दो घंटे बाद तुमसे संपर्क स्थापित करूँगा। Okay, sir. और सुनील ने संबंध विच्छेद कर दिया। अगले दो घंटों में सुनील ने दो काम किए। वो होटल मेट्रोपोल पहुँचा। पूछने पर उसे मालूम हुआ कि जनाब अब्दुल वहीद कुरैशी साहब लगभग एक घंटा पहले अपना कमरा खाली करके होटल से कूच कर गए थे। कहाँ? किसी को मालूम नहीं था। उसने काबुल एयरपोर्ट पर स्थित विभिन्न एयरवेज के बुकिंग ऑफिसों से पूछताछ की। अब्दुल वहीद कुरैशी नाम के किसी सज्जन की किसी भी एयरवेज कंपनी में कहीं के लिए कोई सीट बुक नहीं थी। दो ही संभावनाएँ थीं। या तो कुरैशी ने अपना नाम बदलकर बुकिंग करवाई थी, या वो काबुल से सड़क के रास्ते कंधार, जलालाबाद या किसी अन्य शहर में पहुँच गया था, जहाँ से हवाई जहाजों की इंटरनेशनल फ्लाइट्स ऑपरेट होती थीं। और अगर वो पाकिस्तान ही जाने वाला था तो इस बात की संभावना थी कि वो सड़क के रास्ते खैबर पास होता हुआ पाकिस्तान पहुँच गया हो। बहरहाल, अब्दुल वहीद कुरैशी पीटर विंस्टन की फ़िल्म के साथ सुनील की पहुँच से बहुत दूर हो गया था। वो वापस दूतावास में पहुँच गया। दो घंटे की जगह छह घंटे बाद कर्नल मुखर्जी का फ़ोन आया। तुम तेहरान के लिए कूच कर जाओ। उसे फ़ोन पर कर्नल मुखर्जी का गंभीर स्वर सुनाई दिया। तेहरान में तुम होटल एरियाना में ठहरोगे और मेरे आदेश की प्रतीक्षा करोगे। तुम्हारे होटल एरियाना में पहुँच जाने के बाद 48 घंटे के समय में किसी भी समय तुम्हें इस बात की सूचना मिल जाएगी कि तुम्हारा अगला कदम क्या होगा।
लेकिन सर, तेहरान क्यों? सुनील ने पूछा। उत्तर के स्थान पर सुनील के कानों में डेडलाइन की साए साए पड़ी। कर्नल मुखर्जी संबंध विच्छेद कर चुके थे। सुनील ने भी रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। क्या हुआ? कुलकर्णी ने पूछा। बुरा मत मानिएगा साहब, सुनील धीरे से बोला, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ जिसका संबंध आपसे हो। कुलकर्णी चुप रहा। अब क्या आप मुझ पर एक आखिरी कृपा और कर सकते हैं? सुनील बोला। क्या? कुलकर्णी ने पूछा। आप किसी प्रकार फ़ौरन तेहरान जाने वाली किसी फ़्लाइट में मेरी सीट बुक करवा सकते हैं? मैं अभी इंतज़ाम करता हूँ, कुलकर्णी बोला। Thank you, Sunil बोला। Thank you very much. तब मैं होटल से अपना बोरिया बिस्तर बाँध कर लाता हूँ। ओके। सुनील ने कुलकर्णी से हाथ मिलाया और कमरे से बाहर निकल आया। दूतावास की इमारत से बाहर आकर उसने एक टैक्सी ली और अपने होटल में पहुँच गया। होटल से उसने अपना सामान समेटा, बिल चुकाया और फिर दूतावास की ओर रवाना हो गया। दूतावास में वो फिर कुलकर्णी के पास पहुँचा। बड़ी मुश्किल से तुम्हारी सीट का इंतज़ाम हुआ है, कुलकर्णी उसे देखकर बोला। तुम सीधे एयरपोर्ट चले जाओ। लगभग डेढ़ घंटे में ईरान नेशनल एयरलाइंस का एक प्लेन तेहरान के लिए रवाना होने वाला है। एयरपोर्ट पर जय भगवान तुम्हें तुम्हारा टिकट सौंप देगा। Thank you very much, Sunil कृतज्ञतापूर्ण स्वर में बोला। आप टिकट की कीमत और ईरानी करेंसी के बराबर की अफगानी मुझसे ले लीजिए। ज़रूरत नहीं, कुलकर्णी बोला। हमें भारत से आदेश मिला था कि हम तुम्हारी हर प्रकार की सहायता करें और हर प्रकार की सहायता में मेरे ख्याल से रुपए पैसे की सहायता भी शामिल है। तुम अपना माल अपने पास रखो, तुम्हारे काम आएगा। सुनील ने कुलकर्णी का फिर धन्यवाद किया, उससे बड़ी गर्म जोशी से हाथ मिलाया और फिर अपना सूटकेस संभाले वहाँ से विदा हो गया। दूतावास की इमारत से बाहर निकलकर उसने फिर एक टैक्सी पकड़ी और काबुल एयरपोर्ट की ओर रवाना हो गया। तेहरान में वो सुनील का तीसरा दिन था। तेहरान के मेहराबाद एयरपोर्ट पर उतरने के बाद वो सीधा होटल एरियाना पहुँचा था। एरियाना शाह रजा एवेन्यू में स्थित एक शानदार दस मंजिला होटल था। सुनील को दूसरी मंजिल पर स्थित 211 नंबर कमरा मिला था। तेहरान में अब तक गुजरे वक्त में उसने होटल में अपने कमरे में या बार में या लाउंज में बैठने के अतिरिक्त कुछ नहीं किया था। थोड़ी देर पहले तक वो सिगरेट के कश लगाता हुआ शाह रजा एवेन्यू में घूमता रहा था और फिर कितनी ही देर बीओएसी के बुकिंग ऑफ़िस के सामने खड़ा रहा था।
लगभग आधा दर्जन सिगरेट फूंक चुकने के बाद वो वापस होटल में लौटा था। लॉबी में कदम रखते ही वो एक क्षण के लिए ठिठक गया। दाईं ओर की दीवार के साथ आगंतुकों के इस्तेमाल के लिए रखी गई कुर्सियों में से एक पर कर्नल मुखर्जी बैठे थे और चेहरे पर अपार निर्लिप्तता के भाव लिए पाइप के खश लगा रहे थे। केवल एक क्षण के लिए उनकी निगाहें सुनील की निगाहों से टकराईं और फिर वे होटल के मुख्य द्वार से बाहर की ओर देखने लगे। सुनील ने अपनी जेब से एक सिगरेट निकालकर होठों से लगाया। उसने माचिस जलाकर सिगरेट सुलगाने का उपक्रम किया, लेकिन माचिस बुझ गई। उसने माचिस को दो टुकड़ों में तोड़कर एक कोने में ज़मीन से एक फुट ऊँचे स्टैंड पर रखी बड़ी सी एस्ट्रे में डाल दिया। उसने दूसरी माचिस जलाई, लेकिन वो भी बुझ गई। दूसरी माचिस की तीली को उसने बिना तोड़े एस्ट्रे में डाल दिया। तीसरी माचिस से उसने सिगरेट सुलगा लिया। उसको भी उसने तोड़े बिना एस्ट्रे में डाला और फिर सिगरेट के लंबे कश लेता हुआ सीढ़ियों की ओर बढ़ गया। अपने कमरे में पहुंचकर उसने सिगरेट को, जो कि अभी तीन चौथाई से ज़्यादा बाकी थी, एस्ट्रे में झोंक दिया। उसने कमरे का द्वार भीतर से बंद नहीं किया। वो एक कुर्सी पर बैठ गया और प्रतीक्षा करने लगा। थोड़ी ही देर बाद किसी ने एक बार कमरे का द्वार खटखटाया और फिर द्वार को धक्का दिया। कमरे में कर्नल मुखर्जी प्रविष्ट हो रहे थे। उनके हाथ में एक सूटकेस थमा हुआ था। उन्होंने सुनील को बाथरूम की ओर अग्रसर होने का संकेत किया। द्वार को सावधानी से भीतर से बंद किया और फिर सुनील के पीछे पीछे बाथरूम में प्रविष्ट हो गए। बाथरूम में पहुंचकर उन्होंने बाथरूम का दरवाज़ा भी भीतर से बंद कर लिया। उन्होंने सिंक और बाथटब के ऊपर लगे गर्म और ठंडे पानी के नल पूरे खोल दिए। बाथटब और सिंक में गिरते पानी की आवाज़ से बाथरूम गूंजने लगा। फिर वो बड़े इत्मीनान से कमोड की सीट गिराकर उस पर बैठ गए। सूटकेस उन्होंने अपने पैरों के समीप रख लिया। मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। कर्नल मुखर्जी यूँ बोले जैसे अपने आप को बता रहे हों। इस बाथरूम में अगर कहीं माइक्रोफोन छुपा होगा तो पानी के शोर में हमारे वार्तालाप की आवाज़ रिकॉर्ड नहीं हो पाएगी। मैं यहाँ आपके आगमन की अपेक्षा नहीं कर रहा था, सुनील धीरे से बोला। नेवर माइंड that किसी को तो आना ही था, और फिर आगे तुमने क्या करना है ये तुम्हें मैं बेहतर समझा सकता हूँ। सुनील चुप रहा। ऑपरेशन की असफलता की वजह तुम हो, लेकिन इसकी ज़्यादा ज़िम्मेदारी मेरी है। मेरी प्लानिंग दोष रहित नहीं थी। मुझे इस ऑपरेशन को मामूली ऑपरेशन नहीं समझना चाहिए था। मुझे तुमको ज़्यादा मुनासिब और ज़्यादा चौकस तैयारी के साथ काबुल भेजना चाहिए था।
सुनील चुप रहा। खैर, अब आगे की सुनो। फरमाइए, तुम्हें पाकिस्तान जाना है। सुनील चुप रहा। मैं तुम्हें जॉन मैक्सवेल के बारे में पहले ही बता चुका हूँ। जॉन मैक्सवेल नाम का एंग्लो इंडियन रावलपिंडी में हमारा बड़ा विश्वास पात्र एजेंट है। पिछले तीन दिनों में जॉन मैक्सवेल की सप्लाई की हुई जानकारी के दम पर ही मैंने नए ऑपरेशन की ऐसी रूपरेखा तैयार की है कि अगर तकदीर ही दगा न दे गई तो हारी हुई बाजी हम फिर जीत जाएँगे। तेहरान में एशबीन गार्मीश नाम की ईरान और वेस्ट जर्मनी की कोलैबोरेशन में बनी एक फर्म है। एशबीन गार्मीश पाकिस्तान सरकार से फेरो वोल्फ्राम की सप्लाई का भारी ऑर्डर हासिल करने की कोशिश कर रही है। पाकिस्तान सरकार को अपना रॉकेट स्टेशन तैयार करने के लिए फेरो वोल्फ्राम की ज़रूरत है। इसलिए इस बात की पूरी संभावना है कि एशबीन गार्मिश को ऑर्डर मिल जाएगा। एशबीन गार्मिश नाम की ईरानी फर्म को मालूम है कि पाकिस्तान सरकार को फेरो वोल्फ्राम कहाँ इस्तेमाल करने के लिए चाहिए। मेरी सूचना के अनुसार अभी नहीं, लेकिन बाद में मालूम हो सकता है। आई सी। एशबीन गार्मिश का एक प्रतिनिधि 25 तारीख को, अर्थात आज से तीन दिन बाद इसी ऑर्डर के सिलसिले में इस्लामाबाद में प्रतिरक्षा मंत्रालय के एक सेक्रेटरी से मिलने वाला है। अपॉइंटमेंट पहले ही फिक्स हो चुकी है। एशबीन गार्मिश के प्रतिनिधि का नाम है तकी काजिम इंतखाबी। वो प्रतिनिधि तुम हो। जी, तुम्हारा नाम तकी काजिम इंतखाबी है। तुम एशबीन गार्मिश के प्रतिनिधि हो। 25 तारीख को इस्लामाबाद में प्रतिरक्षा मंत्रालय के एक सेक्रेटरी से तुम मिलने वाले हो। अगर वो तुमसे संतुष्ट हो गया तो वो तुम्हें वहाँ ले जाएगा जहाँ किसी बाहरी आदमी का जा पाना तो दूर की बात है। किसी बाहरी आदमी का ये जान पाना ही असंभव है कि वो जगह है कहाँ। आप उस रॉकेट स्टेशन की तो बात नहीं कर रहे हैं जिसकी तस्वीरें पीटर विंस्टन लाया था? करेक्ट। रॉकेट बेस का डायरेक्टर उस रक्षित क्षेत्र से बाहर नहीं निकलता। किसी को उससे बात करनी होती है या उसे किसी से बात करनी होती है तो दूसरे आदमी को ही डायरेक्टर के पास जाना पड़ता है। एशबीन गार्मिश को पाकिस्तान सरकार से फेरो वॉल्फ्राम का बहुत महत्वपूर्ण ऑर्डर मिलने वाला है। तुम उस फर्म के वो विशेष प्रतिनिधि हो जो विशेष रूप से इस ऑर्डर की बातचीत फाइनल करने के लिए ईरान से आया है। अगर उन्होंने फर्म को ऑर्डर देने का ख्याल ही छोड़ दिया तो बात दूसरी है, वरना जॉन मैक्सवेल ने पूरे विश्वास के साथ ये कहा है कि तुम फाइनल बातचीत के लिए उस गुप्त रॉकेट स्टेशन पर रॉकेट स्टेशन के डायरेक्टर के पास ज़रूर ले जाए जाओगे। और ये वो करामाती अंगूठी है। कर्नल मुखर्जी अपनी जेब से एक वर्गाकार नग वाली अंगूठी निकालकर सुनील को दिखाते हुए बोले, जो रॉकेट स्टेशन की तस्वीरें दोबारा हासिल करने में हमारी सहायता करेगी।
इस अंगूठी का नग वास्तव में एक कैमरा है, जिसकी सहायता से इसके भीतर मौजूद माइक्रोफिल्म पर गंदे से गंदे मौसम में तस्वीर खींची जा सकती है। अंगूठी के नीचे वृत्ताकार भाग पर अंगूठे से दबाव देने से शटर ऑपरेट होता है और तस्वीरें खींच जाती हैं। तुम्हें बताने की ज़रूरत नहीं कि अगर तुम्हें वास्तव में ही रॉकेट स्टेशन ले जाया गया तो तस्वीरें खींचते समय बड़ी सावधानी बरतनी है। किसी को रंच मात्र भी संदेह हो गया तो मिशन शत प्रतिशत फेल हो जाएगा। मैं पूरी सावधानी बरतूँगा। गुड, ये अंगूठी पहन लो। सुनील ने वो अंगूठी लेकर बाएँ हाथ की दूसरी उंगली में पहन ली। वास्तविक तकी काजिम इंतखाबी, अर्थात वो व्यक्ति जिसने 25 तारीख को पाकिस्तान के प्रतिरक्षा मंत्रालय के एक सेक्रेटरी से इस्लामाबाद में मिलना है, इस समय हमारे अधिकार में है और वो तभी छोड़ा जाएगा जब तुम ऑपरेशन कंप्लीट करके वापस लौट आओगे। तुम्हें तकी काजिम इंतखाबी और ऐशबीन गार्मीश का विशेष प्रतिनिधि सिद्ध करने के लिए ज़रूरी सारे नकली कागजात तैयार किए जा चुके हैं और वे इस सूटकेस में मौजूद हैं। कर्नल मुखर्जी अपने पैरों के समीप पड़े सूटकेस को थपथपाते हुए बोले, इसके अतिरिक्त इसमें तुम्हारे कपड़े वगैरह हैं, जिन पर तेहरान के ही एक दर्जी का बिल्ला लगा है। कपड़ों पर ड्राई क्लीनिंग और वॉशिंग के निशान वगैरह तेहरान की ही एक कंपनी के हैं। उसमें तुम्हारी रोज इस्तेमाल में आने वाली सब चीज़ें या तो ईरान की ही बनी हुई हैं या ऐसे देशों की हैं जिनका सामान ईरान में आम बिकता है। इसमें एक फ़ाइल है जिसमें उन तमाम सवालों के जवाब मौजूद हैं जो फेरो वोल्फ्राम के बारे में और हैशबीन गार्मीश के बारे में तुमसे पूछे जा सकते हैं और जिनके जवाब तुम्हारी ज़ुबान की नोक पर होने चाहिए। ये सारे जवाब तुम्हें जबानी याद करने हैं और 25 तारीख से पहले तुमने इस फ़ाइल को नष्ट कर देना है। कागजात के नाम पर इसमें तुम्हारा तकी काजिम इंतखाबी के नाम से पासपोर्ट है। ऐशबीन गार्मीश का इंट्रोडक्शन कार्ड है। एक अथॉरिटी लेटर है जो तुम्हें अपनी फर्म की ओर से पाकिस्तान सरकार से फेरो वॉल्फ्राम के बारे में किसी भी प्रकार की बातचीत करने का अधिकार देता है। ऐसे ही कुछ अन्य कागजात हैं जो अपने आप को सही आदमी सिद्ध करने के लिए तुम्हारे बड़े काम आएँगे। मैं इस्लामाबाद पहुंचूँगा कैसे? कल रात को ईरान नेशनल एयरलाइंस के एक प्लेन से तुम लाहौर के लिए रवाना हो जाओगे। लाहौर से तुम्हें पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की एक रावलपिंडी के लिए कनेक्टिंग लोकल फ़्लाइट मिल जाएगी। परसों सुबह तुम रावलपिंडी में होगे। रावलपिंडी के फ्लैशमैन्स होटल में ऐशबीन गार्मिश की ओर से पहले ही तुम्हारे लिए एक कमरा बुक किया जा चुका है। वहीं जॉन मैक्सवेल तुमसे संपर्क स्थापित करेगा। 25 तारीख की सुबह को तुम एक टैक्सी द्वारा रावलपिंडी से इस्लामाबाद पहुँच सकते हो। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में केवल सात मील का फासला है।
क्या मैं एक सवाल पूछ सकता हूँ? पूछो। मुझे काबुल से ही रावलपिंडी क्यों नहीं रवाना कर दिया गया, जबकि काबुल से रावलपिंडी का फासला मुश्किल से ढाई सौ मील है? एक न्यूज़पेपर मैन होने के नाते इस सवाल का जवाब तुम्हें खुद ही मालूम होना चाहिए था। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में राजनैतिक संबंध नहीं है, इसलिए अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान जाने वाले आदमी की पाकिस्तान के अधिकारियों द्वारा ज़्यादा बारीकी से जाँच की जाती है। ईरान और पाकिस्तान के संबंध बहुत मैत्रीपूर्ण हैं। यहाँ तक कि ईरान के नागरिक को पाकिस्तान जाने के लिए पाकिस्तान सरकार से वीज़ा नहीं लेना पड़ता। और फिर ऐशबीन गार्मीश ईरानी फर्म है। तुम्हारा काबुल से रावलपिंडी जाना अगर पाकिस्तान के संबंधित अधिकारियों की जानकारी में आ जाता तो वे शायद ऐशबीन गार्मिश में उतनी दिलचस्पी न दिखाते जितनी कि वे अब दिखा रहे हैं। शायद वे ये पसंद न करें कि ऐशबीन गार्मिश का अफ़गानिस्तान सरकार से भी कोई वास्ता हो। और सबसे बड़ा कारण यह है कि संभव है पाकिस्तान सरकार से संबंधित अधिकारियों को पहले से ही जानकारी हो कि ऐशबीन गार्मिश का तकी काजमी इंतखाबी नाम का विशेष प्रतिनिधि सीधा तेहरान से रावलपिंडी आ रहा था। मैं काबुल में पाकिस्तानी एजेंटों की निगाह में आ चुका हूँ, सुनील ने शंका प्रकट की। वैसे तो इससे कोई भारी फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी इस बात को मानकर के शायद पाकिस्तान की इंटेलिजेंस को तुम्हारी जानकारी हो, उन लोगों का ध्यान तुम्हारी ओर से हटाने के लिए कदम उठाया गया है। क्या? काबुल से प्रकाशित होने वाले एक समाचार पत्र के परसों के अंक में एक समाचार प्रकाशित हुआ था कि सुनील कुमार चक्रवर्ती नाम के भारत से प्रकाशित होने वाले अखबार ब्लास्ट के कॉरेस्पॉन्डेंट की काबुल कंधार नेशनल हाईवे पर कुछ अज्ञात व्यक्तियों द्वारा हत्या कर दी गई है। मैंने इस बात का भी इंतज़ाम कर दिया था कि यह समाचार पाकिस्तानी इंटेलिजेंस के कानों में ज़रूर पड़ जाए। सुनील ने प्रशंसात्मक नेत्रों से कर्नल मुखर्जी की ओर देखा। इस सूटकेस में तुम्हारी ज़रूरत की छोटी से छोटी चीज़ मौजूद है। तुम इस बात का पूरा ध्यान रखोगे कि तुम्हारे अधिकार में कोई ऐसी चीज़ न हो जो भारतीय हो। मैं पूरा ध्यान रखूँगा। एक बात और मैं तुम्हें चेतावनी के रूप में कह देना चाहता हूँ। इस बात की कतई कोई गारंटी नहीं है कि तुम ऑपरेशन में कामयाब रहोगे। ये तो संभव है ही कि प्रतिरक्षा मंत्रालय का वो सेक्रेटरी जिससे तुमने 25 तारीख को मिलना है, तुम्हें पेशावर के पास रॉकेट बेस पर डायरेक्टर से मिलवाने ले जाने के स्थान पर इस्लामाबाद से ही वापस भेज दे। संभव ये भी है कि तुम्हारी पोल खुल जाए और तुम गिरफ़्तार कर लिए जाओ। उस सूरत में तुम्हें शूट किया जा सकता है।
अगर पाकिस्तानियों ने तुमसे बहुत ही नरमी का बर्ताव किया तो तुम्हें कम से कम दस साल की सजा होगी और जॉन मैक्सवेल तुम्हारी तभी कोई सहायता करेगा जबकि वो अपने आप को पूरी तरह सुरक्षित महसूस करेगा और तुम इस मिशन पर रवाना होने के लिए बिल्कुल बाध्य नहीं हो। सुनील चुप रहा। तुम भयभीत हो? नहीं, सुनील दृढ़ स्वर में बोला। तुम्हें इस मिशन पर जाने से कोई एतराज़ है? नहीं। कर्नल मुखर्जी का चेहरा गर्व से दमक उठा। उनके नेत्रों में गहरे अनुराग के भाव उमड़ पड़े। वे अपने स्थान से उठे। उन्होंने हाथ बढ़ाकर सुनील का हाथ थाम लिया। I wish you best of the luck. Thank you sir. Colonel Mukherjee ने उसका हाथ छोड़ दिया। उन्होंने सिंक और बाथटब के नल बंद कर दिए, अपना कब का बुझ चुका पाइप दोबारा सुलगाया और बाथरूम से बाहर निकल आए। कमरे के बाहरी दरवाजे के समीप आकर वे घूमे। उन्होंने सुनील का कंधा थपथपाया और धीरे से बोले, wish you all the best my boy. उनके चेहरे पर ऐसे भाव थे जैसे कोई बाप अपने बेटे के हाथ में बंदूक थमाकर उसे जंग के मैदान की ओर रवाना कर रहा हो। रावल पहाड़ियों के अंचल में बसे हुए मनोरम नगर रावलपिंडी के फ्लैशमैन्स होटल में सुनील को बड़े सम्मान के साथ रिसीव किया गया। ऐशबीन गार्मीश, तेहरान के विशिष्ट प्रतिनिधि जनाब तकी काजिम इंतखाबी के लिए होटल का एक शानदार स्वीट पहले से ही बुक था। 25 तारीख की सुबह तक उसे जॉन मैक्सवेल के दर्शन नहीं हुए। 25 तारीख की सुबह तक सुनील अपना सबक पूरी तरह याद कर चुका था। वो ऐशबीन गार्मीश की ओर से पाकिस्तान सरकार के साथ किसी भी प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए तैयार था। फेरोवाल फ्राम से संबंधित वो तमाम जानकारियाँ अब उसे मालूम थीं, जो तकी काजिम इंतखाबी से और अब सुनील से उपेक्षित थीं। तमाम आवश्यक कागजात एक ब्रीफकेस में रखकर वो होटल से बाहर निकल आया। उसने एक टैक्सी ली और रावलपिंडी के उत्तर पूर्व में लगभग सात मील के फासले पर बसे इस्लामाबाद की ओर रवाना हो गया, जहाँ उसने पाकिस्तान के प्रतिरक्षा मंत्रालय के सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी से मिलना था। कर्नल मुखर्जी द्वारा इसको सौंपे कागजात में पाकिस्तान सरकार द्वारा ऐशबीन गार्मीश को लिखा एक पत्र था, जिसमें कंपनी को निर्देश था कि उसका प्रतिनिधि प्रतिरक्षा मंत्रालय के सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी से मिले। इस्लामाबाद में वो मंत्रालय के ऑफ़िस के सामने उतरा और सीधा रिसेप्शन पर पहुँचा। रिसेप्शनिस्ट को एशबीन गार्मीश ईरान के प्रतिनिधि के सेक्रेटरी साहब से अपॉइंटमेंट की पहले से ही जानकारी थी। उसने फ़ौरन सुनील का पास बना दिया। उसने घंटी बजाकर एक चपरासी बुलाया और पास और सुनील दोनों को उसके हवाले कर दिया।
चपरासी उसे पहली मंजिल पर स्थित एक कमरे में ले आया। कमरे में बाईं ओर कुछ कुर्सियाँ पड़ी थीं और दाईं ओर एक मेज के पीछे एक सुंदर युवती बैठी थी। चपरासी ने पास युवती को सौंप दिया और वहाँ से विदा हो गया। युवती ने एक सरसरी निगाह पहले पास पर और फिर सुनील पर डाली और फिर बोली, please be seated mister Intikhabi. Thank you, Sunil बोला और एक कुर्सी पर बैठ गया। उसने एक सिगरेट सुलगा लिया और प्रतीक्षा करने लगा। सिगरेट ईरान की ही एक कंपनी का उत्पादन थी। युवती अपने स्थान से उठी और अपनी मेज की बगल में स्थित एक दरवाज़ा खोलकर भीतर प्रविष्ट हो गई। लगभग एक मिनट बाद वो कमरे से बाहर निकली और सुनील से बोली, प्लीज़ कम, मिस्टर इंतखाबी। सुनील ने सिगरेट एस्ट्रे में डाल दिया और एक हाथ में अपना ब्रीफ केस संभाले और दूसरे हाथ से अपनी टाई की गांठ ठीक करता हुआ आगे बढ़ा। वो युवती की बगल से होता हुआ पिछले कमरे में प्रविष्ट हो गया। युवती ने उसके पीछे से दरवाज़ा बंद कर दिया। सुनील ने देखा, वो एक विशाल कमरा था, जिसमें एक विशाल अर्धवृत्ताकार मेज के पीछे एक लगभग पचास साल का शेरवानी पहने दुबला पतला सा वृद्ध बैठा था। विशाल मेज पर चार टेलीफोनों के अतिरिक्त कुछ नहीं था। अर्धवृत्ताकार मेज के सामने इमिटेशन लेदर से मढ़ी सात आठ कुर्सियाँ पड़ी थीं। सुनील ने वृद्ध सेक्रेटरी का अभिवादन किया। एक उत्साहहीन मशीनी मुस्कुराहट से सेक्रेटरी ने उसके अभिवादन का उत्तर दिया और उसे बैठने का संकेत किया। मेज के अर्धवृत्त के कोने की एक कुर्सी पर, जो कि सेक्रेटरी की अपनी कुर्सी के सबसे करीब थी, सुनील बैठ गया। आप मिस्टर तकी काजिम इंतखाबी हैं? सेक्रेटरी ने प्रश्न किया। जी हाँ, सुनील ने अपना ब्रीफ केस अपने घुटनों पर रख लिया और उसे खोलता हुआ बोला, ये मेरा लेटर ऑफ़ इंट्रोडक्शन है। सुनील ने एक टाइप किया हुआ कागज़ सेक्रेटरी की ओर बढ़ा दिया। सेक्रेटरी ने हाथ बढ़ाकर कागज़ ले लिया। उसने अपनी शेरवानी की ऊपरली जेब से एक चश्मा निकालकर अपनी नाक पर चढ़ाया और बड़ी बारीकी से कागज़ का निरीक्षण करने लगा। उसकी उंगलियाँ बड़ी दक्षता से कागज़ को टटोल रही थीं। सुनील ने देखा वो कागज़ पर लिखी इबारत को पढ़ने की कोशिश नहीं कर रहा था। कुछ क्षण सेक्रेटरी की उंगलियाँ कागज़ को टटोलती रहीं, फिर यकायक उसने कागज़ को ऊपर नीचे दोनों सिरों से पकड़कर प्रकाश की ओर उठा दिया। सुनील का दिल धड़कने लगा। अगले ही क्षण उसकी पोल खुल सकती थी। वो समझ गया था कि सेक्रेटरी क्या देख रहा है। वो पत्र जाली था। सेक्रेटरी कागज़ पर वाटरमार्क देख रहा था। फॉर्जरी एकदम परफेक्ट होने के बावजूद भी अगर कागज़ पर बना वाटरमार्क हिंदुस्तानी था तो कहानी खत्म थी।
सुनील सांस रोके सेक्रेटरी के चेहरे की ओर देखता रहा। सेक्रेटरी ने कागज़ मेज पर रख दिया और धीरे से बोला, ईरान में भी अच्छा कागज़ बनता है। सुनील की जान में जान आई। उसका मन एक बार फिर कर्नल मुखर्जी की कार्यकुशलता के प्रति प्रशंसा से भर गया। एक बार फिर सिद्ध हो गया था कि वे अपने काम में कोई लूप होल नहीं छोड़ते थे। इस मिनिस्ट्री में सेक्रेटरी बनने से पहले मैं एक सरकारी पेपर फैक्ट्री का मैनेजर था। इसलिए जब कोई नई किस्म का कागज़ सामने आता है तो मैं आदतन उसका मुआयना करने लगता हूँ, खासतौर पर वाटरमार्क का। सुनील केवल मुस्कुराया। ऐशबीन गार्मीश से हमारी काफ़ी लंबी खतो किताबत हो चुकी है। आपकी कंपनी के डायरेक्टर साहब के दस्तखत मैं कहीं भी पहचान सकता हूँ। सुनील अपने होठों पर एक नपी तुली मुस्कुराहट चिपकाए चुपचाप बैठा रहा। सेक्रेटरी ने अपनी मेज की दराज से एक फ़ाइल निकाली। उसने फ़ाइल को एक स्थान पर खोल लिया और उसकी बगल में सुनील का लेटर ऑफ़ इंट्रोडक्शन रख लिया। सुनील ने देखा, सेक्रेटरी फ़ाइल में लगे पत्र के नीचे हुए हस्ताक्षरों को सुनील के हस्ताक्षरों से मिलाकर देख रहा था। बूढ़ा बहुत ही घाघ था। फिर एकाएक उसने फ़ाइल बंद कर दी। उसके चेहरे पर संतुष्टि के भाव झलक रहे थे। सुनील ने छुटकारे की गहरी सांस ली। सेक्रेटरी ने कुछ कहने के लिए मुँह खोला, फिर कुछ सोचकर चुप हो गया। उसने फ़ाइल एक ओर सरका दी और अपने स्थान से उठ खड़ा हुआ। मैं अभी हाजिर हुआ, वो बोला। सुनील ने सहमति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। वृद्ध लंबे डग भरता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। सुनील ने कमरे के चारों ओर दृष्टि दौड़ाई। वो एक वातानुकूलित कमरा था और शायद इसलिए हर ओर से बंद था। सेक्रेटरी की कुर्सी के पीछे की दीवार की सारी लंबाई में एक भारी पर्दा पड़ा हुआ था, जिसके पीछे शायद बंद खिड़कियाँ थीं। सुनील फुर्ती से अपने स्थान से उठा और दबे पाँव उस द्वार की ओर बढ़ा जिससे वो भीतर प्रविष्ट हुआ था। द्वार के समीप पहुंचकर उसने की होल में अपनी आँख लगा दी। बाहर के कमरे में सेक्रेटरी मेज पर रखी एस्ट्रे पर झुका हुआ था। उसने हाथ बढ़ाकर एस्ट्रे में से सिगरेट का वो टुकड़ा निकाल लिया जो सुनील ने उसमें डाला था और जो अभी तक सुलग रहा था। कुछ क्षण वो सिगरेट को उंगलियों में उलटता पलटता रहा और फिर संतुष्ट पूर्ण ढंग से सिर हिलाते हुए उसने उसे एस्ट्रे में डाल दिया। अपनी जेब से रुमाल निकालकर हाथ पोंछता हुआ वो द्वार की ओर बढ़ा। सुनील फुर्ती से अपने स्थान से हटा और वापस अपनी सीट पर आ बैठा। सेक्रेटरी कमरे में प्रविष्ट हुआ और वापस अपने स्थान पर आ बैठा।
Sorry to keep you waiting, वो मुस्कुराकर बोला। नेवर माइंड सर, सुनील बोला। एक चपरासी कमरे में प्रविष्ट हुआ और दोनों को चाय सर्व कर गया। चाय पीते हुए मशीन की तेज़ी से सेक्रेटरी ने सुनील से फेरो वॉल्फ्राम, उसकी क्वालिटी और सप्लाई के बारे में एक के बाद एक सवाल पूछने आरंभ कर दिए। उन सवालों के लिए सुनील पहले से ही तैयार होकर आया था, इसलिए बिना किसी हिचकिचाहट के सुनील उनके जवाब देता चला गया। अगर हम आपको फेरोवाल्फ्राम की सप्लाई का ऑर्डर दे देते हैं, अंत में सेक्रेटरी ने पूछा तो कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कौन करेगा? मैं करूँगा, सुनील बोला। मैं कंपनी का विशेष प्रतिनिधि हूँ। मेरी कंपनी ने आपकी सरकार से किसी भी प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट करने के सारे अधिकार मुझे डेलीगेट किए हुए हैं। चाहें तो आप अथॉरिटी लेटर देख सकते हैं। और सुनील ने अथॉरिटी लेटर निकालकर सेक्रेटरी के सामने रख दिया। सेक्रेटरी ने लेटर देखा। गुड। वो लेटर सुनील को लौटाता हुआ बोला, वेरी गुड। तो फिर ऑर्डर मिल रहा है? सुनील आशापूर्ण स्वर में बोला। मिस्टर इंतखाबी, सेक्रेटरी हिचकिचाहट भरे स्वर में बोला, मुझे ऑर्डर आपको न मिलने की कोई वजह दिखाई नहीं दे रही, लेकिन आपको ऑर्डर देने का अधिकार मुझे नहीं है। फाइनल ऑर्डर किसी दूसरे आदमी ने करना है। मैं आपसे संतुष्ट हो जाने के बाद इस बात की केवल सिफारिश ही कर सकता हूँ कि ऑर्डर एशबीन गार्मिश को मिले। दूसरा आदमी कौन? वो एक बहुत व्यस्त आदमी है, सेक्रेटरी कहता गया, और उससे फ़ौरन मुलाकात का इंतज़ाम करना किसी भी सरकारी अधिकारी के लिए संभव नहीं। मैं पहले उससे मिलूँगा। अगर उसने आपको ऑर्डर देने के मामले में मेरी राय स्वीकार कर ली तो मैं आपको उसके पास ले जाऊँगा और फिर आप कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर सकते हैं। मुझे जवाब मिलने में कितना समय लगेगा? पाँच छह दिन या इससे भी ज़्यादा? यानी कि जवाब हाँ में होगा या ना में, ये तो आप बता ही नहीं सकते। आप ये भी नहीं बता सकते कि मुझे जवाब का इंतज़ार कितने अरसे तक करना पड़ेगा। मेरी मजबूरी है। सुनील चुप रहा। उसके चेहरे से दुविधा के भाव परिलक्षित हो रहे थे। आप ठहरे हुए कहाँ हैं? सेक्रेटरी ने पूछा। फ्लैशमैन्स होटल में। तो फिर आप ऐसा कीजिए, मिस्टर इंतखाबी, आप पाँच दिन इंतज़ार कर लीजिए। उतने समय में आपको मेरे पास आने की जहमत उठाने की ज़रूरत नहीं। अगर मैं पाँच दिन में आपसे संपर्क स्थापित नहीं करता तो आप बखूबी वापस जा सकते हैं। उसके बाद उस दूसरे आदमी का जो फैसला होगा, उसकी सूचना मैं आपको तेहरान में ही भेज दूँगा। ओके। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि आपको मायूस नहीं होना पड़ेगा। पाँच दिन से पहले ही सब कुछ तय हो जाएगा।
वेरी गुड thank you मैं अपनी पीए से कह देता हूँ कि वो आपको बाहर तक छोड़ाए। Thank you very much secretary ने सुनील को बाहर बैठी युवती के हवाले कर दिया। सुनील सेक्रेटरी से हाथ मिलाकर युवती के साथ हो लिया। सीढ़ियाँ उतरकर वो ग्राउंड फ्लोर पर पहुँचा और एक लंबे गलियारे में युवती के साथ चलने लगा। गलियारे के मोड़ पर पहुंचकर युवती ने एकाएक कागज़ की एक गोली सी ज़बरदस्ती सुनील के हाथ में ठूंस दी। फिर फुसफुसाती हुई बोली, इसे तब पढ़ना जब तुम्हारे आसपास कोई ना हो। सुनील ने जल्दी से कागज़ अपने कोट की जेब में डाल लिया। गेट पर पहुंचकर युवती ने सुनील का पास गेट पर खड़े फौजी के हवाले किया। बेहद औपचारिक रूप से उसने सुनील का अभिवादन किया और फिर उल्टे पाँव वापस इमारत में प्रविष्ट हो गई। सुनील ने एक टैक्सी पकड़ी और वापस अपने होटल में पहुँच गया। अपने स्वीट में आकर उसने दरवाज़ा भीतर से बंद कर लिया। उसने जेब से वो कागज़ की गोली निकाली जो सेक्रेटरी की पीए ने ज़बरदस्ती उसके हाथ में ठूंस दी थी। उसने कागज़ को खोलकर सीधा किया। कागज़ पर अंग्रेज़ी में लिखा हुआ था, आज रात नौ बजे। अयूब नेशनल पार्क के मुख्य द्वार पर शमीम। सुनील ने कागज़ को एक बार फिर पढ़ा और फिर उसको आग लगा दी। रात को आठ बजे भोजन करके सुनील होटल से बाहर निकला। उसने एक ईरानी सिगरेट सुलगा लिया और उसके छोटे छोटे खश लगाता हुआ फुटपाथ पर चलने लगा। पाकिस्तान की टूरिस्ट गाइड के अनुसार अयूब नेशनल पार्क रावलपिंडी का एक दर्शनीय स्थान था। सारा दिन सुनील ने यही सोचते गुजारा था कि उसे शमीम नाम की उस लड़की से मिलने अयूब नेशनल पार्क जाना चाहिए या नहीं। अंत में उसने यही फैसला किया था कि जाने में कोई हर्ज नहीं था। आखिर संभावना इस बात की भी तो थी कि वो केवल घूमने के इरादे से वहाँ गया हो और शमीम वहाँ संयोगवश ही उससे टकरा गई हो। वो लापरवाही से फुटपाथ पर चलता रहा। जॉन मैक्सवेल के उसको अभी दर्शन नहीं हुए थे और इस वजह से सुनील थोड़ा चिंतित हो उठा था। कर्नल मुखर्जी ने बताया था कि जॉन मैक्सवेल उससे तभी संपर्क स्थापित करेगा जब वो स्वयं को पूरी तरह सुरक्षित समझेगा। अगर अब तक उसने इस मामले में अपने आप को पूरी तरह सुरक्षित नहीं समझा था तो उसका मतलब था कि सुनील भी लोगों की संदिग्ध निगाहों का शिकार था। जिस बारीकी से सेक्रेटरी मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी ने सुनील को चेक किया था, उससे सुनील अधिक से अधिक सावधान रहने की ज़रूरत महसूस करने लगा था। यही वजह थी कि सीधा टैक्सी लेकर अयूब नेशनल पार्क पहुँचने के स्थान पर सुनील लापरवाही से फुटपाथ पर टहल रहा था।
उसकी दक्ष निगाहें किसी ऐसे आदमी की तलाश में थीं जो शायद उसकी निगरानी कर रहा हो। ऐसा कोई आदमी उसे दिखाई नहीं दिया। लेकिन सुनील जानता था कि ऐसा कोई आदमी दिखाई न देने का मतलब यह था कि ऐसे किसी आदमी का अस्तित्व भी नहीं था। दुश्मन उससे अधिक चालाक भी हो सकता था। सुनील एकाएक फुटपाथ पर ठहर गया। ये एक बस स्टैंड था। तीन चार आदमी फुटपाथ पर बस की इंतज़ार में खड़े थे। सुनील ने सिगरेट फेंक दिया और एकाएक घूमकर पीछे देखा। उसे अपने पीछे संदिग्ध आदमी दिखाई नहीं दिया। उसने एक नया सिगरेट सुलगा लिया। उसी क्षण एक बस स्टैंड पर आकर खड़ी हुई। बस से एक दो आदमी उतरे और एक दो चढ़ गए। बस फिर स्टार्ट हो गई। एकाएक सुनील ने नया सुलगाया सिगरेट सड़क पर उछाल दिया और लपक कर चलती बस में सवार हो गया। उसने बस की पिछली खिड़की में से बाहर झांका। उसे ऐसा नहीं लगा कि कोई कार या अन्य सवारी बस के पीछे लगी हुई हो, लेकिन फिर भी वो बार बार पीछे देख लेता था। बस में बैठने की जगह नहीं थी और खड़े खड़े पिछली खिड़की में से पीछे सड़क पर झांकना आसान था। टिकट? सुनील हड़बड़ाकर आवाज़ की ओर घूमा। उसके समीप कंडक्टर खड़ा था। ये बस कहाँ जाती है? सुनील ने अंग्रेज़ी में पूछा। आपने कहाँ जाना है? कंडक्टर ने पूछा। अयूब नेशनल पार्क। पच्चीस पैसे। सुनील ने पच्चीस पैसे का सिक्का निकालकर कंडक्टर की हथेली पर रख दिया। कंडक्टर ने उसे पच्चीस पैसे की टिकट दे दी और आगे बढ़ गया। बस एक स्थान पर रुकी। सुनील के समीप की सीट की दोनों सवारियाँ अपने स्थान से उठ गईं। सुनील खाली सीट पर बैठ गया। एक अन्य आदमी उसकी बगल में बैठ गया। सुनील उसकी ओर ध्यान दिए बिना खिड़की से बाहर झांकने लगा। बस फिर चल पड़ी। बस में अभी भी आठ दस आदमी ऐसे थे जिन्हें बैठने को जगह नहीं मिली थी। सुनील चुपचाप अपने स्थान पर बैठा रहा। अब उसे लगभग विश्वास हो गया था कि उसका पीछा नहीं किया जा रहा था। अयूब नेशनल पार्क। थोड़ी देर बाद एकाएक उसे कंडक्टर की आवाज़ सुनाई दी। बस की रफ्तार भी कम होने लगी थी। सुनील अपने स्थान से उठने के लिए तैयार हो गया। उसी क्षण अगली सीट पर बैठा आदमी अपने स्थान से उठा। अपने स्थान से निकलकर राहदारी में आने की क्रिया में सुनील की निगाहें सीधी उसके चेहरे पर पड़ीं। सुनील को अपने दिल की धड़कन रुकती महसूस हुई। उसका मुँह खुला रह गया और वो हक्का बक्का सा सामने देखने लगा।
जो आदमी उससे अगली सीट से उठकर अगले द्वार की ओर बढ़ रहा था, वो अब्दुल वहीद कुरैशी था। एक क्षण के लिए तो सुनील का शरीर यूँ जड़ हो गया जैसे उसमें जान ही न हो। फिर एकाएक उसे ख्याल आया कि उसकी निगाह कुरैशी पर पड़ी थी। कुरैशी ने घूमकर उसकी ओर नहीं देखा था। सुनील दोबारा अपनी सीट पर बैठ गया। उसने अपना सिर झुका लिया। एक क्षण बाद उसने एक गुप्त दृष्टि सामने की ओर डाली। कुरैशी बस में से उतरकर फुटपाथ पर जा खड़ा हुआ था। वो सड़क से पार कहीं देख रहा था। उसकी दृष्टि उस खिड़की पर नहीं पड़ रही थी जहाँ सुनील बैठा था। उतरिए ना साहब। एकाएक उसके कानों में कंडक्टर की आवाज़ पड़ी। आपका स्टॉप आ गया। सुनील ने हड़बड़ाकर सिर उठाया। मेरा स्टॉप? उसके मुँह से अपने आप निकल गया। आपने अयूब नेशनल पार्क उतरना था ना? हाँ नहीं नहीं, मैं अगले स्टॉप पर उतरूँगा। तो फिर दस पैसे का टिकट और लीजिए। कंडक्टर घंटी बजाता हुआ बोला। बस आगे बढ़ चली। सुनील ने कंडक्टर को एक दस पैसे का सिक्का दे दिया। कंडक्टर ने उसे एक और टिकट थमा दी। सुनील फिर खिड़की से बाहर झांकने लगा। अब्दुल वहीद कुरैशी पीछे फुटपाथ पर ही खड़ा रह गया था। सुनील की जान में जान आई। उसकी तकदीर ही अच्छी थी कि वो कुरैशी की निगाहों में आने से बच गया था। कैसा संयोग था कि वो उसी बस में सवार हुआ जिसमें कुरैशी बैठा था। पता नहीं कब से कुरैशी उस बस में उससे अगली सीट पर बैठा हुआ था और पता नहीं वो किन ख्यालों में खोया हुआ था कि उसने तब सुनील की आवाज़ भी नहीं सुनी थी जब वो पहली बार कंडक्टर से बात कर रहा था, वरना वो बड़ी सहूलियत से सुनील को आवाज़ से भी पहचान सकता था। अगले स्टैंड पर बस रुकी तो सुनील बस से उतर गया। उसने एक टैक्सी पकड़ी और वापस अपने होटल की ओर रवाना हो गया। अयूब नेशनल पार्क के गेट पर शमीम से संपर्क स्थापित करने के बारे में उसने दोबारा सोचा भी नहीं। वो उस स्थान के पास भी नहीं फटकना चाहता था जहाँ अब्दुल वहीद कुरैशी की उपस्थिति की संभावना हो। सुनील होटल के अपने स्वीट का ताला खोलकर भीतर प्रविष्ट हुआ। कमरे में कदम रखते ही वो द्वार पर ही ठिठक गया। कमरे में से जलते हुए तंबाकू की हल्की सी गंध आ रही थी। सुनील ने द्वार की बगल में रखी तिपाई पर से पीतल का फूलदान उठा लिया। ओ प्लीज़। कमरे के अंधकार में से किसी की आवाज़ आई। डोंट. सुनील ने हाथ से फूलदान नहीं छोड़ा। उसने हाथ बढ़ाकर बिजली का स्विच ऑन कर दिया। कमरा प्रकाशित हो उठा। सोफे पर एक आदमी अधलेटा सा बैठा सिगरेट पी रहा था।
दरवाज़ा बंद कर दीजिए साहब, वो बोला। कौन हो तुम? सुनील ने प्रश्न किया। बंदे को जॉन मैक्सवेल कहते हैं, वो आदमी मुस्कुराता हुआ बोला। कोडवर्ड? Operation suicide. Sunil ने फूलदान वापस तिपाई पर रख दिया। उसने कमरे का द्वार भीतर से बंद किया और जॉन मैक्सवेल के सामने आ बैठा। बड़ी देर में दर्शन दिए, सुनील बोला। मेरे देर से हाजिर होने से आपको कोई फ़र्क पड़ गया हो तो फरमाइए। सुनील चुप रहा। वैसे जो टैक्सी वाला आपको इस्लामाबाद छोड़कर आया था, अगर आपने उसकी सूरत देखी होती तो आप ऐसा हरगिज नहीं कहते। वो तुम थे? सुनील हैरानी से बोला। जॉन मैक्सवेल ने बड़े नाटकीय अंदाज से सिर झुकाया। कमाल है। अभी आठ बजे के करीब बस पर चढ़ने के मामले में आप ज़रूर मुझे धोखा दे गए थे। दूसरा धोखा तकदीर ने दिया था कि बस के पीछे रवाना होने के लिए मुझे फ़ौरन कोई सवारी नहीं मिली थी, इसलिए वापस यहाँ आपके कमरे में आ बैठा था। मैंने तुम्हें नहीं देखा था। ज़ाहिर है, वरना आप सवाल नहीं करते। लेकिन आप इतने अप्रत्याशित ढंग से बस पर क्यों सवार हुए थे? केवल संदेह के आधार पर। आपको संदेह था कि कोई आपका पीछा ना कर रहा हो? हाँ, लेकिन मुझे तुम्हारा ख्याल नहीं आया था। आपका कोई पीछा नहीं कर रहा था। जॉन मैक्सवेल विश्वासपूर्ण स्वर में बोला, अगर कोई आपका पीछा कर रहा होता तो वो आपकी निगाह में आता या ना आता, मेरी निगाह में ज़रूर आता। सुनील ने शांति की सांस ली। लेकिन आप गए कहाँ थे? तुम भीतर कैसे आए? सुनील उसके प्रश्न को अनसुना करता हुआ बोला, ताला खोलकर? ताला खोलकर? जी हाँ, पहले मैं ताला खोलकर भीतर घुसा और उसके बाद मैंने ताला बंद भी कर दिया ताकि आपको अपने कमरे में कदम रखने में हिचकिचाहट न हो। मामूली काम था। सुनील प्रशंसापूर्ण नेत्रों से उसकी ओर देखने लगा। सिगरेट पीजिए, जॉन मैक्सवेल बोला। सुनील ने मेज पर पड़ा जॉन मैक्सवेल का रोथमैन सिगरेट का पैकेट और माचिस उठा ली। उसने एक सिगरेट निकालकर होंठों से लगाया और फिर मैक्सवेल की माचिस से ही उसे सुलगा लिया। माचिस शानदार है, सुनील अपने हाथ में माचिस उलटता पलटता हुआ बोला। ये बीओएसी की कॉम्प्लीमेंट्री पेपर मैच थी। माचिस की मोमी कार्डबोर्ड की बनी तीलियाँ गहरे पीले रंग की थीं और हर तीली पर लाल अक्षरों में बीओएसी छपा हुआ था। आप गए कहाँ थे? जॉन मैक्सवेल ने माचिस की तारीफ़ को नजरअंदाज करते हुए अपना प्रश्न दोहराया।
सुनील कुछ क्षण सिगरेट के कश लगाता रहा, फिर धीरे धीरे उसने मैक्सवेल को शमीम के पत्र और अब्दुल वहीद कुरैशी के बारे में बता दिया। आपको कुरैशी को पहचानने में कोई गलती तो नहीं हुई? जॉन मैक्सवेल ने चिंतित स्वर में पूछा। सवाल ही नहीं पैदा होता। वो ज़रूर पाकिस्तानी इंटेलिजेंस का आदमी है। आपने अभी रावलपिंडी में कब तक रहना है? कम से कम पाँच दिन। इस बीच आप दोबारा इस्लामाबाद भी जाएँगे? नहीं। डिफेंस मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी ने कहा है कि मेरे आने की ज़रूरत नहीं, वही मुझसे संपर्क स्थापित करेगा। फिर तो साहब आपको बहुत सावधान रहना चाहिए। इस बार तो तकदीर अच्छी थी कि कुरैशी की निगाह आप पर नहीं पड़ी। कुरैशी से आपका दोबारा टकराना आपके लिए बहुत खतरनाक सिद्ध हो सकता है। वही वो आदमी है जो जानता है कि वास्तव में आप क्या हैं। एक बार तकी काजिम इंतखाबी की पोल खुलने की देर है कि मिशन तो फेल होगा ही, जान के लाले भी पड़ जाएँगे। मैं सावधान रहूँगा। आपको ऑर्डर मिलने की आशा दिखाई देती है? मैं कोई फैसला नहीं कर पाया हूँ। डिफेंस मिनिस्ट्री का वो सेक्रेटरी बड़ा घाघ था। उसने कोई भी फाइनल बात नहीं की, लेकिन इतना निश्चित संकेत उसने दिया है कि अगर एशबीन गार्मिश को ऑर्डर मिला तो मुझे रॉकेट स्टेशन पर डायरेक्टर से मिलवाने के लिए ज़रूर ले जाया जाएगा। मतलब कि उम्मीद है। हाँ। Okay sir. जॉन मैक्सवेल मेज से अपना सिगरेट का पैकेट और माचिस उठाता हुआ बोला, बंदा चला। फिर कब मिलोगे? देखते हैं कब संयोग होता है। ज़रूरत पड़ने पर क्या मैं कहीं तुमसे संपर्क स्थापित कर सकता हूँ? ओ नो, प्लीज़, नो। आपकी मुझसे संपर्क स्थापित करने की कोशिश मेरी तंदुरुस्ती के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। मैं ही आपसे दोबारा मिलने का अवसर निकालूँगा। अच्छी बात है। जॉन मैक्सवेल अपने स्थान से उठ खड़ा हुआ, सुनील भी उठा और दरवाजे तक उसके साथ गया। ओके सर, द्वार के समीप आकर जॉन मैक्सवेल बोला, good night. Good night, Sunil बोला। जॉन मैक्सवेल ने बंद दरवाज़ा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया। सुनो, एकाएक सुनील बोला। फरमाइए, जॉन मैक्सवेल उसकी ओर घूम कर बोला, मुझे एक रिवॉल्वर दे सकते हो? जॉन मैक्सवेल एक क्षण चुप रहा और फिर बोला, मैं आपको रिवॉल्वर दे सकता हूँ, लेकिन मेरी राय में आपको अपने पास रिवॉल्वर नहीं रखनी चाहिए। आप एक कमर्शियल फर्म के प्रतिनिधि हैं। अगर रिवॉल्वर आपके पास देख ली गई तो क्या आप अपने अधिकार में रिवॉल्वर होने की कोई उचित सफ़ाई दे सकेंगे?
ओह, विशेष रूप से जबकि आपको ऐसी जगह ले जाए जाने की संभावना है जहाँ आपका सशस्त्र होना ही आपकी नीयत की चुगली करने के लिए काफ़ी होगा। Okay okay. दरअसल मैं कुरैशी का सफाया करने के बारे में सोच रहा था। बशर्ते कि आप दोबारा उससे टकरा जाएँ। ज़ाहिर है, आप यही कोशिश क्यों नहीं करते कि आप दोबारा उससे न टकराएँ? सुनील चुप रहा। गुड नाइट, जॉन मैक्सवेल बोला। गुड नाइट, सुनील बोला। जॉन मैक्सवेल ने द्वार खोला और सावधानी से कमरे से बाहर निकल गया। सुनील ने दरवाज़ा भीतर से बंद कर लिया। सत्ताईस तारीख की सुबह को लगभग दस बजे किसी ने सुनील के स्वीट का दरवाज़ा खटखटाया। उसने द्वार खोला। बाहर एक वर्दीधारी फौजी खड़ा था। सलाम साहब, फौजी टूटी फूटी अंग्रेज़ी में बोला, मुझे जनाब मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी साहब ने भेजा है। बोलो, उन्होंने आपको बुलाया है। कब? आप मेरे साथ तशरीफ़ ले चलिए, मैं मिनिस्ट्री की गाड़ी लाया हूँ। अच्छी बात है, तुम नीचे चलो, मैं अभी आता हूँ। मेहंदी साहब ने फरमाया था कि आप सारे ज़रूरी कागजात अपने साथ लेकर आइएगा। अच्छा। फौजी विदा हो गया। सुनील ने कपड़े बदले, अपना ब्रीफकेस संभाला और स्वीट से बाहर निकल आया। नीचे लॉबी में फौजी उसकी प्रतीक्षा कर रहा था। आप एक मिनट ठहरिए, फौजी बोला, मैं गाड़ी यहीं लाता हूँ। सुनील ने सहमति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। फौजी लंबे डग भरता हुआ वहाँ से विदा हो गया। एक मिनट बाद उसने एक विशाल शेवरले गाड़ी पोर्टिको में ला खड़ी की। वो फुर्ती से ड्राइविंग सीट से निकला और सुनील की ओर आकर उसने आदरपूर्ण ढंग से कार का पिछला दरवाज़ा खोला। सुनील आगे बढ़ा। गाड़ी में प्रविष्ट होने का उपक्रम करते समय उसकी दृष्टि गाड़ी के भीतर पड़ी और वो ठिठक गया। पिछली सीट पर स्वयं मंत्रालय का सेक्रेटरी मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी मौजूद था। तशरीफ़ लाइए, वृद्ध सेक्रेटरी बोला। सुनील उसकी बगल में जा बैठा। फौजी ने दरवाज़ा बंद कर दिया और वापस ड्राइविंग सीट की ओर बढ़ गया। ड्राइवर ने मुझे ये नहीं बताया था कि आप भी तशरीफ़ लाए हैं। सुनील तनिक शिकायत भरे स्वर में बोला। सेक्रेटरी मुस्कुराया। फौजी ने गाड़ी स्टार्ट कर दी।
हम कहाँ जा रहे हैं? सुनील ने पूछा। इंतखाबी साहब, सेक्रेटरी बोला, मैं आपको उस दूसरे आदमी से मिलवाने के लिए ले जा रहा हूँ, जिसका कल मैंने ज़िक्र किया था। खुशकिस्मती से मुझे अपनी उम्मीद से बहुत पहले उस आदमी से संपर्क स्थापित करने का अवसर मिल गया था। मैंने बात कर ली है। अब आप अपना ऑर्डर एकदम पक्का समझिए। Thank you. आप अपने सारे ज़रूरी कागजात अपने साथ लाए हैं ना? जी हाँ, सुनील अपनी बगल में रखा ब्रीफकेस थपथपाता हुआ बोला। वृद्ध चुप रहा। जिन साहब से हम मिलने जा रहे हैं, वे कौन हैं? सुनील ने पूछा। वृद्ध एक क्षण हिचकिचाया और फिर बोला, उनका नाम एस एफ़ एम पाशा है। वे उस इंस्टॉलेशन के डायरेक्टर हैं जिसके लिए हमें फेरोवॉल्फ्राम की ज़रूरत है। हम इस्लामाबाद जा रहे हैं? नहीं, सेक्रेटरी तनिक उखड़े स्वर में बोला। सुनील चुप हो गया। उसने खिड़की से बाहर झांका। कार नगर की विभिन्न सड़कों से गुजर रही थी। थोड़ी ही देर बाद कार नगर से बाहर निकल गई और एक पेड़ों से ढकी सड़क पर दौड़ने लगी। वृद्ध सेक्रेटरी से यह पूछना बेकार था कि वो सड़क कहाँ जाती थी। वो कुछ बताने के मूड में नहीं मालूम होता था। कार कम से कम साठ मील की रफ्तार से सड़क पर भाग रही थी। एकाएक सुनील की निगाह सड़क के किनारे लगे मील के पत्थर पर पड़ी। पत्थर पर लिखा था, पेशावर पिचानवे मील। सेक्रेटरी को लगभग फ़ौरन ही मालूम हो गया कि सुनील मील का पत्थर देख रहा था। गुस्ताखी माफ़, सेक्रेटरी बोला। फिर वो आगे को झुका और उसने सुनील की ओर की खिड़की पर लगा काले रंग का एक पर्दा खींच दिया। वैसे ही पर्दे उसने अपनी ओर की खिड़की पर और ड्राइवर की और पिछली सीट के बीच में खींच दिए। पिछली खिड़की में पहले से ही ब्लाइंड लगे हुए थे। सुनील ने गहरी सांस ली और अपनी सीट में धसक कर बैठ गया। उसे निसंदेह उस गुप्त रॉकेट स्टेशन पर ले जाया जा रहा था, जो पेशावर के आसपास कहीं था और जिसकी वास्तविक स्थिति की खबर किसी को नहीं थी। फासला घटता रहा। सुनील ने घड़ी देखी। उसे कार में बैठे लगभग आधा घंटा हो गया था। उसने सेक्रेटरी की ओर देखा। वो सीट पर अधलेटा सा ऊंघ रहा था।
सुनील भी अपने स्थान पर पसर गया। एकाएक सुनील ने अपने शरीर पर एक ज़ोर का झटका महसूस किया। वो हड़बड़ाया और संभल कर बैठ गया। ड्राइवर ने बड़े अप्रत्याशित ढंग से पूरी शक्ति से ब्रेक लगा दी थी। फिर सुनील के कानों में किसी के अधिकारपूर्ण स्वर में चिल्लाने की आवाज़ पड़ी। साथ ही उसे अपनी कार के फौजी ड्राइवर की आवाज़ भी सुनाई दी। लेकिन क्या कहा जा रहा था वो सुनील की समझ में न आया। सेक्रेटरी ने अपने सामने का और अपनी ओर की खिड़की का पर्दा हटाया। सुनील ने देखा सड़क पर मिलिट्री के ट्रकों का लंबा काफिला खड़ा था। एक ट्रक की बगल में उनकी कार खड़ी थी। मेजर की यूनिफॉर्म पहने एक व्यक्ति कार की पिछली खिड़की के समीप पहुँचा और क्रोधित स्वर में बोला, ये सड़क बंद है, फ़ौरन गाड़ी बैक करवाओ और दूसरी सड़क से आगे बढ़ो। Just a minute major, secretary शांतिपूर्ण स्वर में बोला। उसने अपनी जेब से कागज़ निकाला और उसे खिड़की में से मेजर की ओर बढ़ा दिया। मेजर ने बड़े अनिच्छापूर्ण ढंग से कागज़ पकड़ा। उसने उसे खोलकर देखा। अगले ही क्षण उसके नेत्र फैल गए। वो तेज़ी से कागज़ पर लिखी इबारत पढ़ने लगा। अंत में उसने कागज़ को दोबारा तह करके सेक्रेटरी के हाथ में दिया और पीछे हटकर बड़ी तत्परता से सल्यूट मारा। सॉरी सर, वो विनयशील स्वर में बोला, मुझे सूचना नहीं थी। मैं आगे भी संदेश भिजवा देता हूँ कि आपकी गाड़ी को रोका ना जाए। सेक्रेटरी ने भावहीन ढंग से सहमति में सिर हिलाया और ड्राइवर को गाड़ी आगे बढ़ाने का संकेत किया। फौजी ने फ़ौरन गाड़ी आगे बढ़ा दी। सेक्रेटरी ने कागज़ को सावधानी से अपने कोट की भीतरी जेब में रख लिया और सामने और साइड के पर्दे फिर यथास्थान सरका दिए। सफ़र फिर आरंभ हो गया। सेक्रेटरी सुनील की ओर देखकर मुस्कुराया। Sorry for inconvenience. Never mind, Sunil उदासीन स्वर में बोला। मिस्टर इंतखाबी, फरमाइए, आपकी अंगूठी बहुत शानदार है। बड़ी मुश्किल से सुनील अपने चेहरे के भावों को नियंत्रित रख पाया। जी हाँ, सुनील अपना अंगूठी वाला हाथ सेक्रेटरी की ओर करते हुए सहज स्वर में बोला, अंगूठी वाकई बहुत शानदार है। ये किसी ने मुझे भेंट दी है। उसकी पसंद वाकई बहुत ऊँची है। मैं भेंट देने वाले की और आपकी भी पसंद की तारीफ़ करता हूँ। सुनील चुप रहा। परसों रात आप अयूब नेशनल पार्क नहीं पहुँचे? एकाएक सेक्रेटरी सुनील के नेत्रों में झांकता हुआ बोला।
सुनील के लिए अपने चेहरे पर झलक आया विस्मय छुपा पाना कठिन हो गया। बूढ़ा उसे झटके पर झटका दिए जा रहा था। अयूब नेशनल पार्क के ज़िक्र ने तो उसका सारा डिफेंस तोड़ कर रख दिया था। कुछ क्षण वो बड़ी मेहनत से अपने आप पर काबू पाने का प्रयत्न करता रहा और फिर अंत में बड़े सुसंयत स्वर में बोला, मुझे वहाँ जाना चाहिए था क्या? आपको वहाँ जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए था, ये तो इस बात पर निर्भर करता है कि आपने शमीम के पत्र को क्या महत्व दिया था। आप उस पत्र के बारे में जानते हैं? सुनील के मुँह से निकल गया। शमीम को मैंने ही आपको ऐसा एक पत्र देने के लिए कहा था। वो बेचारी दस बजे तक पार्क के गेट पर खड़ी आपका इंतज़ार करती रही। मुझे कोई वजह नहीं दिखाई दी थी कि एक अजनबी मुल्क में एक अजनबी लड़की से बिना मतलब मुझे क्यों मिलना चाहिए था। करेक्ट, सेक्रेटरी संतुष्ट स्वर में बोला। इसके विपरीत अगर आप कोई जेम्स बॉन्ड मार का जासूस होते तो शमीम की उस प्रार्थना को खुदाई मदद समझकर बंदूक से छूटी गोली की तरह उसे मिलने पहुँच जाते। परसों रात आपके अयूब नेशनल पार्क न पहुँचने की वजह से ही मैंने जनाब एस एफ़ एम पाशा से आपकी इतनी जल्दी मुलाकात के लिए सिफारिश की है। अगर आप शमीम से मिलने पहुँच जाते तो हम ये दावा तो नहीं कर पाते कि आप गलत आदमी हैं, लेकिन हम, या कम से कम मैं, आपके प्रति संदिग्ध ज़रूर हो उठता। उस सूरत में हम आपको और ज़्यादा ठोकते बजाते और अंत में शायद आपको मायूस होकर वापस लौटना पड़ता। बशर्ते कि मैं इस हद तक गलत आदमी न समझ लिया जाता कि पाकिस्तान सरकार को मुझे अपने अधिकार में कर लेने की ज़रूरत महसूस होने लगती। सुनील उपहासपूर्ण स्वर में बोला, करेक्ट। सुनील हंस पड़ा। प्रत्यक्ष में वो हंस रहा था और मन ही मन वो भगवान का शुक्र अदा कर रहा था कि परसों रात ऐन मौके पर उसे बस में अब्दुल वहीद कुरैशी दिखाई दे गया था और शमीम से मिलने का ख्याल छोड़कर वो वापस होटल में चला आया था। काबुल में कुरैशी ने जानबूझकर उसका बुरा किया था और यहाँ अनजाने में उसका भला कर दिया था। लगभग पौने घंटे बाद कार एक स्थान पर फिर रुकी। साहब, उसे ड्राइवर का स्वर सुनाई दिया। सेक्रेटरी ने अपनी खिड़की का पर्दा हटाया। कार की साइड में तत्परता की प्रतिमूर्ति बना एक राइफलधारी फौजी खड़ा था। सेक्रेटरी ने तय किया हुआ कागज़ फिर अपनी जेब से निकाला और उसे फौजी के हवाले कर दिया। फौजी ने दो कदम पीछे हटकर कागज़ देखा। उस पर भी उस कागज़ का ऐसा ही प्रभाव हुआ जैसे उसने भूत देख लिया हो। उसने कागज़ को तह करके सेक्रेटरी को दे दिया और ठोक कर सल्यूट मारा। सुनील खिड़की से बाहर देखने की कोशिश कर रहा था। कार यूँ लगता था जैसे घने जंगलों में खड़ी हो। हर तरफ़ पेड़ ही पेड़ दिखाई दे रहे थे।
कार फिर आगे बढ़ने लगी। इस बार कार धीरे धीरे और झटके खा खा कर चल रही थी। लगता था कि सड़क कच्ची थी। सेक्रेटरी ने इस बार अपनी ओर की खिड़की का पर्दा नहीं खींचा था। एक बात स्पष्ट हो गई थी। सुनील की बगल में बैठा वृद्ध उस इलाके में इसलिए सम्मान नहीं पा रहा था क्योंकि वो प्रतिरक्षा मंत्रालय में सेक्रेटरी था। उसको सम्मान हासिल हो रहा था अपनी जेब में तह करके रखे कागज़ की वजह से। कुछ क्षण बाद सेक्रेटरी ने सामने का और सुनील की ओर की खिड़की का पर्दा भी हटा दिया। कार एक स्थान पर आ खड़ी हुई। सुनील ने देखा, सामने एक लोहे का विशाल फाटक था। फाटक लगभग आठ फुट ऊँचा था और वो लगभग बारह फुट ऊँची मज़बूत दीवारों में फिट किया हुआ था। सेक्रेटरी के संकेत पर ड्राइवर ने दो बार कार का हॉर्न बजाया। पेड़ों के झुरमुट के पीछे से एक मशीन गनधारी फौजी बाहर निकला। सुनील ने तय किया हुआ कागज़ दिखाए जाने और सल्यूट हासिल करने की सारी क्रियाएँ दोहराई जाती देखीं। फिर एक मशीन गनधारी फौजी ने एक सीटी निकालकर अपने होठों से लगाई और उसे एक विशेष ढंग से तीन चार बार बजाया। लगभग एक मिनट के बाद लोहे के गेट के समीप दीवार पर एक हरे रंग की बत्ती जल उठी। फौजी ने आगे बढ़कर फाटक खोल दिया। कार आगे बढ़ी। कार के फाटक से भीतर प्रविष्ट होते ही फौजी ने फाटक बंद कर दिया। फिर एक लंबी सीटी बजी। सुनील ने खिड़की से बाहर सिर निकालकर पीछे फाटक की ओर झांका। पीछे फाटक के पास दीवार में एक लाल बल्ब जल रहा था। फाटक में बिजली का करंट दौड़ता है, सेक्रेटरी बोला। आपने तो मेरे मन की बात पढ़ ली, सुनील बोला। सेक्रेटरी मुस्कुराया। यहाँ किसी अनधिकृत आदमी का घुसाना तो बड़ा मुश्किल मालूम होता है, सुनील बोला। मुश्किल? सेक्रेटरी बोला, नामुमकिन। पहली बार जिस मेजर ने हमें टोका था, उसने हमारे आगमन की यहाँ तक सूचना भिजवा दी थी। इसलिए बीच में लगभग पौने घंटे के सफ़र में किसी ने हमें टोका नहीं था। अगर कोई अनजान आदमी आएगा तो उससे कदम कदम पर जवाब तलब किया जाएगा। किसी अनजान आदमी का फाटक के भीतर कदम रखना तो दूर, इस ओर रुख करना भी असंभव है। बड़ा इंतज़ाम है। ऐसा क्या है इस इलाके में? कुछ साधन हैं जो हमें पड़ोस में बसे शत्रु राष्ट्रों से सुरक्षित रखेंगे। आई सी।
कार पेड़ों में घिरी एक तीन मंजिली इमारत के समीप आकर रुक गई। सेक्रेटरी कार से बाहर निकल आया। सुनील भी अपनी ओर का दरवाज़ा खोलकर कार से बाहर निकला। वो कार के पीछे से घूमकर आगे बढ़ा। एकाएक उसकी दृष्टि कार के पृष्ठ भाग में एक स्थान पर टकराई। डिक्की के ढक्कन की साइड की दरार में माचिस की एक तीली फंसी हुई थी। तीली गहरे पीले रंग की थी और उस पर लाल अक्षरों में बी ओ ए सी छपा हुआ था। सुनील आगे बढ़ता हुआ तनिक लड़खड़ाया और फिर उसने कार का सहारा ले लिया। उसका हाथ सीधा माचिस की तीली पर जाकर पड़ा। क्या हुआ? सेक्रेटरी ने तनिक झुंझलाए स्वर में पूछा। कुछ नहीं। सुनील संभलता हुआ बोला, एक ही स्थिति में बैठे रहने की वजह से पाँव सो गए हैं। अभी दो चार कदम चलोगे तो ठीक हो जाएँगे। जी हाँ। सुनील सीधा हो गया। उसने तीली को ढक्कन की साइड में से निकाल लिया और बीच में से तोड़कर वहीं ज़मीन पर फेंक दिया। फिर वो तनिक असंतुलित कदमों से चलता हुआ सेक्रेटरी के पास पहुँच गया। दोनों इमारत की ओर बढ़े। कर्नल मुखर्जी की दी हुई अंगूठी में छुपा माइक्रो कैमरा उस समय बेकार की चीज़ मालूम हो रहा था। रॉकेट बेस अगर आसपास कहीं था तो घने पेड़ों से आगे कहीं था और सामने घने पेड़ों के अतिरिक्त कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। और जो चीज़ दिखाई नहीं दे रही थी, उसकी तस्वीर खींचना उस कैमरे द्वारा संभव नहीं था। इमारत के समीप दो सशस्त्र फौजी उनके आगे पीछे चलने लगे। सैंडविच की सूरत में वे इमारत के गलियारों और सीढ़ियों को पार करते हुए आगे बढ़ने लगे। गार्ड उन्हें दूसरी मंजिल के एक कमरे में ले आए। वहीं उन्हें एक सूट बूटधारी व्यक्ति के हवाले कर दिया गया। ऐसा मालूम होता था जैसे न केवल उनके आगमन की, बल्कि उनके आगमन के संभावित समय की भी सूचना वहाँ के लोगों को थी, और उनको ये भी मालूम था कि वे लोग किससे मिलने आए थे। किसी ने उनसे कोई प्रश्न नहीं पूछा था। लगभग दस मिनट तक सूटधारी व्यक्ति ने उन्हें अपने पास बिठाया। फिर वो उन्हें लेकर कमरे से बाहर निकल आया। वे उसके साथ एक अन्य गलियारे में आगे बढ़े। सुनील ने देखा, इमारत के चप्पे चप्पे पर बड़े समर्थ दिखाई देने वाले सशस्त्र फौजियों का पहरा था। सूट वाला व्यक्ति उन्हें एक कमरे के सामने ले आया। कमरे के बाहर दो सशस्त्र फौजी पहरा दे रहे थे।
वो व्यक्ति उन्हें गलियारे में खड़ा करके कमरे में प्रविष्ट हुआ। एक मिनट बाद वो वापस लौटा। उसने द्वार खोल दिया और उन दोनों को भीतर प्रविष्ट होने का संकेत किया। दोनों के कमरे में प्रवेश करते ही उसने बाहर से द्वार बंद कर दिया। वो एक बहुत बड़ा कमरा था। सामने कायदे आज़म जिन्ना की आदम कद तस्वीर के नीचे एक बहुत बड़ी मेज थी, जिसके पीछे घूमने वाली कुर्सी पर एक आदमी बैठा था। वो एक भारी भरकम, भारी जबड़ों और ज़रूरत से ज़्यादा लाल आँखों वाला रोबदार आदमी था। उसके चेहरे पर स्टालिन के स्टाइल की बरुशनुमा मूछें थीं और वो यूरोपियन परिधान पहने हुए था। सेक्रेटरी ने बड़े आदरपूर्ण ढंग से उसका अभिवादन किया। सेक्रेटरी की देखा देखी सुनील ने भी उसका अभिवादन किया। उस आदमी ने अभिवादन का उत्तर देना ज़रूरी नहीं समझा। वो बड़ी बारीकी से सुनील का निरीक्षण कर रहा था। जनाब, सेक्रेटरी धीरे से बोला, ये ऐशबीन गार्मिश के विशेष प्रतिनिधि तकी काजिम इंतखाबी हैं और हमसे फेरोवाल्फ्राम सप्लाई करने का ऑर्डर लेने के लिए विशेष रूप से तेहरान से आए हैं। कल मैंने आपसे इन्हीं का ज़िक्र किया था। हम्म वो आदमी बोला, तशरीफ़ रखिए। दोनों उसके सामने कुर्सियों पर बैठ गए। मिस्टर इंतखाबी, सेक्रेटरी सुनील से बोला, ये इस इंस्टॉलेशन के डायरेक्टर जनाब एस एफ़ एम पाशा हैं। सुनील ने फिर उसका अभिवादन किया। इस बार पाशा ने उसके अभिवादन के जवाब में हल्के से सिर हिला दिया। मुझे मेहंदी साहब ने आपकी ऑफ़र के बारे में बताया है, पाशा बोला। आप हमें हमारी ज़रूरत के मुताबिक फेरोवाल्फ्राम सप्लाई कर सकते हैं? आपकी ज़रूरत कितनी है? सुनील ने पेशेवर सेल्समैन के अंदाज से पूछा। पाशा कुछ क्षण सोचता रहा, फिर उसने सुनील को अपनी ज़रूरत बताई। इतना फेरोवाल्फ्राम हम आपको बड़ी आसानी से दे सकते हैं, सुनील बोला, लेकिन आपको सप्लाई दो किस्तों में स्वीकार करनी होगी। क्यों? क्योंकि आपका ऑर्डर मेरी उम्मीद से बहुत ज़्यादा है, इसलिए हमें कुछ ज़्यादा वक्त की ज़रूरत पड़ेगी। पहली किस्त में हम आपको दो तिहाई सप्लाई दे देंगे, उसके बाद बाकी का एक तिहाई फेरोवोल्फ्राम आपको तीन महीने बाद मिल जाएगा। पाशा ने मेहंदी की ओर देखा। मेहंदी ने धीरे से सहमति सूचक ढंग से सिर हिला दिया। ठीक है, पाशा बोला, हमें मंजूर है। Thank you. उसके बाद अगले पाँच मिनट तक पाशा ने फेरोवॉल्फ्राम और उसकी सप्लाई के इंतज़ाम के बारे में सुनील से बहुत कुछ पूछा। सौभाग्यवश पाशा ने कोई ऐसा सवाल नहीं किया था जिसका उत्तर देने के लिए सुनील तैयार नहीं था।
कॉन्ट्रैक्ट निकालिए। अंत में पाशा बोला। सुनील ने अपने ब्रीफकेस में से टाइप किया हुआ लंबा कॉन्ट्रैक्ट निकाला और उसे पाशा के सामने रख दिया। पाशा ने कॉन्ट्रैक्ट अपने हाथों में ले लिया और फिर उसे गौर से पढ़ने लगा। सुनील कुछ क्षण चुपचाप बैठा रहा। फिर उसकी दृष्टि मेहंदी की ओर उठ गई। वृद्ध सेक्रेटरी गंभीरता की प्रतिमूर्ति बना चुपचाप बैठा था। सुनील की दृष्टि उस विशाल कमरे में चारों ओर फिरने लगी। कमरे की दाईं दीवार में एक कम से कम दस फुट चौड़ी खिड़की थी। खिड़की से बाहर पेड़ दिखाई नहीं दे रहे थे। प्रत्यक्षतः वो खिड़की पेड़ों की ऊंचाई से ज़्यादा ऊँची थी और उस खिड़की से पेड़ों से काफ़ी आगे तक देखा जा सकता था। सुनील मन ही मन कोई ऐसा बहाना सोचने लगा जिससे उसे खिड़की के पास जाने का मौका मिल सके। जहाँ सुनील बैठा था, वहाँ से खिड़की बीस फुट दूर थी और वहाँ से उसे खुले आसमान के अतिरिक्त कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। पाशा बड़ी तल्लीनता से कॉन्ट्रैक्ट पढ़ रहा था। फिर सुनील की दृष्टि पाशा के पीछे दीवार पर लगी कायदे आज़म जिन्ना की तस्वीर पर पड़ी। वो एक बहुत शानदार ऑयल पेंटिंग थी। चित्रांकन इतना सजीव था कि ऐसा लगता था कि अभी जिन्ना साहब कदम बढ़ाएँगे और तस्वीर से बाहर निकल आएँगे। विशेष रूप से उनकी आँखें आँखें। एकाएक सुनील की अपनी आँखें फैल गईं। उसने एक गुप्त दृष्टि मेहंदी की ओर डाली। मेहंदी उसकी ओर नहीं देख रहा था। पाशा भी अभी कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने में मग्न था। बड़ी मुश्किल से सुनील अपने आप पर नियंत्रण कर पाया। सुनील को ऐसा लगा था जैसे कायदे आज़म जिन्ना की तस्वीर ने उसे आँख मारी हो। ज़रूर उसे वहम हुआ था। सुनील ने मन ही मन सोचा। उसने अपनी निगाह तस्वीर की आँखों पर टिका दी। आँखों का चित्रांकन बाकी तस्वीर से भी ज़्यादा शानदार हुआ था। सुनील को जिन्ना की चमकदार आँखें एकदम सजीव लगीं। उसी क्षण मेज पर रखे टेलीफोन की घंटी घनघना उठी। सुनील ने तस्वीर से दृष्टि हटा ली। पाशा ने हाथ बढ़ाकर टेलीफोन उठा लिया। हेलो, वो टेलीफोन में बोला। वो कुछ क्षण सुनता रहा, फिर उसने एक उड़ती सी निगाह पहले सुनील पर और फिर मेहंदी पर डाली। एक दो बार पाशा ने टेलीफोन पर हाँ कहा और अंत में बोला, ऑल राइट। उसने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया और दोबारा कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने लगा।
कुछ क्षण बाद किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। कम इन पाशा सिर उठाकर बोला। एक आदमी कमरे में प्रविष्ट हुआ। सुनील ने सिर उठाकर उसकी ओर देखा और फिर उसे यूँ लगा जैसे उसके दिल की धड़कन बंद हो गई हो। वो जड़ सा अपने स्थान पर बैठा रहा और खाली खाली नेत्रों से उस आदमी को देखता रहा जो बगल में एक फ़ाइल दबाए पाशा की ओर बढ़ रहा था। वो आदमी अब्दुल हमीद कुरैशी था। कुरैशी की निगाहें सुनील से टकराईं, लेकिन कुरैशी के चेहरे पर कोई भाव नहीं आया। बड़ी मेहनत से सुनील अपनी निगाहें कुरैशी पर से हटा सका। उसने देखा पाशा बड़ी गौर से उसे देख रहा था। बड़ी मेहनत से सुनील अपने आप को नियंत्रित करने का प्रयत्न करने लगा। कुरैशी मेज से आगे बढ़कर पाशा की बगल में पहुँच गया। उसने फ़ाइल को एक स्थान से खोला और फिर झुककर फ़ाइल पाशा के सामने कर दी। हम्म पाशा बोला। कुरैशी बड़ी तल्लीनता से पाशा को फ़ाइल दिखा रहा था। उसने सुनील की ओर दोबारा सिर उठाकर नहीं देखा। अच्छा पाशा बोला। फिर उसने फ़ाइल पर से निगाह हटा ली और बोला, ओके। कुरैशी ने फ़ाइल बंद कर ली और वापस घूम पड़ा। द्वार की ओर बढ़ते समय उसने एक उड़ती सी दृष्टि सुनील पर डाली, लेकिन उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं आया। सॉरी फॉर इंटरप्शन, पाशा होठों में बुदबुदाया। सुनील चुप रहा। उसकी बोलने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी। उसे भय था कि बोलने का प्रयत्न करने पर कहीं उसकी जबान न लड़खड़ा जाए। कुरैशी कमरे से बाहर निकल गया। द्वार फिर बंद हो गया। पाशा फिर कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने लगा। सुनील, जो कि कुरैशी के वहाँ प्रकट होने के बाद भारी विस्फोट की प्रतीक्षा कर रहा था, उलझन में पड़ गया। कुरैशी आया, उसने सुनील को देखा और वो वापस चला गया। कुछ भी नहीं हुआ। क्या ऐसा हो सकता था कि उसने सुनील को पहचाना न हो? सुनील को ये बात असंभव लगी। या शायद वो आदमी कुरैशी न हो जो अभी वहाँ से गया था। शायद वो कुरैशी से मिलती जुलती सूरत का दूसरा आदमी हो। ये ख्याल भी उसके दिमाग में टिक नहीं सका। एकदम हम शक्ल लोग फ़िल्मों में ही संभव होते थे। वो कलेजा थामे चुपचाप बैठा रहा। उसकी निगाहें एक बार फिर जिन्ना की तस्वीर पर पड़ी। इस बार उसे जिन्ना की आँखें पहले जैसी जीवंत नहीं लगीं और न ही ऐसा लगा कि उनसे जिन्ना उसे देख रहे हों। फ़ोन की घंटी फिर बज उठी। पाशा ने बिना कॉन्ट्रैक्ट से आँख हटाए हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया और उसे अपने कान से लगा लिया। यस, वो बोला।
एक क्षण वो सुनता रहा और फिर बोला, श्योर। दूसरी ओर से कोई संक्षिप्त सा उत्तर मिला। ठीक है, वो बोला और उसने रिसीवर को क्रेडल पर रख दिया। उसने सुनील की ओर देखा। कई क्षण उसकी निगाहें सुनील पर टिकी रहीं। सुनील को यूँ लगा जैसे वो माइक्रोस्कोप की आँख के नीचे रखा हुआ हो। वो विचलित हो उठा। सॉरी अगेन, पाशा तनिक मुस्कुरा कर बोला, फॉर इंटरप्शन मिस्टर इंतखाबी। सुनील को यूँ लगा उसे पाशा मिस्टर कह चुकने के बाद जानबूझकर थोड़ी देर अटका हो। It's perfectly all right, Sunil कठिन स्वर में बोला। उसकी अपनी ही आवाज़ उसके कानों में एक अजनबी आवाज़ की तरह पड़ी। पाशा की निगाह फिर कॉन्ट्रैक्ट पर पहुँच गई, लेकिन इस बार साफ़ ज़ाहिर हो रहा था कि पाशा कॉन्ट्रैक्ट पढ़ नहीं रहा था, केवल पढ़ने का बहाना कर रहा था। आप कुरैशी को जानते हैं? यकायक वो कॉन्ट्रैक्ट से सिर उठाकर बोला। सुनील पहले ही ऐसे किसी प्रश्न की अपेक्षा कर रहा था, लेकिन फिर भी उसके शरीर में झुरझुरी दौड़ गई। कुरैशी? वो बोला। कौन कुरैशी? अब्दुल वहीद कुरैशी। आप उससे काबुल में मिले थे? मैं किसी अब्दुल वहीद कुरैशी को नहीं जानता, सुनील खोखले स्वर में बोला। आई सी। मेहंदी उलझनपूर्ण नेत्रों से कभी सुनील को और कभी पाशा को देख रहा था। पाशा ने मेज की पैनल में लगी एक घंटी के पुश पर उंगली रख दी। कमरे में दो फौजी प्रविष्ट हुए। दोनों के हाथों में मशीन गन थी। साहब पर नज़र रखो, पाशा सुनील की ओर संकेत करता हुआ बोला। अगर ये अपने स्थान से हिलने की भी कोशिश करें तो इन्हें शूट कर दो। फौजी बड़ी फुर्ती से सुनील के दाएँ बाएँ आ खड़े हुए। मशीन गन की नालें सुनील की ओर तन गईं। आश्चर्य से मेहंदी की आँखें फटी पड़ रही थीं। गुड, पाशा संतुष्टिपूर्ण ढंग से सिर हिलाता हुआ बोला। सॉरी मिस्टर सुनील, आपकी हिफाजत के लिए गार्ड बुलाने ज़रूरी थे। बकौल कुरैशी आप बहुत खतरनाक आदमी हैं। मेहंदी साहब को मालूम नहीं है कि आप कितने खतरनाक आदमी हैं, वरना वे आपके इतने करीब न बैठे होते। वृद्ध सेक्रेटरी एकदम चिहुका। उसने यूँ अपनी कुर्सी पीछे सरकाई जैसे अभी तक टाइम बम के समीप बैठा हुआ था। मुझे मालूम नहीं था जनाब, वो कंपित स्वर में बोला। ज़ाहिर है, पाशा बोला, अगर आपको मालूम होता तो आप इस आदमी को यहाँ तक थोड़े ही ले आते।
सेक्रेटरी चुप रहा। उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। वो यूँ सुनील की ओर देख रहा था जैसे सुनील कोई दूसरी दुनिया का आदमी था। सुनील साहब, पाशा फिर सुनील से संबोधित हुआ। इसे हमारी खुशकिस्मती कहिए या अपनी बदकिस्मती कि जब आप यहाँ तशरीफ़ लाए, उस समय अब्दुल वहीद कुरैशी यानी कि हमारी इंटेलिजेंस का एक आला अफसर भी इमारत में मौजूद था। आपकी एक झलक उसने तभी देखी थी जब आप गलियारे में से गुजर रहे थे। उसने टेलीफोन पर मुझ पर अपना शक ज़ाहिर किया था। उसका शक दूर हो जाए, इसलिए मैंने उसे यहाँ बुला लिया। जो फ़ाइल कुरैशी मुझे दिखा रहा था, उसके अंदर मौजूद एक कागज़ पर आपका असली नाम वगैरह और वे तमाम हरकतें दर्ज थीं जो आपने हमारी इस मिलिट्री इंस्टॉलेशन की फ़िल्म हथियाने के लिए काबुल में की थीं। यहाँ से जाते ही कुरैशी ने मुझे दोबारा फ़ोन करके बता दिया था कि आप वही आदमी थे जो काबुल में उससे टकरा चुका था। जनाब, मैं बयान नहीं कर सकता कि उस वक्त मुझे कितनी हैरानी हुई थी। मैं आपकी सूझबूझ और हिम्मत की दाद देता हूँ। मैं तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था कि कभी कोई बाहरी आदमी यहाँ सीधा मेरे कमरे तक घुसा चला आ सकता था। जनाब तकी काजिम इंतखाबी, ऐशबीन गारमीश तेहरान के खास नुमाइंदे, फेरो वॉल्फ्राम का सौदा, वाह, मैं आपके कवर की दाद देता हूँ जनाब। आप मुझे कुछ कहने का मौका नहीं देंगे? सुनील बोला। आपके पास कहने के लिए कुछ है? क्यों नहीं? क्या कहना चाहते हैं आप? मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपको सरासर गलत फहमी हो रही है। मैं वो नहीं हूँ जो आप सोच रहे हैं। यानी कि आप सुनील कुमार चक्रवर्ती नहीं हैं? हरगिज नहीं। मेरा नाम तकी काजिम इंतखाबी है। मैं ऐशबीन गारमीश का प्रतिनिधि हूँ। आप चाहें तो छोड़िए साहब, पाशा उदासीन स्वर में बोला। मैं लकीर पीटने में विश्वास नहीं रखता। आपकी हकीकत खुल चुकी है। आप हमें पहले ही काफ़ी ऊँचे दर्जे का धोखा दे चुके हैं। अब और कोशिश मत कीजिए। मैं कुरैशी को बरसों से जानता हूँ। वो ऐसा आदमी नहीं है जो मामूली सी भी गलती करता हो। और इतनी बड़ी गलती की तो मैं उससे ख्वाब में भी उम्मीद नहीं कर सकता। आप वही हैं जो कुरैशी कहता है कि आप हैं। आप मुझे खाम खा खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, सुनील चिल्लाकर बोला। पाशा मुस्कुराया।
मैं मांग करता हूँ कि मेरे बारे में मेरे देश के एम्बेसडर को सूचित किया जाए। ज़रूर ज़रूर, पाशा बोला। लेकिन पाकिस्तान और हिंदुस्तान क्योंकि कॉमनवेल्थ के मेंबर हैं, इसलिए ऐसी कोई खबर आपके मुल्क के हाई कमिश्नर के पास ज़रूर भिजवाई जाएगी। मैं ईरान की बात कर रहा हूँ, लेकिन मैं हिंदुस्तान की बात कर रहा हूँ। लेकिन साहब, बादशाह ने उसे बोलने नहीं दिया। उसने एक फौजी को संकेत किया। फौजी ने अपनी मशीन गन की नाल सुनील के गले के साथ लगा दी। साहब को हिफाजत के साथ ले जाओ, पाशा बोला, और लॉकअप में बंद कर दो। साहब के जिस्म पर मौजूद एक एक कपड़ा उतार लो और कपड़े और उनका बाकी सामान मेरे पास ले आओ। जी जनाब, फौजी बोला। उसने सुनील के गले से अपनी मशीन गन हटाए बिना अपने साथी को संकेत किया। दूसरे फौजी ने सुनील को अपने पैरों पर खड़ा होने का संकेत किया। सुनील चुपचाप उठ खड़ा हुआ। दूसरे फौजी ने अपनी पतलून की बेल्ट में खुसी हथकड़ी निकाली और सुनील के दोनों हाथ उसकी पीठ के पीछे खींचकर उनमें हथकड़ी पहना दी। फिर उसने सुनील की पीठ ठोक कर उसे आगे बढ़ने का आदेश दिया। मिस्टर पाशा, सुनील गरज कर बोला, आप अपने इस व्यवहार के लिए पछताएँगे। हैरानी है, पाशा बोला, अभी भी तुम्हें उम्मीद है कि यूँ चीख पुकार मचाकर तुम कोई नतीजा हासिल कर लोगे। एक फौजी ने उसे फिर मशीन गन की नाल से ठोका। सुनील आगे बढ़ चला। दोनों फौजी सावधानी की प्रतिमूर्ति बने उसके पीछे दाएँ बाएँ चलने लगे। सुनील कमरे से बाहर निकल आया। बाहर गलियारे में दीवार के साथ पीठ लगाए कुरैशी खड़ा था और सिगरेट के कश लगा रहा था। सुनील ने जानबूझकर उसकी ओर नहीं देखा। आदाब अर्ज़ है जनाब। कुरैशी अपने दाएँ हाथ से अपनी पेशानी छूता हुआ बोला, कैसे मिजाज हैं? सुनील एक क्षण चुप रहा, फिर उसके होठों पर एक मुस्कुराहट आ गई। अब और बहाना करना बेकार था, उसकी हकीकत खुल चुकी थी, वो फंस चुका था। आपके यहाँ टपकने से पहले अच्छे थे, सुनील बोला। कुरैशी ज़ोर से हंसा और फिर बोला, अल्लाह बड़ा कारसाज है। सुनील खामोश रहा। यहाँ घुस तो आए, कुरैशी बोला, लेकिन अगर पकड़े ना भी जाते तो भी क्या कर लेते तुम? सुनील ने उत्तर नहीं दिया। वो लंबे कदम रखता हुआ गलियारे में आगे बढ़ गया। दोनों मशीन गंधारी फौजी सुनील को तीसरी मंजिल के एक गलियारे में ले आए। एक द्वार के सामने उन्होंने सुनील को रुकने का संकेत दिया। दोनों फौजियों में से एक आगे बढ़कर द्वार का ताला खोलने लगा। सीढ़ियों के समीप लेफ्टिनेंट की वर्दी पहने एक आदमी खड़ा था। फौजियों को उस द्वार के सामने रुकता देखकर वो लापरवाही से चलता हुआ उस ओर बढ़ा।
द्वार का ताला खुलते ही सुनील को भीतर धकेल दिया गया। उसके पीछे दोनों फौजी भीतर प्रविष्ट हो गए। लेफ्टिनेंट उस द्वार की ओर लपका। एक फौजी घूमकर दरवाज़ा बंद करने लगा। उसी क्षण किसी ने बाहर से दरवाजे को धक्का दिया। दरवाज़ा भड़ाक से उसके मुँह से टकराया। लेफ्टिनेंट भीतर प्रविष्ट हुआ। बिजली की तेज़ी से उसका दायां हाथ सीधा हुआ। प्लप प्लप की दो आवाज़ें हुई। दोनों फौजी कटे वृक्ष की तरह ज़मीन पर गिर गए। साथ ही मशीन गने झनझनाती हुई फर्श पर आ गिरी। सुनील ने घूम कर देखा। लेफ्टिनेंट कमरे का दरवाज़ा भीतर से बंद कर रहा था। द्वार बंद करके वो सुनील की ओर घूमा। उसने अपनी पीक कैप अपने माथे से ऊँची सरका दी। लेफ्टिनेंट के चेहरे पर दृष्टि पड़ते ही सुनील के नेत्र फैल गए। जॉन? उसके मुँह से निकला। सर, जॉन मैक्सवेल सिर नवा कर बोला, क्या सिर्फ़ thank you कहने से काम चलेगा? ना कहने से भी चलेगा, जॉन मैक्सवेल बोला। उसने अपनी साइलेंसर लगी रिवॉल्वर अपनी यूनिफॉर्म की पतलून में रख ली। फिर उसने बड़ी फुर्ती से फर्श पर गिरे पड़े एक फौजी की यूनिफॉर्म उतार ली। उसने यूनिफॉर्म की जेब टटोल कर चाबी निकाली और सुनील के हाथ में लगी हथकड़ी खोल दी। सुनील ने बड़ी फुर्ती से अपने कपड़े उतार कर उस यूनिफॉर्म को पहन लिया। उसने मशीन गन उठाकर अपने हाथ में ले ली। तुम यहाँ तक कैसे पहुँच गए? सुनील ने पूछा। मैं जनाब मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी की कार की डिक्की में था, जॉन मैक्सवेल बोला। तुम्हारी बीओएसी वाली माचिस की तीली मैंने डिक्की के ढक्कन में लगी देखी थी, लेकिन मुझे ये आशा नहीं थी कि तुम डिक्की के भीतर हो। मैंने वो माचिस की तीली आपके देखने के लिए ही वहाँ लगाई थी। इमारत में तुम्हें किसी ने टोका नहीं? कोई टोके नहीं, इसीलिए तो लेफ्टिनेंट की यूनिफॉर्म पहन कर आया था। और यहाँ के इंतज़ाम के मामले में एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि सारे रास्ते में बीसियों जगह चेक पोस्ट हैं, जहाँ हर आदमी चेक किया जाता है, चाहे वो फौज का अफसर हो या मिनिस्टर हो। लेकिन इस इमारत में फौजियों के आने जाने पर कोई रोक टोक नहीं है, इसलिए मैं इतनी सहूलियत से यहाँ तक पहुँच गया। और इतना अरसा तुम इमारत में कहाँ रहे? आपके पास ही था क्या? जी हाँ, मैंने आपका और पाशा का वार्तालाप भी सुना था और आपको कुरैशी की वजह से फंसता भी देखा था। तुम कहाँ थे? सुनील हैरानी से बोला। आइए, दिखाता हूँ, जॉन मैक्सवेल बोला। दोनों कमरे से बाहर निकल आए। जॉन मैक्सवेल ने द्वार को बाहर से ताला लगाकर चाबी अपनी जेब में रख ली। दोनों बड़ी तत्परता से सिर झुकाए गलियारे में आगे बढ़ने लगे। किसी ने उन्हें टोका नहीं।
जॉन, सुनील बोला, जो दिखाने जा रहे हो उसे छोड़ो, तुम पाशा के कमरे में दोबारा घुसने की कोई तरकीब भिड़ाओ। उससे क्या होगा? उसके कमरे की एक विशाल खिड़की इमारत की साइड में खुलती है और उससे बाहर का दृश्य दिखाई देता है। शायद वहाँ से किसी ऐसे दृश्य की तस्वीर लेना संभव हो जिससे यहाँ रॉकेट बेस का अस्तित्व सिद्ध किया जा सके। पाशा के कमरे में तो मैं आपको ले जाऊँगा, लेकिन तस्वीर लेने की ज़रूरत शायद ना पड़े। क्यों? अनजाने में ही मेरे हाथ में एक बड़ी भयंकर जानकारी लग गई है। क्या? आप अभी खुद देख लीजिएगा। सुनील चुपचाप उसके साथ चलने लगा। वे सीढ़ियाँ उतरकर दूसरी मंजिल पर आ गए। इधर कहाँ जा रहे हो? सुनील बोला, पाशा का कमरा तो दूसरी ओर है। लेकिन पाशा के कमरे के सामने के गलियारे में बहुत सशस्त्र फौजी मौजूद हैं। ये फ़िल्म नहीं है जनाब। हम दो आदमी उन सबका मुकाबला नहीं कर सकते। आप चलते रहिए। मैं आपको वहीं ले जाऊँगा जहाँ आप जाना चाहते हैं। सुनील चुप हो गया। जॉन मैक्सवेल उसे एक छोटे से दरवाजे के सामने ले आया। उसने दरवाजे को धक्का दिया। दरवाज़ा खुल गया। दोनों भीतर घुस गए। जॉन मैक्सवेल ने दरवाज़ा भीतर से बंद किया और उसके सामने एक कुर्सी अड़ा दी। ये कमरा, जॉन मैक्सवेल फुसफुसाता हुआ बोला, पाशा के कमरे के एकदम पीछे है। आपको मैंने सेक्रेटरी के साथ पाशा के कमरे में प्रविष्ट होते देखा था। मैं उसके कमरे के पिछवाड़े में ऐसे ही किसी कमरे की तलाश में था। इसका दरवाज़ा मैं साइलेंसर लगे रिवॉल्वर की सहायता से खोलकर भीतर घुसा था और मेरी तकदीर थी जो मैं इस करामाती कमरे में पहुँच गया। सुनील चुप रहा। कमरे के दूसरे सिरे पर एक वार्डरोब थी। जॉन मैक्सवेल ने आगे बढ़कर उसका दरवाज़ा खोला। सुनील को अपने समीप आने का संकेत करता हुआ वो वार्डरोब में प्रविष्ट हो गया। जॉन मैक्सवेल ने दीवार पर कहीं छेड़खानी की। फ़ौरन ही दीवार में दो चमकदार छेद दिखाई देने लगे। उसने सुनील को आगे आने का संकेत किया और स्वयं पीछे हट गया। सुनील ने देखा, वे दोनों छेद उतनी ही ऊंचाई पर थे और एक दूसरे से उतने ही अलग थे जितनी कि एक साधारण कद के आदमी की आँखें होती हैं। सुनील ने अपनी दोनों आँखें उन छेदों पर लगा दी। पाशा का सारा कमरा स्पष्ट रूप से उसकी आँखों के सामने आ गया। पाशा के सामने सुनील का ब्रीफकेस रखा था और वो ब्रीफकेस में मौजूद एक एक चीज़ चेक कर रहा था। मेहंदी जड़ सा अपने स्थान पर बैठा था। सुनील वार्डरोब से बाहर निकल आया। जॉन मैक्सवेल ने फिर दीवार पर हाथ फेरा। दोनों छेद बंद हो गए।
तुम्हें मालूम है ये छेद दूसरी ओर कैसे दिखाई देते हैं? सुनील बोला, नहीं, ये छेद पाशा के कमरे में लगी कायदे आज़म जिन्ना की आदम कद तस्वीर की आँखों में है। मैंने तुम्हें कमरे में झांकते देखा था और मैं सोच रहा था कि जिन्ना साहब मुझे आँख मार रहे थे और ये कि किसी कलाकार ने उनकी आँखों का बड़ा सजीव चित्रण किया था, जबकि वास्तव में मैं जिन्ना की नहीं, तुम्हारी आँखें देख रहा था। जॉन मैक्सवेल चुप रहा। शायद ये इंतज़ाम पाशा ने लोगों पर जासूसी करने के लिए किया है। वो संदिग्ध व्यक्तियों को अपने कमरे में अकेला छोड़कर खुद बाहर निकल जाता होगा और यहाँ आकर उनकी एक एक गतिविधि को देखता होगा। इससे उसे संदिग्ध व्यक्ति को परखने का अच्छा मौका मिल जाता होगा। ऐसा ही मालूम होता है। इधर में पाशा के कमरे में घुसने का रास्ता है। उम्मीद तो है। साइड में एक दरवाज़ा है, उसे देखते हैं। साइड का दरवाज़ा भीतर से बंद था। जॉन मैक्सवेल ने द्वार के उस स्थान पर रिवॉल्वर रखी जहाँ दूसरी ओर चटखनी होने की संभावना थी। उसने रिवॉल्वर का ट्रिगर दबाया, एक चटाख की आवाज़ हुई और चटखनी खुल गई। जल्दी! जॉन मैक्सवेल दरवाजे को धक्का देता हुआ बोला, हो सकता है ये आवाज़ पाशा के कान में भी पड़ी हो। दोनों भीतर घुस गए। वो एक बड़ा सा बाथरूम था। सुनील ने लपक कर बाथरूम का दूसरी ओर का दरवाज़ा अपनी ओर खींचा। दरवाज़ा दूसरी ओर से बंद नहीं था, इसलिए फ़ौरन खुल गया। दोनों जल्दी से आगे बढ़ गए। वो दरवाज़ा पाशा के कमरे में ही खुलता था। आहट सुनकर पाशा ने ब्रीफकेस से सिर उठाया तो उसका मुँह खुले का खुला रह गया। फिर उसका हाथ तेज़ी से मेज की पैनल में लगे पुश बटन की ओर बढ़ा। जॉन मैक्सवेल की साइलेंसर लगी रिवॉल्वर से गोली निकली और पाशा के बढ़ते हुए हाथ और पुश बटन के बीच में कहीं टकराई। पाशा ने फ़ौरन हाथ वापस खींच लिया। खबरदार! सुनील मशीन गन से पाशा और मेहंदी दोनों को कवर करता हुआ बोला, तुम आज़ाद कैसे हो गए? पाशा बेबस स्वर में बोला, और ये दूसरा आदमी कौन है? शट अप डार्लिंग, सुनील विनोदपूर्ण स्वर में बोला, अगर दोबारा मुँह खोलने की कोशिश की तो तुम्हारे जिस्म में झरोखे दिखाई देने लगेंगे। पाशा फिर नहीं बोला। सेक्रेटरी की ऐसी हालत थी कि वो बोलना चाह कर भी नहीं बोल सकता था। आप दरवाजे पर निगाह रखिए, जॉन मैक्सवेल बोला, मैं इन दोनों का इंतज़ाम करता हूँ। ओके, सुनील बोला। जॉन मैक्सवेल पाशा की कुर्सी के पीछे पहुँच गया।
आप पीठ फेर लीजिए, वो मेहंदी से बोला। मेहंदी ने तत्काल आज्ञा का पालन किया। वो किसी प्रकार का विरोध करने की स्थिति में नहीं था। उसका चेहरा राख की तरह सफ़ेद हो गया था और वो थर थर काँप रहा था। जॉन मैक्सवेल ने रिवॉल्वर को नाल की ओर से थाम लिया और उसका एक भरपूर प्रहार पाशा की दाईं कनपटी पर किया। पाशा बिना मुँह से आवाज़ निकाले अपनी कुर्सी से फिसला और कमरे के मोटे गलीचे से ढके फर्श पर ढेर हो गया। मेहंदी ने अपने पीछे धम की आवाज़ सुनी, लेकिन उसकी वापस घूमकर देखने की हिम्मत नहीं हुई। जॉन मैक्सवेल मेहंदी की ओर बढ़ा। अगले ही क्षण वो पाशा जैसी हालत में ज़मीन पर पड़ा था। सुनील विशाल खिड़की के पास पहुँचा। खिड़की से बाहर उसे एक दो अन्य एक मंजिली इमारतों और पेड़ों के ऊपर के सिरों के अतिरिक्त कुछ नहीं दिखाई दिया। तुम कह रहे थे कि तुम्हारे हाथ कोई भयंकर जानकारी लग गई है, जिसकी वजह से शायद हमें रॉकेट बेस की तस्वीर लेने की ज़रूरत ही न पड़े। वो जॉन मैक्सवेल से बोला। यस, जॉन मैक्सवेल बोला। वो बाईं ओर की एक दीवार के समीप पहुँचा। उस दीवार पर एक बहुत बड़ी वॉल क्लॉक लटक रही थी। जॉन मैक्सवेल एक कुर्सी पर चढ़ गया और उसने वॉल क्लॉक के पेंडुलम को ज़ोर से नीचे खींचा। दीवार में बनी एक छह गुणा छह फुट की किताबों से भरी अलमारी किसी विशाल सेफ़ के भारी दरवाजे की तरह खुल गई। पीछे एक बहुत बड़ा कंट्रोल पैनल जैसा कोई बोर्ड दिखाई दिया। अलमारी जितनी ही लंबाई चौड़ाई के बोर्ड पर कई पुश बटन लगे हुए थे और उनमें कई छोटी छोटी लाल हरी बत्तियाँ जल रही थीं। ये क्या है? सुनील बुदबुदाया। मालूम नहीं, जॉन मैक्सवेल बोला। मैं तुम्हारे और मेहंदी के यहाँ पहुँचने से पहले पिछले कमरे में पहुँच गया था और तब तक मैंने जिन्ना की आँखों वाले वे दो छेद भी तलाश कर लिए थे। उन्हीं छेदों से मैंने पाशा को वॉल क्लॉक का पेंडुलम खींचकर ये गुप्त स्थान खोलते देखा था। ये क्या है ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये क्या हो सकता है इसके बारे में मेरा एक अनुमान है जो शायद सच निकल आए। जरा एक आध बटन दबाकर देखते हैं क्या होता है। और इससे पहले कि सुनील उसे रोक पाता, जॉन मैक्सवेल ने पैनल में लगा एक बटन दबा दिया। सुनील सांस रोके किसी प्रतिक्रिया की प्रतीक्षा करने लगा। थोड़ी देर कुछ नहीं हुआ। फिर एकाएक ज़ोर का धमाका हुआ और फिर सुनील ने खुली खिड़की में से आसमान की ओर एक शोला सा लपकता देखा। दोनों लपक कर खिड़की के पास पहुँचे। खिड़की से बाहर दिखाई देने वाली एक मंजिली इमारत के परखच्चे उड़ गए।
मेरा अनुमान ठीक निकला, जॉन मैक्सवेल बोला। वो भागकर दोबारा कंट्रोल पैनल के पास पहुँचा। उसने एक एक करके पैनल में लगे सारे बटन दबाने आरंभ कर दिए। एकाएक सुनील को खुले द्वार का ख्याल आया। उसने लपक कर द्वार की भीतरी चिटकनी चढ़ा दी। उसी क्षण टेलीफोन की घंटी बजने लगी। फिर किसी ने बाहर से दरवाज़ा खटखटाया। जॉन मैक्सवेल बड़ी शांति से एक एक बटन दबा रहा था। बाहर फिर एक ज़ोर का विस्फोट हुआ। सुनील जल्दी से वृद्ध सेक्रेटरी के अचेत शरीर के पास पहुँचा। उसने उसकी जेब में से वो तय किया हुआ कागज़ निकाल लिया, जो सेक्रेटरी रावलपिंडी से लेकर वहाँ तक के सारे रास्ते में सिक्योरिटी के अधिकारियों को दिखाता आया था। तभी निरंतर बजती टेलीफोन की घंटी बंद हो गई, लेकिन दरवाज़ा पहले से ज़्यादा ज़ोर से खटखटाया जाने लगा। साथ ही बाहर से लोगों के ज़ोर ज़ोर से बोलने की आवाज़ें आने लगी। जॉन, सुनील व्यग्र स्वर में बोला, बस एक और, मैक्सवेल शांति से बोला। जॉन मैक्सवेल ने पैनल का आखिरी बटन दबाया और फिर सुनील को संकेत करता हुआ बाथरूम के दरवाजे की ओर भागा। बारूद फटने के कान फाड़ देने वाले धमाके उन्हें सुनाई दे रहे थे। मेरा अनुमान ठीक निकला, जॉन मैक्सवेल बोला। क्या अनुमान था तुम्हारा? सुनील ने पूछा। जब मैंने पहली बार कंट्रोल पैनल देखी थी, तभी मुझे लगा था कि वो एक ही काम के लिए हो सकती थी। किस काम के लिए? इमरजेंसी में इस रॉकेट बेस को नष्ट करने के लिए। अगर ये रॉकेट बेस किसी प्रकार पाकिस्तान के कथित शत्रुओं के हाथ में आ जाए और ये विध्वंसक रॉकेट पाकिस्तान के ही विनाश के लिए चल जाएँ, तो क्या होगा? लेने के देने पड़ जाएँगे। इसीलिए पाशा के कमरे में ऐसा इंतज़ाम किया गया था कि अगर भगवान न करे रॉकेट शत्रु देश के हाथ आ जाएँ, तो सारे रॉकेट स्टेशन में फैली बारूद की सुरंगों को एक ही स्थान पर बैठे बैठे ब्लास्ट करके रॉकेट स्टेशन नष्ट किया जा सके। इस रॉकेट स्टेशन के डिज़ाइनर ने ये तो कभी सोचा भी नहीं होगा कि बंदर के हाथ उस तरह लग जाने की तरह कंट्रोल पैनल की जानकारी जॉन मैक्सवेल नाम के बंदर को भी हो सकती थी। मैक्सवेल हंसा। दोनों फिर गलियारे में आ गए। वे भागते हुए लोगों के बीच में से गुजरते हुए इमारत से बाहर की ओर बढ़ चले। भागते हुए लोगों की भीड़ में कुरैशी भी दिखाई दिया, लेकिन उस समय इतनी आपाधापी मची हुई थी कि किसी को किसी की सुध नहीं थी। वे इमारत से बाहर निकल आए। किसी ने उन्हें टोका नहीं, किसी ने उन्हें रोका नहीं। बाहर प्रलय का दृश्य दिखाई दे रहा था। सारा जंगल धू धू करके जलता हुआ मालूम हो रहा था। आग के शोले आसमान छू रहे थे। हर तरफ़ कोहराम मचा हुआ था। लोग चिल्लाते हुए जंगल से विपरीत दिशा की ओर भाग रहे थे।
लोगों के शोर के बीच में रह रहकर बारूद फटने के धमाके गूंज उठते थे। सारे इलाके में वही एक इमारत सुरक्षित थी जिसके सामने वे खड़े थे। सेक्रेटरी मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी की कार अभी भी इमारत के सामने खड़ी थी। ड्राइवर कहीं दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन इग्निशन की चाबी अपने स्थान पर लटक रही थी। सुनील ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। जॉन मैक्सवेल दूसरी ओर से घूमकर उसकी बगल में आ बैठा। कार स्टार्ट करने से पहले सुनील ने जेब से तह किया हुआ वो कागज़ निकाला, जो उसने सेक्रेटरी की जेब से निकाला था। उसने वो कागज़ जॉन मैक्सवेल को थमा दिया। इसे संभालो, सुनील बोला। ये आज़ादी का परवाना है। अगर कोई रास्ते में रोके तो उसे ये दिखा देना। अगर उसके बाद भी किसी ने रास्ता रोका तो फिर इस इकलौती मशीन गन का ही सहारा है। जॉन मैक्सवेल ने कागज़ ले लिया और मशीन गन अपनी बगल में रख ली। सुनील ने कार स्टार्ट की और उसे गियर में डाल दिया। कार बंदूक की गोली की तरह आगे आगे चली। लोहे के विशाल फाटक तक वे सुरक्षित पहुँच गए। रास्ते में उन्हें किसी ने नहीं टोका। सुनील ने कार को दस फुट दूर रोक दिया। मैं फाटक खोलता हूँ। जॉन मैक्सवेल कार से बाहर निकलने का उपक्रम करता हुआ बोला, सब्र करो, सुनील बोला। तुम्हारे जैसा आदमी अगर इतनी जल्दी और इतनी आसानी से इस दुनिया से कूच कर गया तो मुझे बहुत अफसोस होगा। क्या मतलब? गेट में बिजली का करंट दौड़ता है। अरे बाप रे! जॉन मैक्सवेल कार से बाहर निकला। कोई है? उसने बड़े अधिकारपूर्ण स्वर में आवाज़ लगाई। कहीं कोई नहीं था। उसने कार की डिक्की में से जैक निकाला। उसने जैक को घुमाकर सामने गेट की ओर फेंका। जैक गेट से टकराया और झनझनाता हुआ नीचे आ गिरा। गेट में करंट नहीं है, जॉन मैक्सवेल बोला। शायद इतनी तबाही में यहाँ की पावर सप्लाई की भी ऐसी तैसी हो गई है। सुनील ने सहमति सूचक ढंग से सिर हिलाया। जॉन मैक्सवेल ने आगे बढ़कर फाटक खोला और वापस कार में आ बैठा। सुनील ने कार आगे बढ़ा दी। रक्षित क्षेत्र से वे सुरक्षित बाहर निकल आए। रास्ते में उन्हें एक दो बार टोका गया, लेकिन सेक्रेटरी मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी की जेब से निकला कागज़ हर बार कारआमद साबित हुआ। पेशावर से जॉन मैक्सवेल सुनील के लिए एक रेडीमेड सूट, कमीज और टाई वगैरह खरीद लाया। सुनील ने अपनी फौजी यूनिफॉर्म उतारकर कार की पिछली सीट के नीचे फेंक दी और जॉन मैक्सवेल के लाए कपड़े पहन लिए। फिर जॉन मैक्सवेल ड्राइविंग सीट पर आ बैठा। सुनील उसकी बगल में बैठ गया। जॉन मैक्सवेल ने कार आगे बढ़ा दी। कार का रुख वापस रावलपिंडी की ओर करने के स्थान पर उसने उसे खैबर पास की ओर मोड़ दिया। उसके कथनानुसार पाकिस्तान से फ़ौरन निकल जाने का वही सहूलियत वाला तरीका था।
खैबर पास पेशावर से 11 मील बाद ही शुरू हो जाता था और उस रास्ते से पाकिस्तान अफगान बॉर्डर केवल 35 मील दूर था। तमाम रुकावटों के बावजूद भी एक घंटे में वे पाकिस्तान के आखिरी सिरे तारखम तक पहुँच गए। तारखम पर सुनील ने पासपोर्ट वगैरह चेक करवाया। आधे घंटे से कम समय में उसे क्लियरेंस मिल गया और वो बॉर्डर क्रॉस करके अफ़गानिस्तान में प्रवेश कर गया। बॉर्डर पर कम समय लगने की असली वजह थी जॉन मैक्सवेल की प्रतिरक्षा मंत्रालय की कार। जॉन मैक्सवेल ने कस्टम अधिकारियों को बताया कि तकी काजिम इंतखाबी साहब और प्रतिरक्षा मंत्रालय के सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद इब्राहिम मेहंदी के निर्देश पर वो पाकिस्तान सरकार के मेहमान को बॉर्डर तक छोड़ने आया था। जॉन मैक्सवेल वापस लौट गया। वो अपने बारे में विशेष चिंतित नहीं था। उसकी सूरत केवल पाशा और मेहंदी ने देखी थी और वो भी केवल एक झलक, और वे दोनों उसे पकड़ पाने के लिए फ़ौरन कुछ कर पाने की स्थिति में नहीं थे। रावलपिंडी से अपना सामान वगैरह इकट्ठा करके पाकिस्तान से कूच कर जाने के लिए उसके पास पर्याप्त समय था। कदम कदम पर असफलताओं का सामना होने के बावजूद Operation Pakistan सफल रहा। समाप्त। अभी आपने सुनी सुरेंद्र मोहन पाठक द्वारा लिखित Operation Pakistan.